हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? हाय, हेलो, हाय। <laughs> कैसे हैं? रात के बज चुके हैं लगभग 9। आज का session यार काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और मैं पहले बता देता हूँ बहुत बोरिंग होने वाला है, ठीक है? कहीं एक्सपेक्टेशंस हाई करके आए हो, काफ़ी सारे नंबर्स वगैरह जैसी चीज़ें बीच में हम देख रहे होंगे, हिस्ट्री पढ़ रहे होंगे, ठीक है? तो मैं ये गारंटी नहीं दे रहा कि तुम एंटरटेन होके जाओगे। बोरिंग session है 3 घंटे का, पर सीख के काफ़ी कुछ जाओगे, ठीक है? ठीक है। और लगभग 60 पेजेस की स्लाइड्स बनाई है मैंने आज आप लोगों के लिए, ठीक है? और मैं सबसे पहले उन 60 पेजेस को अपलोड कर देता हूँ, जिससे कि आपको यहाँ पे दिखने लग जाए। एक सेकेंड, तो 2 मिनट तब तक वेट भी हो जाएगा बाकी सारे इंडिविजुअल्स का। और भाई जान निकल गई ये स्लाइड्स बनाने में आज मेरी, लिटरल जान निकल गई, पर कंटेंट काफ़ी अच्छा बना है। तो इसको शेयर कर देते हैं सबसे पहले लैपटॉप पे, और अब हम अपलोड कर देते हैं यहाँ पे more, upload file, browse file, indianmarketing.pdf is getting uploaded, 100% uploaded, and we are ready to start. Startup and Solopreneurship in Indian Market. तो, आ, जनाब अच्छी बात पता है क्या? अच्छी बात यह है आज शायद मैं पेन का इस्तेमाल ना कर पाऊँ, क्योंकि सुबह फिर से पेन चल रहा था, पर अब वर्क नहीं कर रहा है। तो लकीली मैंने स्लाइड्स बना रखी हैं और हमारा काम चल जाएगा, है ना। तो मैं माउस से थोड़ा बहुत लिखता रहूँगा जो चीज़ें लिखनी है, और बाकी चीज़ें अपनी आखिरी अटेम्प्ट मार लेते हैं इसके साथ। अरे वाह, चल गया भाई साहब। चलो हम लिख भी सकते हैं आज। यस, ओके, सो हाय भैया, हाय हीरो। और अगर ये चल ही रहा है फिर तो माइक भी चल जाएगा, सही है, फिर तो सारी चीज़ें चली जाएँगी। चेक चेक चेक। और एक बार क्लास को रिफ्रेश करना होगा हमें, जिससे कि माइक इनपुट लेने लग जाए। मैं एक बार सेटिंग में इनपुट में यही है अपना क्लास रिफ्रेश होगी अभी।
ओके, आवाज़ आ रही है? सुन पा रहे हैं जनाब? ग्रेट। अभी बच्चे जुड़ रहे हैं तो सबका वेट कर लेते हैं, ठीक है। It took me lot of effort, ठीक है, टू मेक these 66 slides. यहाँ पे हम पूरी हिस्ट्री डिस्कस कर रहे होंगे किस पिछले 20 सालों में क्या-क्या चैलेंजेस रहे, हमारी इंडियन आइडियोलॉजी क्या रही मार्केटिंग के लिए, लोग खरीदते क्यों हैं, हायरार्की हम समझ रहे होंगे, नीड्स क्या होती हैं लोगों की, ठीक है। अभी शायद आपको नहीं समझ में आ रहा होगा ये क्या सर्वेज है, थोड़ी देर में हम देख रहे होंगे। 6 core human needs, marketing, solopreneurship, startup. तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि यार लोग क्या सोचते हैं चीज़ों को खरीदने से पहले। तो हम पूरी हिस्ट्री से जाएंगे कि ओके भाई एक टाइम में हिंदुस्तान मोटर्स होती थी, पर उसके बाद मारुति सुजुकी ने कैसे ओवरटेक किया, ये सारी जो हमारे, अ, स्टोरीज हैं, ठीक है। निरमा, मैगी, डव, ये इन्होंने कैसे अपनी ब्रांड बनाई, ठीक है। टाटा टी, सस्ता नहीं सबसे अच्छा, ये सारे जो कोटेशंस हैं क्यों दिए जाते थे, जिस पे देश का हो भरोसा, राइट। ये किस प्रकार से किस टाइम में ये सारी चीज़ें आई, ये सारी चीज़ें हम देख रहे होंगे, एग्जाम्पल्स, केस स्टडीज कर रहे होंगे। अच्छा, तुम्हें ये पता है ब्रांड शब्द का पैदाइश कहाँ से हुई थी? मुझे Hindi शब्द भूल गया मैं। जैसे पैशन का मतलब होता है टू सफ़र। ब्रांड शब्द है ना यार, पुराने ज़माने में यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जब लोग अपने पास गाय भैंसे वगैरह रखते थे, ठीक है, उधर गाय ज़्यादा होती हैं, तो बहुत सारे ग्वाले हैं, अब उन सब ने अपनी गाय रख रखी है, तो काफ़ी बार मिक्स मैच हो जाती थी। तो वो क्या करते थे, अपनी गायों के ऊपर एक थप्पा लगाते थे। अब ऐसा थप्पा जो मिटे नहीं, तो मेटल का गर्म करके एक लोगो बना लेते थे और उस लोगो को उस गाय पे चिपका देते थे, तो एक जलने का सा सिंबल बन जाता था। तो ब्रांड का मतलब होता है टू बर्न, जलाना, और वहां से ब्रांड शब्द का पैदाइश हुआ, ठीक है। तो इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें होंगी लगभग। तुम देख रहे हो कितनी मेहनत डाली हुई है, पागल हो गया क्योंकि कल ऑलरेडी एक सेमिनार था, फिर आज एक और सेमिनार हमने रख दिया। तो प्रोडक्ट हर एक देख रहे हो, ये अलग अलग हल्दीराम की केस स्टडी कर रहे होंगे, किस प्रकार से हल्दीराम जो कि एक छोटी सी शॉप से स्टार्ट हुआ, आज तीन बिलियन डॉलर की कंपनी है। गुची, ठीक है, फिर सारी की सारी the three Khans of Bollywood, right, Burger King, BMW, सारी ब्रांड्स को यार हम अंदर डीप में डिटेल में देख रहे होंगे और काफ़ी काम किया है इसके अंदर, ठीक है। पर बोरिंग होगा बीच में, काफ़ी पॉइंट पे बोरिंग होगा। Framework for brand communication, broadcasting, pillars of marcom, marketing and communication, भैया क्या चीज़ें हैं ये। ये बेसिकली यूँ समझ लो एक सोलोप्रनर का एमबीए करने वाले हैं हम अगले 3 घंटे में, ठीक है, इतना काफ़ी है। ये टाइम लिमिट रात के 12 बजे तक होगी क्लास।
ओके, अच्छा यार मुझे ये बताओ, एक छोटा सा पहले आप सभी लोगों को बोलना चाहूँगा क्योंकि उसके बाद क्या होता है कि बच्चों का मोटिवेशन कम होता जाता है बैठे रहने का। आपने कभी ये सुना है, काफ़ी बार शायद कॉमेडियंस के आपने अगर वीडियो देखे हों, एक चीज़ और पढ़ेंगे आज हम जो कि है पर्सनालिटी कैसे आप बदल सकते हो अपनी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, राइट? कभी किसी एक जेंडर को बोलते हुए देखा है कि यार मुझे दूसरे जेंडर की पर्सनालिटी बहुत पसंद आती है, पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए फिर, है ना, personality is a very important aspect, right? पर पर्सनालिटी परमानेंट होती ही नहीं। कितने लोग इस चीज़ से एग्री करेंगे? मैं अपनी खुद की लाइफ में देखता हूँ, जो 12वीं में क्लास में मैं बच्चा था, जो कॉलेज में था और जो कॉलेज के बाद हूँ, वो टोटली डिफरेंट है। आप अपने स्कूल में जो थे सिक्स्थ क्लास तक, ट्वेल्थ क्लास तक जो थे, कॉलेज में जो होगे, शादी के बाद जो होगे, उसमें ज़मीन आसमान का डिफरेंस होगा। तो अगर आज आपको कोई व्यक्ति पर्सनालिटी की वजह से पसंद आ रहा है, डजेंट मीन वो पर्सनालिटी परमानेंट है। क्यों? क्योंकि भाई आपके फाइनेंशियल चैलेंजेस नए आते हैं, आपको नए लोग मिलते हैं, आपको नए हर्डल्स मिलते हैं, राइट? आपके ऊपर नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं जो कि आपकी पर्सनालिटी और शेप करती जाती हैं। ग्रेट। कभी-कभी यार आपने सुना है कि अ, हम एक बहुत गलत रास्ता अपनाते हैं, वो ये कि यार हम जिस चीज़ में स्ट्रांग है ना उसी चीज़ में अपना करियर बनाते हैं। भैया ये चीज़ तो सही लग रही है। अगर ये लॉजिक होता तो मैं 12वीं तक बहुत शर्मीला बच्चा था और मैं सोशल मीडिया की तरफ तो गलती से भी नहीं मुड़ता। आपको अपना गोल पहले डिसाइड करना है कि यार मेरे को अपनी जिंदगी में ये करना है, अब इस गोल के लिए क्या-क्या चीजें रिक्वायर्ड हैं, उनको आप प्रोसेस को प्रैक्टिस करते हो, इवेंचुअली आपको कॉन्फिडेंस आता है, इवेंचुअली मोटिवेशन भी बाद में आता है। काफी सारे फंडे गलत हैं भैया, मोटिवेट करो पढ़ने के लिए। आप पढ़ोगे, 5-6 दिन पढ़ोगे, चीजें समझ में आएंगी, तब आप अपने आप खुद मोटिवेटेड हो जाओगे। होता है ना यार, समर वेकेशन में मैथ्स लेके बैठते थे, पापा बोलते थे बेटा मैथ्स थोड़ी सी ज्यादा निकाल लो, एक चैप्टर करते थे, दो करते थे, कॉन्फिडेंस बनने लग जाता था, तीसरे में आप खुद ही मोटिवेटेड हो, यार ये करते हैं, समर ब्रेक में पूरी मैथ्स निकालेंगे। थोड़ा रिलेट हो पा रहा है? तो मोटिवेशन पहले नहीं आता, आप काम स्टार्ट कर दोगे, एक डेप्थ के बाद मोटिवेशन आता है। पैशन भी पहले दिन नहीं आता, पैशन आप कुछ दिन काम करोगे उसके बाद आप पैशनेट होगे। मान लो आप कुकिंग सीख रहे हो, शुरुआत के 3-4 दिन तो आप गर्म दाल, मतलब जली हुई दाल, जली हुई रोटियां बना रहे हैं, पर एक पॉइंट आएगा रोटियां गोल होती जा रही हैं, तब आपको मजा आएगा वो करने में, उस पर्टिकुलर टाइम पे वो पैशन बनता है। आपका चीज समझ में आ रही है? हाँ जी। तो जो एक एग्जाम्पल दिया जाता है, इनफैक्ट मैं भी एक टाइम पे अपने सेमिनार में लेता था कि पैशन कैसे ढूंढें, अलग-अलग जूते पहन के देखो। जैसे दुकान में आप अलग-अलग जूते पहनते हो, आपको पता चलता है ये जूता मेरे लिए सही है, तो वो पैशन हो गया। थोड़ा सा गलत है वो, अलग-अलग जूते पहन के देखो और उसमें हर दिन 2-3 दिन चल के देखो फिर कि कौन सी राइट में कंफर्टेबल में आ रहा है, समझ रहे हो? 2-3 दिन चलना भी है उसके बाद हर दिन हर जूते को पहन के। तो खैर हम डेविएट ना हो जाएं, आज का टॉपिक है startup and solopreneurship in Indian marketing. Great, शुरुआत करते हैं जनाब। बहुत हद बोरिंग होने वाला है ये, पर आपसे गुजारिश होगी कि आप सभी लोग पेन कॉपी लेके बैठें। ऑल्दो मैंने स्लाइड्स बना रखी हैं, पर आप पेन कॉपी लेके बैठें। ये स्लाइड्स आप चाहो तो क्लास के बाद यहीं से डाउनलोड भी कर सकते हो। वापस इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको मिलता है download PDF. Great, you can download it. कल की भी आप डाउनलोड कर सकते हो, मैं शायद डिस्कॉर्ड पर डालना भूल गया था, I am sorry. पर लिखें जरूर, सो जाओगे वरना। Startup and solopreneurship in Indian marketing. Great.
हमें यार आज़ादी मिली थी एक पॉइंट पे। आज़ादी के बाद आप किसी भी इकोनॉमी को देखोगे ना, तीन सेक्टर होते हैं उसके अंदर। क्या मैं बोल सकता हूँ सबसे नीचे होता है आपका एग्रीकल्चर सेक्टर, पढ़ा है ये छोटे क्लास में आएगा, टेंथ क्लास में एग्रीकल्चर सेक्टर होता है। उसके बाद आता है आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सबसे ऊपर होता है आपका सर्विस सेक्टर। चाहे हम अपने देश की बात करें, चाइना की बात करें या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की बात करें, जब यूएसए को आज़ादी मिली थी, आज से लगभग 200 साल से पहले जब मिली थी, तब जनाब सबसे पहले वहाँ पे सारे लोग एग्रीकल्चर के अंदर थे। विद टाइम एक जनरेशन आती है जो कि मैन्युफैक्चरिंग की तरफ जाती है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग में पैसा थोड़ा ज़्यादा होता है। फिर मैन्युफैक्चरिंग में ऐसा माना जाता है कि थोड़ी सी लोगों को एजुकेशन मिल रही है, लोग थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत पढ़ पा रहे हैं। वो लोग पढ़ के फिर सर्विस सेक्टर में आते हैं। सर्विस सेक्टर वो जॉब है जहां पे आप कमरे में बैठे बैठे पैसा कमा रहे हो। जैसे अगर आप इंजीनियर बनने जा रहे हो वो सर्विस सेक्टर जॉब है, डॉक्टर सर्विस सेक्टर जॉब है, लॉयर सर्विस सेक्टर जॉब है। चीज समझ में आ गई? पर जहां पे भी फैक्ट्री रिलेटेड चीज हो गई वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है। अब चाइना का यार मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बहुत स्ट्रांग है, क्या ये हम मानते हैं? और हमारा लकीली सर्विस सेक्टर बहुत स्ट्रांग है इंडिया का। तभी आप यहाँ से देखोगे काफी आईटी इंजीनियर निकलते हैं। और इसके पीछे एक मेन रीजन ये भी है, हम अंग्रेजी ज्यादा अच्छा बोलते हैं as compare to Chinese. Yes, उनका तो खुद का इंटरनेट है, वो ज़्यादा काफ़ी सारी वेबसाइट्स को तो अलाउ भी नहीं करते अपने देश के अंदर। हमारे यहाँ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है तो हम English भी बोलते हैं और वो हमारा काफ़ी स्ट्रॉन्ग एस्पेक्ट चला जाता है। कभी एप्पल के ऊपर यार देखा है, एप्पल के कोई भी डिवाइस देखोगे उस पर लिखा होगा manufactured in China but designed in USA. Design का पैसा ज़्यादा है क्योंकि वो सर्विस सेक्टर में आता है। मैन्युफैक्चर सस्ता काम था, वो चाइना से करा लिया, उन्हें पता है लेबर वहाँ पे अपना यार कमजोर है, अपने मार्जिन निकल आएंगे, दैट्स इट. फील आई? हाँ, कैलिफोर्निया, अरे कैलिफोर्निया तो आईटी इंजीनियर्स जो होते हैं उन यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वाला भी बोलेगा। मैंने पूछा यार लाइफ का एंड गोल क्या है? बोला मैं अपने आप को इमेजिन कर रहा हूँ कैलिफोर्निया में बर्फ गिर रही है, एक बड़े से घर में बैठ के नेटफ्लिक्स देख रहा हूँ। मैंने कहा वाह ठीक है, तेरे को मास्टर्स करनी है और बाहर से तेरे को <laughs> पैकेज उठाने, समझ गया। मूवीज, आपको एक मूवी आई थी यार साउथ की, अपरिचित, याद है आपको? अपरिचित एक ऐसी मूवी थी जिसके अंदर एक आदमी के तीन आ, रोल थे, या फिर मंजुलिका याद होगी जिसके दो रोल थे, ठीक है, ड्यूल पर्सनालिटी, ट्रायल पर्सनालिटी जो भी होते हैं। आज का कस्टमर भी वैसा सही है, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन कैसी सिचुएशन है। जैसे अपरिचित में होता था कि अगर कुछ गंदा हो रहा है तो वो एकदम से गुस्से में आ जाएगा, बाल आगे गिर जाएंगे। अगर कोई सुंदर लड़की गई तो एकदम से रोमियो बन जाएगा, और अगर जैसे कुछ और हो रहा है तो एकदम से भोला डरपोक आदमी बन जाता था वो। सिमिलरली मुझे ये बताओ यार, आप एक ऐड देखते हो, काफी ऐड होते हैं ना जो कि बस ऐड अपना चीज बताते हैं और निकल जाते हैं, और कुछ एडवर्टाइजमेंट ऐसे होते हैं जिनमें पहले आपका मूड सेट किया जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर क्या डेयरी मिल्क का ऐड आ रहा है तो पहले वो भाई बहन के बीच में वो प्यार टाइप दिखाएंगे, या कपल्स के बीच का कुछ प्यार दिखाएंगे, माहौल बनेगा, रिलेट कर पाओगे आप, ठीक है, और उसके बाद लास्ट में चॉकलेट दी जाती है। तो वहां पे आपको वो पहले आपके रोमियो फेज में लेके आते हैं और उसके बाद आप ज्यादा जुड़ पाते हो उस ब्रांड से। ये छोटी छोटी चीजें जो हम देखेंगे। तो मूवीज में जिस प्रकार से स्प्लिट पर्सनालिटी होती है, आज के दिन।
हमारे कस्टमर की भी स्प्लिट पर्सनालिटी है, पर वहाँ पे पहुँचने से पहले हम थोड़ा हिस्ट्री की तरफ जाते हैं कि ये सब चीज़ों की शुरुआत कैसे हुई थी, ठीक है। एक छोटा सा एग्जांपल है यार, नेल्सन मंडेला को आप सब लोग जानते होंगे, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ के महात्मा गांधी हैं, अफ्रीका में उनका बहुत ज़्यादा रोल रहा है, यहाँ पे भगत सिंह हैं आपके, ठीक है। 27 ईयर्स ऑफ इनकार्सरेशन, मतलब क्या होता है, प्रिजन में रहे थे यार 27 साल के लिए, ठीक है। और उसके बावजूद जब वो आए थे तो उनके दिल में हेट्रेड नहीं थी। और वहीं पर काफ़ी लोग हैं जो कि शायद उसी प्रिजन में रहे, प्रिजन में रहे होंगे, पर उनके अंदर काफ़ी घृणा आ गई होगी, हेट्रेड आ गई होगी बाकी लोगों के प्रति, राइट। आपका कस्टमर भी ऐसा ही है। आप अपने जैसे मम्मी पापा के दो बेटे होते, हो सकता है एक काम हो एक एंग्री हो। सिमिलरली आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि different people react differently in different situations and sometimes even in similar situations. हो सकते हो जैसे अगर वो डेयरी मिल्क का ऐड आ रहा है फॉर एग्जांपल, किसी को देख के लग सकता है वाह यार ये सही है, मैं है ना 14 फरवरी आ रहा है डेयरी मिल्क ही दूंगा। और किसी को देख के यूं लग सकता है ये सब बकवास है, ठीक है, ये सब बकवास है, लोगों को कपल बनना ही नहीं चाहिए, ये सब बर्बादी है, ठीक है। मतलब everyone has their own reactions. तभी आप देखोगे, आप यूट्यूब पे जाओ, भगवान जी की आरती सर्च करो, मुझे नहीं पता उसके पीछे क्या रीजन है, पर वहाँ पे लाइक रेशो हमेशा 80-20 या 75-25। मैंने कहा भगवान से भी नाराजगी है, बताओ। तो कस्टमर आपके अलग-अलग टाइप के हैं, आप एक यूं नहीं सोच सकते कि मेरे सारे कस्टमर की ये नीड है। पहले आप ये समझें कि वो डायनामिक है। एवरी 20 ईयर इंडियन आइडियोलॉजी में एक बदलाव आया है। आइडियोलॉजी का मतलब समझते हैं यार, हम क्या सोचते हैं, हमारे आइडियाज किस प्रकार के हैं, ठीक है। आइडियोलॉजी कोई नहीं पढ़ा तो सोशलिज्म होता है, ठीक है, कम्युनलिज्म होता है, ठीक है, हिटलर की अपनी आइडियोलॉजी थी, उसका हम नाम नहीं देंगे, <laughs> राइट। तो वो आइडियोलॉजी होती है। तो शुरुआत के फेज में this was our phase 1, हम डेमोक्रेटिक सोशलिज्म में थे। आपको मतलब नहीं समझ में आएगा, मैं समझा दूंगा। फिर आया था ये फेज 2, मार्केटिंग की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, जहाँ पे आपका लिबरलाइजेशन स्टार्ट हुआ था। और अब आया फेज 3, जो कि आपका कंज्यूमरिज्म है। भैया इसका मतलब क्या है, पहले आप आराम से बताओ। सबसे पहले यार मैंने फेज 1 की बात करी है, दिस इज फेज 1। चले जाओ जहाँ पे हमारी इंडिपेंडेंस हुई थी देश की। क्या मैं बोल सकता हूँ मेजॉरिटी लोग हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में थे उस टाइम, क्योंकि ना हमारे पास स्किल थी कि हम मैन्युफैक्चरिंग में आए, ना इतने पढ़ रखे थे कि सर्विस सेक्टर में आए। उस टाइम में लोगों के पास ज़्यादा पैसा भी नहीं था, ज़्यादातर लोग गाँव में करते थे खेती। अपने दादा दादी को इमेजिन करो, मेरे दादा दादी तो भाई खेती वेती का सिस्टम था हमारे यहाँ, तो पैसा नहीं होता था तो आप ज़्यादा चीज़ें खरीद नहीं सकते थे। तो उस टाइम में दो टाइप के लोग होते थे, एक तो वो लोग जिन्हें English आती थी, जो कि अंग्रेज़ों के इन्फ्लुएंस में ज़्यादा रहे थे, और एक वो मेजॉरिटी थी जिन्हें English नहीं आती थी, जो कि मेजॉरिटी के इन्फ्लुएंस में नहीं रही थी। तो शुरुआत में यार जब ऐसे कपड़े बेचे जाते थे, ऐसी चीज़ें बेची जाती थी जो कि सिर्फ इस अपर पार्ट को अट्रैक्ट कर रही है, तो उन्होंने देखा यार ज़्यादा प्रॉफिट नहीं निकल रहा। क्यों? क्योंकि इनका परसेंटेज काफ़ी कम था। ऐसे लोग जिनके पास पैसा हो खर्च करने के लिए, वो इंडिया में बहुत कम थे। तो हुआ क्या, ऐसी चीज़ें बनाई गई जो कि सस्ती हों। फेज़ 1 के अंदर ऐसी चीज़ें बनाई गई जो कि सस्ती हों, चीप।
इतनी उनकी क्वालिटी हो कि यार कोई कंप्लेन ना करे। यहाँ पे शायद मैंने लिख भी रखा हो, acceptable quality, lowest price and mass manufacture किया। इस प्रकार के प्रोडक्ट्स की सेल्स ज्यादा हुई। समझ में आ रहा है आपको? अबे हर एक चीज का ना दौर होता है। 2017 में इंटरनेट का बूम आया था इंडिया में, फील आ रही है? इसी प्रकार से हर 20-20 सालों में अलग-अलग दौर रहे हैं, उन दौरों को हम पढ़ने की अभी कोशिश कर रहे हैं। तो जो फर्स्ट फेज था उसमें मास मैन्युफैक्चर होने वाली चीज जो कि बहुत चीप हो और एक्सेप्टेबल क्वालिटी हो, उन चीजों की बहुत ज्यादा डिमांड बढ़ी। जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, अगर शुरू उस टाइम में आपको बजाज स्कूटर ऑर्डर करना होता था तो 10 साल की वेटिंग थी। वेटिंग मतलब 10 साल बाद आता था, ऐसा नहीं कि बहुत लोगों ने ऑर्डर कर रखा है तो 10 साल बाद मिल रहा है, वो आता 10 साल बाद था। तो इतना बुरा हाल था उस टाइम में, ठीक है। तो इसलिए जो western and non western people थे, दे स्टार्टेड इमर्जिंग। चलो यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है। दूरदर्शन यार उस टाइम में शुरुआत हुई थी। दूरदर्शन पहले सिर्फ Hindi लैंग्वेज के अंदर आता था। तो ऐसे में वो लोग यार, जैसे मैंने दोबारा बताया, ये हैं English बोलने वाले लोग और ये हैं Hindi बोलने वाले लोग। दूरदर्शन का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा है शुरुआत में लोगों को Hindi सिखाने में भी, राइट? क्योंकि एकमात्र ये चैनल आता था ब्लैक एंड व्हाइट में, और पहले यूं नहीं होता था कि सबके घर में टीवी हो जरूरी है। अगर पूरे एक गांव में भी एक टीवी है तो पूरा गांव देखता था उसको। तो वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा लोगों को Hindi सिखाने के लिए, लोग साथ में आए और इस टाइप के जो प्रोडक्ट हैं जो कि मास मैन्युफैक्चर हो सकते हैं, acceptable quality product, lowest price, ये गए। यहाँ पे आप ये समझ रहे हो कि सबसे पहले कस्टमर की नीड समझ गई, पहले मार्केट को समझा गया है कि मार्केट में अपना पोटेंशियल कस्टमर है कौन और उसके लिए अकॉर्डिंगली चीज़ें बनाई जाएं। फील आ रही है? मैंने कहा गुड। कमर्शियल एडवर्टाइजिंग वहां से स्टार्ट हुई थी सबसे पहले इंडिया में दूरदर्शन के माध्यम से, ठीक है। न्यूज़पेपर में तो चलती थी पहले से ही। फिर आई थी यार फेज टू। फेज टू को हम बोलते हैं हाइब्रिड। हाइब्रिड क्यों कहते हैं? इसके अंदर यार आपके लोग धीरे-धीरे एमएनसीज के अंदर काम करने लग गए थे। एमएनसी से इतना नहीं कि आज के दिन जितना गुड़गांव नोएडा के अंदर लोग काम करते हैं, पर थोड़ा-थोड़ा एमएनसीज के अंदर लोग काम कर रहे हैं। कोई न्यूज़पेपर के अंदर जाके काम कर रहा है, कोई कहीं काम कर रहा है, कोई निरमा के अंडर काम कर रहा है, कोई हिंदुस्तान मोटर्स में काम कर रहा है, कोई ओसवाल में काम कर रहा है, ओसवाल केमिकल्स में। इस प्रकार से थोड़ा-थोड़ा इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की तरफ हम जा रहे हैं, ठीक है। जिम खाना यार बहुत पोश जगह होती है, ठीक है। एक होता है 5 स्टार होटल, जितना एक 1 स्टार होटल और 5 स्टार होटल में फ़र्क है, उतना एक 5 स्टार और जिम खाना में फ़र्क होता है। मुझे अब याद है मैं एक बार एक आईएएस से मिला था, उन्होंने कहा मैंने नाइनटीन एटीज़ में जिम खाना की मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया था, अभी 2-3 साल पहले मुझे मिली है और पैसे लगते हैं उसके साथ में, वेटिंग लिस्ट है ये, लाखों रुपए आप खर्च करते हो। तो एक तरह से जो अमीर लोग हैं उनका पोस्टर है, जिम खाना जाता है भाई मतलब बहुत बड़ी तोप रहा होगा। इंडिविजुअलिज्म थोड़ा-थोड़ा स्टार्ट होना स्टार्ट हुआ। पहले ज़माने में क्या होता था यार, फेज़ 1 के अंदर पूरा गांव एक साथ चल रहा है, ठीक है। अब धीरे-धीरे जैसे लोगों के पास पैसे आएंगे, वो अगर खुद चीज़ें अफोर्ड कर पा रहे हैं तो क्या इंडिविजुअलिज्म नहीं आएगा? यार पता चला गांव में 5 टीवी आ गए, तो अब कुछ लोग इधर जा रहे हैं, कुछ लोग इधर जा रहे हैं, कुछ लोग इधर जा रहे हैं, कुछ लोग इधर जा रहे हैं। मैंने कहा ये ठीक है, धीरे-धीरे चीज़ समझ में आ रही है हमें। एजुकेशन जैसी चीज़ आ गई, टेक, जॉब, ट्रैवल, ये सारी चीज़ें धीरे-धीरे आने लग गई, सक्सेस लोगों को मिलने लग गई, मोर एंड मोर अवेलेबल लोग हैं वो और पैसा कमा रहे हैं, अमीर रह रहे हैं। अगर दे आर लिविंग रिच मतलब लिविंग रिच मतलब दे आर स्पेंडिंग मोर, तो प्राइवेटाइजेशन ऑफ टीवी चैनल्स होने लग गया। अब आपने कभी सोचा यार सास बहू का सीरियल ही क्यों आता है?
क्योंकि जनाब मेजॉरिटी जनता उससे रिलेट कर पाती थी। उस टाइम पे एक सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ जो वुमेन है वो घर में रहती थी। आज के दिन तो सिनेरियो चेंज हो चुका है, पर उस टाइम रहती थी। तो वहाँ पे वो टीवी देखते थे, उन्हें वही सास बहू दिखती थी। हाँ, तो वो रिलेट कर पाते थे। तो इसलिए यार जब हम बोलते हैं ना यार टीवी पे क्या बकवास चलता रहता है सास बहू, उन्हें मज़ा नहीं आता बकवास चलाने में, लोगों को देखना वो है। जब आप कभी सोचो ना यार बॉलीवुड में क्या बकवास चलता रहता है, आप ये समझना वो तो बना ही कस्टमर के लिए रहे हैं, कस्टमर चाहता ही है। शायद आप उस मेजॉरिटी में अभी ना हो, पर मेजॉरिटी जनता वो चाहती है। अब धीरे धीरे यार है ना बॉलीवुड में भी आप देखोगे आज का जो ऑडियंस है, युवा ऑडियंस, वो गप्पू चीज़ें नहीं देखना चाहता, वो रियल चीज़ें देखना चाहता है, ऐसी चीज़ें जिससे इंपैक्ट पड़ रहा हो। तो धीरे धीरे जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स हैं वो भी बढ़िया मूवी निकाल रहे हैं, समझ पा रहे हो आप, जिनका मीनिंग हो, जिनके अंदर कुछ लर्निंग हो, एक मैसेज हो, वो धीरे धीरे स्विच आ रहा है। फिर आया था यार हमारा फेज थ्री, ये हैं प्लेजर सीकर। धीरे धीरे हमारी जनरेशन की तरफ आ रहे हैं हम, ठीक है। हम वो जनरेशन है जो कि यूं देखता है मदर डेयरी भी है, ओहो अमूल आइसक्रीम भी है, ओहो ज्ञानीज भी है, ओहो नेचुरल्स भी है, और भी दो चार होंगी, ठीक है, वाडीलाल भी है, ठीक है, हम प्लेजर वाली जनरेशन है। Conversing in Indian language, wanting to get rich, enjoy Bhangra remixes, street food, shop for home, personal items using TV shopping. ये वो जनरेशन है जिसे भांगड़ा पे रिमिक्स करना है, उसे भाई चाट कचौड़ी भी खानी है, वो अमीर भी बनना चाहता है, ठीक है, काफ़ी सारी इंडियन लैंग्वेजेस में बात कर रहा है, English Hindi दोनों इस्तेमाल कर रहा है वो, और उसको खुद का टीवी चाहिए, मतलब वो अपने घर में टीवी चाहता है, गाँव में पाँच नहीं, मेरे को घर में टीवी चाहिए अब। ग्रेट, ये हमसे जस्ट थोड़ी सी पहले वाली जनरेशन है, ये लगभग वो है उन्नीस सौ नब्बे से लगभग दो हज़ार पाँच की मान लो, ठीक है, दो हज़ार पाँच दस वो वाली जनरेशन है। आगे चलते हैं। Single personality Indian, new Indian customer, multiple needs for multiple personalities. अब ये आखिरी फेज हमारा आता है, this is our phase four आप बोल सकते हो, या फिर फेज थ्री पॉइंट टू बोल दो। ये वो कस्टमर है जो कि हम हैं, हमारे भाई मल्टीपल शक्लें हैं, हम अपने अपरिचित पे चल रहे हैं। सिंगल पर्सनालिटी इंडियन है जिसे अलग-अलग चीज़ें चाहिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम गाड़ी चाहिए पर दो टाइप की, एक जिसे शहर में चला सकें और एक जो कि पड़ोसियों को दिखा सकें। समझ रहे हो, मतलब हमारी पैसे ज़्यादा आ रहे हैं तो शौक भी बेहतर हो रहे हैं। हमें इंडियन भी खाना है पर हमें बीच-बीच में चाइनीज़ क्विजीन भी देखना है। We have to check out American and Italian cuisine at the same, Russian भी, ठीक है, तो मतलब हमारे नखरे ज़्यादा हैं, हम वो हैं, विच इज़ गुड थिंग. अगर आप एक बिजनेस ओनर हो तो आपके लिए वो अच्छी चीज़ है, क्यों? क्योंकि आप ज़्यादा चीज़ें बेच सकते हो और लोगों के पास पैसा है खरीदने के लिए, राइट। मैंने कहा ठीक है। अब लोग खरीदते क्यों हैं इस चीज़ पे थोड़ा-थोड़ा सोचने का कोशिश करते हैं, व्हाई डू पीपल बाय। तो यार ये एक मास्लो ने हायरार्की ऑफ नीड्स बनाई थी। मास्लो एक व्यक्ति का नाम है। उसने कहा था यार आदमी है ना लेवल वाइज चलता है। जैसे एक आदमी से सब कुछ ले लो, नंगा कर दो उसे, सबसे पहले उसे पानी चाहिए, biological and physiological needs, air चाहिए, वाटर चाहिए, फूड चाहिए, शेल्टर चाहिए, वार्मथ चाहिए, स्लीप चाहिए। सेकंड होता है आपकी सेफ्टी नीड्स, कि यार जहां मैं सोता हूं वहां पे शेर आके ना खा जाए या फिर चोर ना आ जाए, तो सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, कैमरा चाहिए, मेरी दुकान से कोई सामान ना ले जाए, चलो भाई ठीक है। फिर थर्ड स्टेज होता है belongingness and love, Neha Rahul week, right. आज मैंने वीडियो डाला, भाई लोगों ने लिखा है भैया आज तो नेहा राहुल वीक स्टार्ट हो गया, वाह इतने अपडेटेड। <laughs> तो वहाँ पे friendship, intimacy, familiar, familiar ties, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। यहाँ पे रिलेशनशिप भी था जो मैंने काट दिया, एजुकेशनल कंटेंट ओनली। ठीक है, ये first stage, second stage, third stage और फोर्थ स्टेज होती है यार, आदमी उसके बाद सोचता है रिस्पेक्ट, स्टेटस एंड रिकॉग्निशन के बारे में। समझ पा रहे हो? रिस्पेक्ट, स्टेटस एंड, आप कभी भी देखना सबसे पहले आदमी को चाहिए जॉब। जॉब जैसी मिल जाती है, बैंक में पचास हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, लाख रुपए सैलरी गिरती है, फिर वो देखता है ओहो नेहा कहाँ है या राहुल कहाँ है, थोड़ा लाइफ को एंजॉय करते हैं, let's explore life, let's go to clubs, let's go to cafes, let's go to shopping. धीरे धीरे दो चार साल बाद है ना उसका वो फेज खत्म हो जाता है। तो उसके बाद आदमी सोचता है यार जो मैं काम कर रहा हूँ अपनी ज़िंदगी में, क्या वो मैटर भी करता है लोगों के? समझ रहे हो? आप रोज़ दिन में आठ आठ दस दस घंटे किसी ऑफिस में काम कर रहे हो, आप ये पूछते हो ना मैं कर क्या रहा हूँ अपनी ज़िंदगी के साथ। तो फिर वो देखने लग जाता है यार मैं कुछ ऐसा काम करूँ जिससे रिस्पेक्ट, स्टेटस और रिकॉग्निशन मिले मुझे, ठीक है। और लगभग पैंतीस चालीस साल की उम्र में उसके दिमाग में एक और चीज़ खनकती है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। मतलब मान लो इसने रिस्पेक्ट, स्टेटस, रिकॉग्निशन भी मिल गया, तो वो कहता है यार काश अब सारी चीज़ें मिल जाएं, to be everything one can be, spiritualism, higher conscious, भाई ब्रह्मांड में सब कुछ है, वो मेरे को चाहिए। फील आ रही है? ये मास्लो ने बनाए थे। फिर एक और आया था जो कि बेन एंड कंपनी ने बनाया था। बेन कंपनी जानते हो यार, गुड़गांव में जाना मिल जाएगी आपको, ठीक है? आपके कैंपस में भी आएगी अगर आप engineering करोगे तो, नॉन टेक में काफ़ी अच्छा पैकेज देती है ये। ओके, इसने चार लेवल बनाए यार। ह्यूमन नीड आपको सबसे पहले समझनी पड़ेगी अगर आपको लोगों को ही चीज़ें बेचनी है तो। इसने कहा यार पहली नीड होती है फंक्शनल। फंक्शनल मतलब जिससे कि आपके दिन टू दिन के फंक्शंस चल सकें, saving time, making money, reducing risk, ठीक है। घर में रहे, ठीक ठाक घर हो, ज़्यादा खर्चे ना हो, काम चल जाए हमारा, ठीक है, थोड़ी थोड़ी सारी चीज़ें हो जाए। नेक्स्ट होता है इमोशनल। फिर आप देखते हो अरे यार घर अच्छा हो, ठीक है, जो गाड़ी चलाऊं उसके एस्थेटिक्स अच्छे हों, मैं जो कपड़े पहनूं वो चीज़ें अच्छी हों, मैं जिस व्यक्ति के साथ रहूं वो व्यक्ति अच्छा हो, ठीक है, मेरी सेल्फ ग्रोथ कराए, ये, ये चीज़ें हम देखने लग जाते हैं। फिर थर्ड स्टेज होती है life changing, providing hope, affiliation, self actualization. और फोर्थ होता है सोशल इंपैक्ट, कि यार कुछ ऐसा करें जिससे कि इस वर्ल्ड के ऊपर कुछ इंपैक्ट पड़े। तो तभी तुम देखोगे सबसे अमीर आदमी चैरिटी कर रहे होते हैं। यस, सबसे अमीर आदमी चैरिटी कर रहे होते हैं। आज चैरिटी करने का एक और इंपॉर्टेंट रीज़न भी मैं बताऊंगा कि why people do charity, although मुझे भी नहीं पता था यह रीज़न है, मतलब ज़रूरी नहीं है सब लोगों का वो हो, और वो होता है अपनी पर्सनालिटी बदलने के लिए एट अ सबकॉन्शियस लेवल। क्या बोल दिया भैया, कुछ नहीं समझ में आया। लगभग ढाई घंटे बाद, बाद बात कर रहे होंगे उसके बारे में। टोनी रॉबिन्स को जानते हैं? टोनी रॉबिन्स यार एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं, लगभग सात फीट के हैं, ठीक है। सिक्स कोर ह्यूमन नीड्स उन्होंने अपनी एक निकाली। उनका था यार certainty, variety, significance, love and connection, growth, contribution. सबसे पहले सर्टेनिटी हो यार, to avoid pain and attain pleasure, right. खाना मिल जाए टाइम पे, रोटी पानी मिल जाए, घर पे शेल्टर मिल जाए, अच्छी नींद मिल जाए। फिर वैरायटी चाहिए, चैलेंजेस एंड सरप्राइजेस चाहिए होते हैं हमें लाइफ के अंदर, ठीक है। सिग्निफिकेंस चाहिए, कोई आके आपको पूछे, लव एंड कनेक्शन चाहिए, किसी के लाइफ में आप मैटर करते हो। ग्रोथ चाहिए, जैसे एक पेड़ को ग्रोथ चाहिए होती है कि यार आज मैं दो रुपए कमाता हूँ, कल तीन रुपए कमाऊं। और कंट्रीब्यूशन चाहिए कि मेरी वजह से किसी के लाइफ में कुछ दो रुपए की बढ़ोतरी हुई हो। जी समझ में आ रही है? ये अलग-अलग चीज़ें, मॉडल्स कुछ बनाए गए, कुछ कुछ चीज़ें हमें I guess अपने आप क्लियर होती जा रही होंगी, राइट। फिर एक और मॉडल है जो कि है which is मेरे को अच्छा नहीं लगता, पर तो आपके साथ डिस्कस नहीं करूँगा, ठीक है। अब एक एक प्रोडक्ट को लेते हैं। टूथपेस्ट, टूथपेस्ट, टूथपेस्ट से यार आपको क्या-क्या चीज़ों की वाइब आती है? क्या मैं बोल सकता हूँ हमें एक अच्छी सेंस देता है, वो गुड सेंस देता है? Why do we use toothpaste या कोलगेट, एनीथिंग? मैंने कहा एक तो दांत अच्छे हो जाते हैं तो एक अच्छी वाइब आती है कि यार ठीक है। Added promise of white teeth, attention and vanity, strong teeth बताया जाता है यार, ताकतवर जीत टीथ हो जाएँगे, which is social credit and one upmanship. One upmanship का मतलब पता है यार? मैनशिप मतलब वन अपमैनशिप मतलब किसी और से बेहतर होना, किसी और से बेहतर होना, किसी और के ऊपर होना, समझ में आ गया? मैनशिप, यस। तो यहाँ पे हम इस चीज़ के ऊपर फोकस डाल रहे हैं कि एक टूथपेस्ट खरीदते वक्त आदमी क्या-क्या चीज़ें सोचता होगा, क्यों वो उस टूथपेस्ट को खरीदता है। तो मैंने कहा पहली चीज़ आ रही है यार मेरे दांत साफ हो जाएँगे, दूसरी चीज़ आ रही है यार ताकतवर दांत हो जाएँगे, बाकी लोगों से चमक रहे होंगे, शायद बाकियों से सुंदर लगूँगा मैं। तो इन मेन रीजंस की वजह से वो टूथपेस्ट खरीदता है, एक बेसिक नीड है, ठीक है। अवंती, आ, मुझे पता भी नहीं तुम में से कितने लोग इस ब्रांड को जानते हैं। Avanti young young women, Pune to Bombay. नहीं नहीं नहीं, डीसी अवंती, तुम गाड़ी वाली अवंती को जानते हो, ठीक है ठीक है। <laughs> हाँ होता है भाई, यही है। अवंती सही में नहीं जानते? ओके चलो अभी के लिए फिर आप ऐसा समझ लो नहीं जानते अवंती। आह, मान लो एक इंडिविजुअल है अवंती, आप छोड़ दो, ठीक है, एक यंग वुमन है, there is a young woman and she goes from Pune to Mumbai, ठीक है। तो ये पूछते हैं कि यार उसका पुणे टू मुंबई ट्रैवल करने के पीछे क्या-क्या रीजन रहे होंगे। ऐसी हम रैंडम बातें कर रहे हैं यार, ठीक है। विल बी सुपर बोरिंग और बहुत लोग, कम लोग ही लास्ट तक रुक पाएँगे, but it will be worth it, trust me. हो सकता है यार वो कनेक्शंस बनाना चाहती हो कि यार पुणे टू मुंबई जाएँगे, बहुत सारे लोग मिलेंगे नए, कहीं पे रुकूँगी, कहीं पे ढाबा पे खाऊँगी, हो सकता है कुछ नए कनेक्शन बने। Dating, gym, social credit, vanity, one upmanship, FOMO, fear of not missing out, value added experiences. कुछ कुछ चीज़ें समझ आ रही हैं, एक नहीं आ रही होंगी, पॉइंट के बाद आएँगी। How do we influence people, how do we influence people, how to use the models. Models होते हैं यार, models in the sense, Peter Drucker एक व्यक्ति था हु इन्वेंटेड द वर्ड मैनेजमेंट, ये स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, मैनेजमेंट जो शब्द है वो पीटर ड्रकर ने इन्वेंट किया था। उसने कहा था यार मैनेजमेंट तब आता है जब धंधा आता है, बिजनेस आता है, और बिजनेस में आपको एक ही चीज़ याद रखनी चाहिए, that the purpose of business is to create and keep customer. जो आपका कस्टमर है वो आपके पास रुका रहे, that is business, yes और नो? मैंने कहा ओके। तो इसने चार चीज़ें बताई थी, that there is no business without customer, no customer without marketing. काफ़ी सारे आपको बिजनेस ऐसे मिलेंगे जो कि प्रोडक्ट बहुत अच्छा बनाएंगे, ठीक है, उनकी टीम भी स्ट्रांग होगी। पहला फेज होता है टीम बनाना, फिर आप प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा बनाएं, और उसके बाद में जब मार्केटिंग का टाइम आता है, मार्केटिंग नहीं कर रहे होते आप, मार्केटिंग पे ध्यान नहीं देते और वहाँ पे मार खा जाते हैं। चीज़ समझ में आ रही है? Great great marketing is about great brands. अब मुझे बताओ, मार्केटिंग के लिए आप हमेशा ध्यान देखोगे कि एक कोट आपके दिमाग में डाला जाएगा या फिर एक लोगो आपके दिमाग में डाला जाएगा। और यहाँ पे अब हम केस स्टडीज करेंगे काफ़ी सारी। केएफसी का जो लोगो है यार, ठीक है, वो लगभग नाइनटीन सेवेंटीज़ में जिस व्यक्ति ने बनाया था, केएफसी पता है ना, पहले जो असली में जिस व्यक्ति की आप फोटो देखते हो उसने बेच दिया था 1970 में, मतलब बनते ही बेच दिया था, और कंपनी ने उसका जो लोगो है वो आगे फॉलो अप भी नहीं किया था। पर उन्होंने देखा यार रिसेंटली दो टू टू थाउजेंड फिफ्टीन में यार हमारी सेल्स डाउन जा रही हैं, वापस एक नए एडवर्टाइजिंग फर्म को उन्होंने अपना ठेका दिया। उन्होंने कहा हिस्ट्री देख के कि यार इस व्यक्ति का लोगो आप वापस लगाओ, और वहाँ से उनकी सेल्स बढ़ी थी। काफ़ी सारी चीज़ें बहुत बेसिक लगेंगी आपको, but after two hours three hours चीज़ें थोड़ी-थोड़ी कनेक्शन बनाएंगी, right. And right now I am trying to following the trying to follow the slides, और मुझे लग रहा है कि मुझे स्लाइड्स फॉलो नहीं करनी चाहिए क्योंकि मेरा स्पॉन्टी फ्लो रुक रहा है उसमें, है ना, वो इंटरेस्टिंग वाला स्पॉन्टी फ्लो रुक रहा है। पर चलो ठीक है, धीरे-धीरे हम आ जाएंगे। भाई कोई धंधा नहीं होता without customer. Customer is very important. Customer marketing से आता है और मार्केटिंग ब्रांड लेके आती है। अगर आपकी ब्रांड में दम है तो आप आओगे। जी समझ में आ रहा है? यस। अगर यार जूता एडिडास ने बनाया तो अच्छा ही होगा, नाइकी ने बनाया अच्छा ही होगा, अच्छा मिठाई हल्दीराम की है अच्छी ही होगी, अच्छा गाड़ी मारुति की है बस मेंटेनेंस जीरो है इसका, अच्छा गाड़ी हुंडई की है थोड़ी लग्जरियस होगी, इंजन में पावर होगी। इस तरह से हमने ब्रांडिंग बना रखी है ना अपने दिमाग में। अच्छा एप्पल का लैपटॉप है मतलब बहुत बढ़िया चलने वाला है, ओहो इस, इस कंपनी का है बेटा, ये तो, ये तो दो, दो, दो तीन साल का ही मेहमान है, ये ज़्यादा अच्छा नहीं चलेगा, ठीक है। अपने ब्रांड्स बना रखे हो अपने अपने दिमाग में। Great brands make and keep more customers, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। क्यों? मान ले आज मैं एक एडिडास का जूता लेता हूँ, वो दो तीन साल चलता है अच्छे से, मैंने बहुत घिसाया उसे, चार पाँच साल चल गया मान लो, नेक्स्ट टाइम मैं दोबारा एडिडास को प्रेफर करूंगा, हाँ या ना। एक ब्रांड के साथ आपका कनेक्शन बन जाता है, रोज आप उस एडिडास के सिंबल को देखते हैं, आप सोचते हैं यार ये मेरा जूता बहुत चले एडिडास के, पता नहीं नाइकी के चलेंगे नहीं चलेंगे, पर एडिडास के साथ मैं जरूर रहूंगा। जैसे कि यार मैं आइसक्रीम खाने जाता हूँ, तो आप का एक पर्टिकुलर फ्लेवर होता है ना जिस पे आप रुक जाते हो आके कभी-कभी। मान लो आप शुरुआत में सारी चीज़ें ट्राई करोगे, उसके बाद आप एक पर्टिकुलर फ्लेवर पर रुक जाओगे। या फिर मान लो आपने अमूल, मदर डेयरी, ज्ञानी सब कुछ ट्राई किया, उसके बाद आप बोलोगे अरे यार अमूल अच्छा नहीं लगा, मदर डेयरी अच्छी नहीं लगी, ज्ञानीज अच्छा लग रहा है, ठीक है। पर ज्ञानीज थोड़ा महंगा होता है, मैंने भी कॉलेज के बाद ही खानी स्टार्ट करी उसे, लोगों ने खिला दी मुझे। फिर आप ज्ञानीज में भी देखते हो यार ये दस फ्लेवर हैं, पर मेरे को तो ये बेल्जियम वाला सबसे अच्छा लग रहा है, तो मैं जब भी वहाँ जाऊँगा वो पर्टिकुलर करता हूँ और वहाँ से वापस आ जाता हूँ। और ये सारे है ना फेजेस होते हैं। ब्रांड के साथ जो आप कनेक्शन बनाते हो, एक तरह से उसे नेहा के साथ रिलेशनशिप बनाना समझो। सबसे पहले अगर आपके सामने नेहा आती है, लड़कों, ओहो अब तो वैलेंटाइंस वीक भी चल रहा है, हमारा पहला काम होता है अटेंशन ग्रैब करना, यस और नो। यार नेहा देखो मैं यहाँ पे एग्जिस्ट करता हूँ, जिंदा हूँ मैं। सेम ब्रांड का काम होता है, ब्रांड के लिए कस्टमर नेहा है, तो ब्रांड सबसे पहले शोर मचाएगी, ब्रॉडकास्टिंग करेगी। ब्रॉडकास्टिंग का मतलब समझ रहे हो, एक ऐसा मैसेज जो सब लोगों तक पहुंचे।
फिर जैसे ही कुछ कस्टमर होंगे जिनकी अटेंशन वो ग्रैब कर पाएगी, वहाँ पे ब्रॉडकास्टिंग नहीं करेगी, वहाँ पे अब नैरो कास्टिंग करेगी। नैरो कास्टिंग मतलब वन टू वन इंटरेक्शन करेगी। ये समझ पा रहे हो? वन टू वन जब इंटरेक्शन होती है मतलब डेट पे आप चले चुके हो, तब विचार का आदान प्रदान होता है, इंगेजमेंट बढ़ता है, राइट। आप अपनी ब्रांड के बारे में उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल को बता रहे होते हो, आप अपने बारे में नेहा को बता रहे हो, देखो मैं कितना अच्छा आदमी हूँ, राइट। हाँ, मेरे मैथ्स में भी नंबर बहुत अच्छे आते हैं, हाँ, मैं ड्राइविंग लाइसेंस बन गया। <laughs> आप अपनी बेस्ट चीज़ें अगले को बता रहे हो। फिर धीरे-धीरे अगर आपकी चीज़ें पसंद आई, और हम अभी ना यार काफ़ी मॉडल्स चेक करेंगे, मैं आगे जा रहा हूँ यहाँ पे बहुत तेज़, तब पहली बार नेहा आप पे ट्रस्ट करेगी। वो कहेगी चलो ठीक है यार शॉपिंग चलते हैं, चलो ठीक है यार डेट पे चलते हैं, एक और बार घूम के आते हैं। अगर वो डेट पसंद आई तो फिर आप रेगुलर उसके बन जाओगे, इन द सेंस आप कमिट हो जाओगे, ठीक है। यस, यही कुछ फेजेस होते हैं। आगे चलते हैं हम धीरे धीरे। Any product slash service must answer the चार फॉलोइंग क्वेश्चंस, ठीक है। आप कोई भी प्रोडक्ट बनाओ यार, वो चार आंसर करने चाहिए। Why existing which existing customer problem do we solve? ऐसा कौन सा कस्टमर है जिसकी आप प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, समझ में आ रही है? मान लो आपने कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनाया, जैसे कि काफ़ी बच्चों के दिमाग में ऐसा आता है कि यार अपनी डेयरी खोल लेते हैं। मेरे दिमाग में आया था जब मैं ट्वेल्थ क्लास के अंदर था, तो मेरे बोर्ड एग्जाम आ रहे हैं और पता नहीं क्यों मेरे दिमाग से ये दूध की डेयरी का एग्जाम्पल नहीं जा रहा। मैं सोच रहा यार, और मैं यार गाँव में रहा हुआ हूँ तो मुझे पता है एक गाय के कितने दूध निकलता है, कितने टाइम के लिए वो दूध देती है, कितने टाइम वो नहीं दे पाती, कितना कम उसका टाइम के साथ होता जाता है, क्या उनकी एज होती है, जो उनके बच्चे हुए हैं, बादशाह हुआ है तो क्या होता है, बादशाह होती है तो उसको रख लिया जाता है, बादशाह को छोड़ दिया जाता है। तो मैं ऐसे कैलकुलेशन करने लग गया, अच्छा यार एक गाय जो है वो इतने की होती होगी, और यार यहाँ पे दिल्ली शहर में इनफैक्ट मेरे यहाँ पे अपनी कक्षा में एक लड़की काम करती है जो कि पाउडर वाला दूध पीती है। मैंने कहा क्या कर रहे हो, कर क्या रहे हो ज़िंदगी के साथ? <laughs> पता है ना वैसे मतलब मदर डेयरी चले जाओ, अमूल चला जाओ। कुछ ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने आज तक गाय भैंस का सीधा दूध नहीं पिया, कच्चा दूध जिसे बोलते हैं। मैं तो शौक हो गया, मैंने कहा क्या चीज़ चल रही है। यहाँ पे एक लड़की है जिसने रायता नहीं खाया आज तक, चूरमा नहीं खाया। मैंने कहा भाई साहब, और मैं कुछ ऐसे एग्जैगरेट नहीं कर रहा हूँ, मैं खुद शौक हुआ था। तो मैंने कहा ओके, हम ऐसा कर सकते हैं, एक डेयरी बनाएंगे, ठीक है, और ऐसा डेयरी बनाने के लिए क्या करते हैं, एक बड़ा सा फार्म ले लेते हैं, ठीक है, ज़मीन तो है ही, और वहाँ पे बहुत सारी गाय रख लेंगे। शुरुआत में कम गाय रख लेते हैं, पाँच दस गाय रख लेंगे, उनसे इतना दूध आएगा, फिर उनकी बादशाहियाँ हो जाएंगी, साल दो साल में वो भी दूध देंगी, इतना हो जाएगा। सबसे पहले हम शुरुआत के जो गाँव हैं, ठीक है, या फिर जो वहाँ पे ठेकेदार आता होगा शहर में ले जाने के लिए, उसके साथ कुछ कनेक्शन बनाएंगे। हर एक लीटर पे लगभग इतना मार्जिन तो हम रख ही सकते हैं, क्योंकि हम बेटर दूध प्रोवाइड कर रहे हैं। बहुत लेम लेम लेम, बहुत लेम रीजनिंग देते थे खुद को, और इस प्रकार से हम इतने अमीर आदमी बन जाएंगे।
बाद में आपको पता चलता है जिस प्रकार से कुत्ते का एरिया होता है, दूध वालों का एरिया होता है। अगर आप किसी और दूध वाले के एरिया में जाओगे, पता चला आपके ट्रक के ट्रक जो ट्रक जा रहा है उसका टायर पंचर कर दिया, ठीक है, जाने नहीं दे रहे जा रहे, पुलिस वाले दिक्कत कर रहे हैं और भाई ट्रक कहाँ लेके जा रहे हो, क्योंकि ऑलरेडी दूसरी पार्टी के साथ डील हो रखी है। ये रियल लाइफ चीज़ें हम सोचते ही नहीं है उस टाइम तो, राइट। और मैं और मतलब ऑनलाइन के ज़माने में जहाँ पे आप ग्रोथ एकदम सिग्निफिकेंटली ले सकते हो, वहाँ पे मैं गाय भैंसों के बीच में था, ठीक है। मतलब पता नहीं वो दो साल बाद जब दोबारा बच्चे देंगे तब तक मैं वेट करूँगा कि ओहो ये नंबर डबल होगा, तो <laughs> और उनमें से भी बादशाह आधी होंगी। तो सबसे पहले तो यार आपको ये बात करना है कि कौन से एग्जिस्टिंग कस्टमर की आप प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो। जैसे उस टाइम मैं सोचता था कि शायद मैं असली दूध पिलाऊँगा लोगों को, ठीक है, और वो नकली दूध पी रहे हैं या फिर एकदम असली दूध नहीं पी रहे, लेम। पर आपको अपना पोटेंशियल कस्टमर पता होना चाहिए कि ऐसा कौन सा पेन है एक पर्टिकुलर मार्केट का जो कि आप दूर कर रहे हो। Second, which new life do we make possible, sorry which new ways of life do we make possible. आपका प्रोडक्ट यार एक तरह से जीने का अंदाज भी बदल देता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अनअकैडमी, क्या मैं बोल सकता हूँ एक तरह का प्रोडक्ट या सर्विस ही है। अब इसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम अभी बात कर पा रहे हैं, या फिर चलो यूट्यूब ले लो, यूट्यूब पे भी हम बात कर सकते हैं इसी, इसी प्रकार से, बस मैं लिख नहीं पाता शायद, ठीक है, या फिर मेरे को दो तीन सॉफ्टवेयर यूज़ करने पड़ते तब मैं जाके लिख पाता ऑन द स्पॉट. तो ये एक तरह से सर्विस हो गई, हमारे जीने का तरीका बदल दिया ना। शायद आप रात को अभी सो रहे होते अगर ये सर्विस नहीं होती तो। तो आप पूछते हो which new ways of life do we make possible. Yup, अब जैसे एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। एप्पल प्रोडक्ट्स में एक फीचर होता है एयर ड्रॉप। तो अगर मेरे पास लैपटॉप है, अगर मेरे पास मोबाइल भी एप्पल का है, अगर मेरे पास सारे फीचर्स हों, तो मुझे कभी भी पेन ड्राइव की इस्तेमाल नहीं करनी पड़ेगी। मैं अपने लैपटॉप से अपने मोबाइल में बहुत फास्ट ट्रांसफ़र करा सकता हूँ। तो ये एक तरह से मेरे जीने का अंदाज नहीं बदल रहा? मैंने कहा हाँ बदल रहा है, right, great. Third, which new benefits, experiences, capabilities do we create. आपके प्रोडक्ट से कौन सी नई कैपेबिलिटी, फीचर वगैरह मिल रहे हैं। How are we better than alternatives. जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग दूध है उससे आपका दूध बेटर कैसे है? ये समझ में आई? कुछ बेसिक क्वेश्चन है ये चार चीज़ें आपको, आप सबने यार अपने अपने कुछ Startup आइडिया सोचे होंगे, उन चारों पे आप, उन सब पे आपको ये चारों चीज़ें पूछनी है। और एक बहुत बेसिक चीज़ बताऊं यार, अपार्ट फ्रॉम this slides, कोई भी आपके दिमाग में आइडिया आता है, पहले आप जो सौ पोटेंशियल कस्टमर है उनसे जाके वन टू वन इंटरेक्शन करो और पूछो कि उन्हें चाहिए भी क्या। और ये मैंने अपने यार लगभग फोर्थ ईयर के जस्ट बाद एक पर्टिकुलर आइडिया पे किया था, कुछ शायद मैं दोबारा रिपीट नहीं करूँगा। कुछ लड़की को लेके ख़राब इंसिडेंट हुआ था दिल्ली में, कुछ मिस हैपनिंग हुई थी जिसको लेके काफ़ी मूवमेंट चली थी, तो मुझे लगा था कराटे वराटे से रिलेटेड लड़कियों के लिए बनाने जाने चाहिए, ठीक है। मुझे लगा था सारे पेरेंट्स बहुत इंटरेस्टेड होंगे, जब सौ लोगों से पूछा तो पता चला लड़कियों को नहीं भेजना चाहते, मेजॉरिटी लोग नहीं भेजना चाहते। कोई बोलता है बॉडी बन जाएगी, कोई बोलता है हम भेजते नहीं, हमारे यहाँ लड़कियाँ नहीं जाती। और काफ़ी पोस्ट सोसाइटी में मैं गया था, पता चला मार्केट ही नहीं है। तो पहले आप पूछते हो, ठीक है। वैल्यू एडेड कस्टमर का सेगमेंटेशन करना बहुत ज़रूरी है। इसका मतलब क्या है? दो टाइप के लोग रहते हैं यार इंडिया के अंदर, एक है इंडिया अराइव्ड, एक है इंडिया राइजिंग। इंडिया अराइव्ड का मतलब समझ गए, जिनकी दो जनरेशन ऑलरेडी बहुत पढ़ी लिखी हैं, जिनके पापा दादा दोनों प्राइवेट सेक्टर में काम कर चुके हैं या पढ़े लिखे हैं, ठीक है, हायर एजुकेशन मिल रखी है, अर्बन एरियाज में रहते हैं, अपार्टमेंट वगैरह में रहते हैं, ऑफिस जॉब करते हैं, टेक सेवी है, मतलब लेटेस्ट टेक है इनके पास। और एक दूसरा इंडिया भी है जो कि मैं बोलूँगा मेजॉरिटी है।
वो है जिसकी फर्स्ट सेकंड जनरेशन ने पहली बार पढ़ाई देखी है, ठीक है। Lower end physical skill set ज़्यादा है, लिमिटेड टेक यूज़ है, छोटे मोटे टूटे मोटे मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, आईफोन नहीं यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट सेकंड जनरेशन में दैट इज इंडिया अराइजिंग। ये दो मार्केट एग्जिस्ट करते हैं इंडिया के अंदर, आपको पता होना चाहिए आपका प्रोडक्ट किसको हिट कर रहा है। यार काफ़ी केस स्टडी देखेंगे। आपको पता है एक ज़माना था जब नोकिया मोबाइल इंडस्ट्री में 51%, सॉरी 50% उसका था यार, अगर 100 मोबाइल हैं तो 50 उसके हैं। और ब्लैकबेरी के पता है कितने होते थे? 49%। बचा हुआ मार्केट शेयर सिर्फ 1% छोड़ा था। मार्केट कैप इतना स्ट्रांग था इनका। फिर आया आईफोन, और आईफोन को इन दोनों ने खिलौने की तरह समझा। इन्होंने सोचा अरे यार ये खिलौना है, टच स्क्रीन वाली चीज़ लोग लगाएंगे और कोई नहीं खरीदने वाला, ये एक बस एक गिमिक है, ठीक है। इनफैक्ट ब्लैकबेरी ने उस साल अपना रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे जो बजट है वो 50% रिड्यूस भी कर दिया था। उन्होंने कहा हमने जो चीज़ बना ली है यार ये अल्टीमेट चीज़ है। याद आ रहा है आपको ब्लैकबेरी कैसा होता था? बहुत सारे बटन होते थे उस पर cut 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 cut, और इनफैक्ट बीच में एक मेन बटन होता था जो कि टच के साथ काम करता था। तो उन्होंने लगा यार बटन को आप फील कर सकते हो, स्क्रीन भी ठीक है, ये बेस्ट है। उन्होंने आर एन डी कम कर दिया। आज के दिन रियलिटी ये दोनों मार्केट से हट चुके हैं। यस और नो, आपका टाइम के साथ बदलना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो आखिरी क्वेश्चन था, how are we better than alternative, her question का है ना बहुत एक इंपॉर्टेंस है। Which new benefits, experiences, capabilities do we create. क्या मैं बोल सकता हूँ आईफोन एक बड़ी स्क्रीन देता है? हाँ है ना, टच का फील देता है, वाइब देता है, न्यू टेक्नोलॉजी की वाइब देता है, फ्यूचर में रहने की वाइब देता है, होप देता है। यस, आगे चलते हैं। अब यार ये अलग-अलग सेगमेंटेशन के बेसिस पे थोड़ा बाइफर्केशन करने की कोशिश की गई है, थोड़ा समझना। गुड सेंस, यार ये कुछ पांच, ये है ना सारी फीलिंग्स हैं, good sense, self love, hedonism. Hedonism का मतलब क्या होता है? Pleasure seeking, personal reinvention, value added experience, private legacy, one manship, FOMO, fear of not missing out, attention, connection, vanity, social credit, public legacy. ये सारे क्या मैं बोल सकता हूँ एक तरह से इमोशंस हैं जो कि ह्यूमंस को डिराइव ड्राइव करते हैं। अब गुड सेंस हमें कौन-कौन सा प्रोडक्ट दे सकता है? क्या मैं बोल सकता हूँ एक टूथपेस्ट खरीद के मेरे को गुड सेंस आता है अपने बारे में? हाँ जी, मैं अपने ब्रश कर सकता हूँ टीथ को, राइट। अगर मैं अपनी प्राइवेट सिक्योरिटी करता हूं तो उससे गुड सेंस आता है। मैं अपनी इंश्योरेंस कराता हूं तो मेरे को अपने बारे में गुड सेंस आता है। यस, ग्रेट। मुझे बताओ सेल्फ लव क्या हो गया? अगर मैं योगा कर रहा हूं, yoga yoga will give me a feeling of self love. अगर मैं अपने करियर रिलेटेड खर्चा कर रहा हूं, कोचिंग में पैसा डाल रहा हूं, सेल्फ लव की वाइब आ रही है। पर्सनल इंटरेस्ट के लिए किसी चीज पर लगा रहा हूं, सेल्फ लव की वाइब आ रही है। मैं बस बस कुछ कुछ रिलेट करने की। हेडोनिज्म, प्लेजर वाले क्या होते हैं? फूड, अत्यंत खुशी मिलती है, drink, entertainment, fashion. Value added experience क्या होता है? ट्रैवल, कहीं घूमने जाते हो आपको लगता है जिंदगी को और प्यार से देख लिया। रेस्टोरेंट्स, जी समझ में आ रही है? ग्रेट। प्राइवेट लेगेसी, इस प्रकार से कुछ कुछ चीज़ें मैंने बनाई गई हैं, ऐसे आप बाकी चीज़ें भी आ, देख सकते हो। देखो यार इस सेमिनार को मैं चाहूँ तो बहुत जल्दी एंड कर सकता हूँ, पर मैं पता नहीं क्यों डेप्थ में जाना चाहता हूँ। एक छोटा सा चार्ट बनाता हूँ मैं। लगभग 1 करोड़ लोग हैं यूएस के अंदर जो कि मिलियनेयर्स हैं।
इनमें से जो 90% लोग हैं वो किसी तरह का Startup करते हैं या सोलोप्रनोर्स होते हैं, और जो सिर्फ 10% लोग हैं वो प्रोफेशनल्स होते हैं। प्रोफेशनल मतलब डॉक्टर, लॉयर, टीचर, इंजीनियर, वो सारे लोग। समझ में आ रहा है? मुझे यूँ लगता है जो हमारा स्कूल है वो हमें इस 10% के लिए प्रिपेयर करता है, चाहे स्कूल हो गया चाहे कॉलेज हो गया। यस और नो? और इनफैक्ट मेरे को लगता है वहाँ पे भी हम काफ़ी बार लैक कर जाते हैं क्योंकि कॉलेज में पढ़ाई होती नहीं और स्कूल में आप ट्यूशन ले रहे होते हो पर्सनल, तो मेरे समझ नहीं आता। तो ये 90% लोग जो हैं जो पैसा कमा रहे हैं, और क्या आपको ये भी पता है, शायद मैंने कल के सेमिनार में बताया था, जो ऊपर के 3% लोग हैं उनका आप पैसा मिलाओगे तो दैट इज ग्रेटर देन नीचे के 97% लोग, ये भी हमें पता है। और क्या ये भी पता है कि कोई भी अगर प्रोफेशन है, कोई भी प्रोफेशन है, अगर उसके अंदर 10 लोग हैं तो ऊपर के जो 2 लोग हैं वो ज़्यादा पैसा कमाते हैं एज कंपेयर टू नीचे के 8 लोग का कंबाइंड। तो ये तो एक इंडिविजुअल प्रोफेशन में हो गया, ये पूरी वर्ल्ड की बात कर दी मैंने यहाँ पे, और यहाँ पे मिलियनेयर्स की बात कर ली। तो Startup and Solopreneurship है ना यार, ये एक माइंडसेट होता है जिसके अंदर मैं डाइव करना चाहता हूँ। इसके लिए है ना आपका बहुत ज़्यादा एकेडमिक्स में अच्छा होना ज़रूरी नहीं है। अगर आप एकेडमिक्स में अच्छे हो उससे बस एक चीज़ पता चलती है कंपनी को, कंपनी या फिर आपके बारे में क्या कि आपको मेहनत करनी आती है, आपको कोई टास्क देंगे तो आप कंप्लीट कर दोगे। यस, किसी के एकेडमिक्स में नंबर कमज़ोर हैं तो उस व्यक्ति का मतलब ये नहीं है कि यार वो बंदा Startup में अच्छा नहीं हो सकता, बहुत बेहतरीन हो सकता है। इनफैक्ट हो सकता है उसका वहाँ पे दिमाग ज़्यादा चले क्योंकि बचपन से वो मार्केट में ज़्यादा रहा है, उसे पता है चीज़ें कैसे वर्कआउट करती हैं, कैसे बात करते हैं, उसे कम्युनिकेशन के बारे में ज़्यादा नॉलेज है एज कंपेयर टू अ घिसू बच्चा जो चश्मा लगा के सिर्फ पढ़ रहा था। कोई ऑफेंड तो नहीं हो रहा है यहाँ पे बैठा बैठा, मैंने भी लगा रखा है चश्मा, ठीक है। अब यार जब आप स्टार्ट करते हो, आज के दिन अगर हम देखें तो सोशल मीडिया है जिसकी माध्यम से आप शायद फ्री में अपना एडवर्टाइजमेंट कर सकते हो, यस और नो, या फिर बहुत कम कैपिटल में कर सकते हो। फेसबुक ऐड हो गया, इंस्टाग्राम ऐड हो गया, यूट्यूब एडवर्टाइजमेंट हो गया। बट मेरा मानना है कि फोर्स्ड एडवर्टाइजमेंट से कभी भी आप ब्रांड नहीं बना सकते। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? या तो यार आपके पास Startup का पैसा हो, समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ कि यार आपके पास 100 मिलियन डॉलर पड़े थे, किसी ने फंड कर दिए जाके, अब उन 100 मिलियन डॉलर से आपने भर भर के भाई फंडिंग का पैसा है, खुद का पैसा नहीं है, तो आप भाई प्रमोशन लगा रहे हो। पर यार आप में से मेजॉरिटी लोगों के पास 100 मिलियन डॉलर की फंडिंग नहीं है, ठीक है। वो एक स्टेज आती है, आप वहाँ पे भी उसके बारे में भी बात हम करेंगे किस डायरेक्शन में है वो। पर अगर आपके पास चवन्नी नहीं है तो मेरा मानना है कि आपको ऑर्गेनिक माध्यम इस्तेमाल करने चाहिए, ऑर्गेनिक रीच जिसे हम बोलते हैं। ऑर्गेनिक रीच क्या होती है? आप इंस्टाग्राम का यूज़ करते हो, आप यूट्यूब का यूज़ करते हो, आप डॉबी किस पे गुस्सा कर रहा है भाई, आप फेसबुक का यूज़ करते हो, ठीक है, और आप बाकी सोशल मीडिया एसेट्स का इस्तेमाल करते हो, चाहे लिंक्डइन हो गया, राइट, व्हाटएवर। अब इनका इस्तेमाल करके आप अपनी ब्रांड अवेयरनेस निकालते हो। ब्रांड अवेयरनेस, भैया ब्रांड तो मेरी कुछ है नहीं, कैसे ब्रांड अवेयरनेस बनते हैं? हाँ, कोरा भी आप बोल सकते हो। मान लो यार आप किसी भी एक पर्टिकुलर स्किल पकड़ लेते हैं, आप कुकिंग में अच्छा हो, कुकिंग ले लेते हैं क्योंकि सारे लोग उसको समझ पाते हैं, घर में सबका खाना बनता है। आप कुकिंग में अच्छा हो, आप दो तीन चीज़ कर सकते हो। पहला, आप लोगों को सिखा सकते हो, यस।
पर यार आपको एक चीज़ है ना, यहाँ पे आप दिमाग लगाना पड़ेगा। अब ये होता है किसका कितना कॉमन सेंस लगता है। क्या मैं बोल सकता हूँ ये एक ऐसी स्किल है जो कि सबको आती है, तो आपको बीट करना कोई बड़ा काम नहीं है। मतलब तुम जो पनीर बनाओगे और मेरी मम्मी जो पनीर बनाएगी, there is a good chance मेरी मम्मी अच्छी बनाए, उस शेफ से अच्छी मेरी मम्मी बनाएगी, राइट। और हो सकता है मेरी मम्मी से अच्छा तुम्हारी मम्मी बना दे। मतलब ये एक ऐसा है जो कि आप नहीं कर सकते, एक बहुत सिंपल स्किल है ये, ठीक है। तो फिर आप देखते हो यार ओके मैं और क्या कर सकता हूँ इसके अंदर, कुछ ऐसा यूनिक काम सोच सकता हूँ जो बाकी लोगों को करने में थोड़ी दिक्कत हो। तो वहां पे आता है यार मेरे को लगता है फूड व्लॉगिंग। फूड व्लॉगिंग क्या है, इसके लिए आपको थोड़ा मोटिवेशन ज़्यादा चाहिए। घर से बाहर निकलना पड़ेगा, कोई अच्छा रेस्टोरेंट ढूंढना पड़ेगा या ढाबा ढूंढना पड़ेगा, उसका वीडियो बनाना पड़ेगा, एडिट करोगे, अपलोड करोगे। और क्या मैं बोल सकता हूँ मेहनत भी कम है थोड़ी सी। शायद आपको खाना बनाना ना आता हो, खाना खाना आता हो तब भी आप ये कर सकते हो। ज़रूरत थोड़ा ना तुम सबको खाना बनाना आता है, पर खाना खाना तो सबको आता है। यस। और फूड व्लॉगिंग ऐसा है जिसपे व्यूज़ भी ज़्यादा आएंगे। क्यों? क्योंकि मुझे बताओ आप क्या इस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो कि शाही पनीर कैसे बनाएं, या फिर वो ढाबे वाला जो कि ऑमलेट बनाता है, कौन सा शाही पनीर ऑमलेट, उसमें ज़्यादा व्यूज़ आएंगे। मैंने कहा इस चीज़ में ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, मोर व्यूज़। तो होगा क्या, आप फूड व्लॉगिंग के माध्यम से अपनी एक फूड रिलेटेड ब्रांड बना सकते हो, ब्रांड इमेज। मान लो आपने 600 प्लस वीडियोस डाले फॉर एग्जांपल, आपने फेसबुक पे डाले, आपने इंस्टाग्राम पे डाले, क्योंकि ये वाले वीडियोस इंस्टाग्राम सोशल मीडिया पे ज़्यादा चलते हैं, एक एक मिनट के होते हैं, मोर व्यूअरशिप होती है वहाँ पे इनकी। क्या मैं बोल सकता हूँ आज से 3-4 साल बाद जब भी कोई व्यक्ति आपको देखेगा तो उसके दिमाग में पहले खाना आएगा, फूड, फूड, ये आदमी को फूड, ठीक है। अगर आप मुंबई बाइकर निखिल को देखते हो तो क्या दिमाग में चीज़ आती है? व्लॉग या बाइक्स, दो चीज़ आती है दिमाग में मेरे। यस। आप कैरी मिनाटी को देखते हो, क्या दिमाग में आता है? रोस्ट। आप बीबी की वाइन को देखते हो, क्या दिमाग में आता है? मतलब भाई अलग लेवल की कॉमेडी हो रही है वहाँ पे, ठीक है, जो लाइसेंस के बाद सुननी चाहिए। ग्रेट। आप फ्लाइंग बीस्ट को सुनते हो, आपको दिमाग में आता है व्लॉगिंग। क्या मैं बोल सकता हूँ इन्होंने अपनी ब्रांड बना ली? These individuals are brand. अब आप बोलोगे भैया ब्रांड के लिए इतना काम करना पड़ेगा, ये तो बहुत कम लोग होते हैं क्रिएटर्स। ब्रांड आप एक छोटे लेवल पे भी बनाते हो। एक ग्राफिक डिजाइनर जिसने वेबसाइट बना रखी है और अपनी एक अच्छी पोर्टफोलियो बिल्ड कर रखा है, उसने अपनी ब्रांड बना रखी है। कम लोग जानते हैं बट ब्रांड इज ब्रांड. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? आपको देखते ही आपके बारे में क्या सोचते हैं, दैट इज योर ब्रांड. आप कमरा छोड़ो, आपके दोस्त आपके बारे में क्या सोचते हैं, दैट इज योर ब्रांड. और अभी आपके दोस्त आपके बारे में कुछ अच्छा नहीं सोचते होंगे, राइट? पर आपके जिन लोगों के साथ आपने काम किया है वो क्या सोचते हैं? आपका क्लास एंड्स इन 5 मिनट्स, दिमाग ठीक है भाई साहब, 3 घंटे का सेमिनार है ये, 1 घंटे में ही बोल दिया, एक्सटेंड कर दिया मैंने 1 घंटा और, ठीक है। That's how you create your brand आज के ज़माने में, ठीक है। अगर तुम्हें फास्ट कंटेंट चाहिए तो स्लो कंटेंट मैं फिर धीरे-धीरे साथ में बताता जाऊंगा उन लोगों के लिए जिनमें थोड़ा हिम्मत ज़्यादा है आज देखने के लिए। तो ये एक तरीका हो गया, ठीक है। तो 3-4 साल बाद जब इसने ब्रांड बना ली, इसके पास क्या होंगे यार, ब्रांड आ सकते हैं। ब्रांड मतलब प्रॉपर होटल आ सकते हैं, भाई आप हमारा भी आके खा लो, खाना खा लो, क्योंकि आपका एक वीडियो पे 5 लाख लोग देखते हैं। उन 5 लाख में से कोई 500 कस्टमर भी मेरे पास आए, मेरा फायदा हो जाएगा। प्लीज मेरे यहाँ पे आ जाओ एक बार, आप खाओ तो पनीर सर हमारा, सर एक बार आओ, आपको गाड़ी लेने आएगी और आपको गाड़ी छोड़ के वापस जाएगी सर। तो वो चीज़, अ, वर्क करने लग जाती है वहाँ पे, ठीक है। सेमिनार चल रहा है मेरा, डॉबे के साथ लल्लो पहले।
मतलब मम्मी खींच रही है डॉबी को बाहर ले जाने के लिए, डॉबी ने पूरी जान लगा रखी है, नहीं जाऊंगा नहीं जाऊंगा, सर्दी है बाहर, बस यही यही चल रहा है, ठीक है। एक पॉइंट के बाद क्या मैं बोल सकता हूँ यार ये बंदा अपना रेस्टोरेंट खोल सकता है, अपनी फ्रेंचाइजी खोल सकता है, यस और नो? तो फिर आपके पास एक बार आप ऊपर हाइट पकड़ ली ना, हाइट पकड़ने के बाद पैसा कमाना मुश्किल नहीं होता, वहां तक की जर्नी मुश्किल होती है। चीज समझ में आई? That's it. अब मैं दोबारा बीच बीच में आगे चलता जाऊंगा। Where do brands come from? मैंने अभी आज के दिन बता दिया, आज के दिन brands come from social media because they are the fastest way to become a brand. Yes और नो? रिबॉक एडिडास को शायद हो सकता है 20 30 40 50 साल लगे होंगे, पर बीबी की वाइन को 5 साल लगे थे या 6 साल लगे हैं। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ? अमित भडाना को 5 साल लगे, कैरी मिनाटी को 5 साल लगे, ये सारे सबको 5-6 साल लगे हो, हो राइट। सो ये एक फास्टर माध्यम होता है आज के दिन। तभी मैं बोलता हूँ social media is a Brahmastra, internet it is a Brahmastra. Brand is derived from old nurse, वही जलना जो कि मैंने बताया था, टू बर्न। ब्रांड का मतलब होता है बर्न। पुराने जमाने में जानवरों के ऊपर अपना जला के थप्पा लगा देते थे, वहां से ब्रांड शब्द निकल के आया है। आगे चलते हैं, बोर नहीं करूंगा आपको। How did brands get here? Brand यार बनाई क्यों गई, मुझे ये बताओ, ब्रांड आया कहाँ से? गाय बकरियों से आया, वो चीज़ समझ में आई। पर यार आपके दिमाग में जब एडिडास होता है, शूज मतलब एडिडास, शूज मतलब नाइकी, शूज मतलब रिबॉक, यस और नो, शूज मतलब वुडलैंड, यप। तो ब्रांड एक तो इजी रिकॉल होता है उनका, रिलेट कर पाते हो आप उस ब्रांड का एक जूता लिया, दोबारा कमिट कर सकते हो आप उसके कि यार नेक्स्ट टाइम भी एडिडास ही लूंगा, नेक्स्ट टाइम भी नाइकी ही लूंगा। समझ में आ रहा हो क्या कह रहा हूं मैं? तो उन्नीस सौ अंदर, नाइनटीन हंड्रेड के अंदर brands were commodities with names. Commodities का मतलब समझते हो, सामान जिनका नाम हो गया। अब क्या हुआ, 1960 अंदर के अंदर मल्टीपल ब्रांड्स आ गए विद मल्टीपल ओनर्स। तो उन्हें यार क्या करना पड़ा, जब बहुत सारी, पहले शुरुआत में मान लो पूरे देश के अंदर 5 ब्रांड हैं, तो उनका क्या कंफ्यूज हो सकते हो उनके अंदर? नहीं हो सकते ना। पर विद 1960-70 बहुत सारी ब्रांड आने लग गई। तो हर ब्रांड को अपना आपकी मेमोरी के अंदर है ना थोड़ा सा स्पेस चाहिए होता है। क्या आपने सुना है आज के दिन टाइम सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव है? टाइम सबसे ज्यादा क्यों? इनफैक्ट स्क्रीन टाइम सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव है, क्योंकि पहले आप रोड के ऊपर बैनर देखते थे, यार फलाना कंपनी है ये ये चीज दे रही है। अब आप अपने यूट्यूब सोशल मीडिया के ऊपर देखते हो कि यार ओहो ये ऐड चल रहा है, ये ऐड चल रहा है, तो वो आपकी 30 सेकंड लेना चाहते हैं, 5 सेकंड लेना चाहते हैं, 10 सेकंड लेना चाहते हैं, यस और नो? और उन 10 सेकंड के अंदर ऐसा एक इंप्रेशन उन्हें आपके दिमाग के अंदर फीड करना है जो कि याद रहे, उसको बोलते हैं ब्रॉडकास्टिंग। दो चीजें होती हैं जनाब, वापस आपको बताऊंगा। पहला होता है स्टेज 1। स्टेज 1 के अंदर हम करते हैं ब्रॉडकास्टिंग। जो आप यूट्यूब के ऊपर 5 सेकंड देखते हो, 10 सेकंड ऐड देखते हो, कभी-कभी 1 मिनट ऐड देखते हो, वो सारा है ब्रॉडकास्टिंग का पार्ट, ठीक है। ब्रॉडकास्टिंग में आप एक सिंपल मैसेज शेयर करते हो लोगों के साथ, वो सारे के सारे सिंपल मैसेजेस है ना यार, आगे हैं इन डिटेल जब केस स्टडी कर रहे होंगे। अब इस ब्रॉडकास्टिंग से कुछ लोग होते हैं जो कि रीडायरेक्ट होते हैं, इनके साथ करी जाती है narrow, narrow casting, one to one बात किया जाएगा इनके साथ, एंगेजमेंट किया जाएगा, वन टू वन एंगेजमेंट किया जाएगा। चीज समझ में आई मैं क्या कह रहा हूँ? हाउ कॉल करते हैं भाई, तुमसे इन्फॉर्मेशन नहीं लेते। किसी भी वेबसाइट के अंदर जाते हो तो please enter your credentials, Google ID बताओ और अंदर नंबर डाल के लॉगिन कर जाओ। तो आपको ईमेल करते रहते हैं, कभी अपना ईमेल चेक करना, ठीक है। किसी भी वेबसाइट पे जाओगे जहाँ पे आपको फ्री सॉल्यूशन वगैरह मिलते हैं, वीडियो सॉल्यूशंस वेबसाइट पे, वो आपका नंबर वगैरह ले लेगा, पता चल रहा है आपको ट्यूशन के लिए पूछ रहे हैं, ट्यूशन चाहिए आपको, ठीक है। <laughs> कहीं से आपको बुक की पीडीएफ मिल रही है, वो आपके डेटा ले लेगा। तभी तो बोलते हैं data is the most powerful asset. Yes, तो इस प्रकार से कर लेते हैं।
हाँ, यहाँ पर हो रही है, तुम देख सकते हो। नैरो कास्टिंग हो रही है, तो एक बच्चे ने बहुत बढ़िया एग्जाम्पल दिया। आप अनअकैडमी पे जाओ, आप लॉग इन करते हो, आप अपने क्रेडेंशियल्स डालते हो, तो वो आपको नैरो कास्टिंग कर रहे हैं। नैरो कास्टिंग तो जरूरी है और ये एक तरह से सक्सेसफुल बिजनेस है, तो तुम इससे सीख भी सकते हो। एवरीवन is doing. अरे तुम ये बताओ, आज के दिन तो रेस्टोरेंट्स आर डूइंग। मैं अपने कैफे में जाता हूँ कॉफ़ी पीने, पहले पूछते हैं नाम क्या है, नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है। मैंने कहा खा लूँ पहले या बताओ, पहले यही बताना है। सर प्लीज़ नाम बता दीजिए, प्लीज़ बोल दिया आप तो लो यार बता ही देते हैं। उसके बाद आप देखोगे दिवाली, होली, न्यू ईयर पे इनके ईमेल आएंगे, बीस percent off, you are our very precious regular customer, please come. तो मान ले मैं न्यू ईयर पे सोच भी रहा हूँ कहाँ जाऊँ, ओहो इस कैफे का मैसेज आ गया, यहीं चल लेते हैं यार। समझ रहे हो कैसे पकड़ के रख रहे हैं वो। आप अपना बिलिंग कराओ, जूते की बिलिंग कराओ, कपड़े की बिलिंग कराओ, आपसे आपका पहले फोन नंबर और ईमेल मांगेंगे, यस और नो। तो ये होती है फिर नैरो कास्टिंग। ब्रॉडकास्टिंग है जहां पे उन्होंने मैसेज शेयर कर दिया, सस्ता नहीं सबसे अच्छा, ठीक है, जिस पे देश का हो भरोसा, राइट। तो वो ब्रॉडकास्टिंग हो गई। फिर एटीज़ के अंदर क्या हुआ, ब्रांड आइडिया का नाम दिमाग में आया, ठीक है। एग्जाम्पल रिन ने कहा whiteness that sets you apart, सफेदी सबसे अच्छी, मतलब Hindi में शायद कुछ ऐसा हुआ होगा, इसका मेरे को नंबर याद नहीं आ रहा। Whiteness that sets you apart. Nirma ने निकाला सस्ता नहीं सबसे अच्छा, ठीक है। तो इन्होंने अपनी टैगलाइन लगभग ये 1980 के अंदर निकालनी स्टार्ट करी, जिससे कि इनका ब्रांड रिकॉग्नाइज रहे, जुबान पर आ जाए। 1990 और 2010 के अंदर ये एक और इसे एक लेवल ऊपर चले गए। Higher platforms to appeal for customers brand ideal. जैसे टाटा टी ने कहा जाग, जागो रे, चाय कब पीते हो यार, दिन में पीते हो? अब जागना सुबह एक अच्छी पॉजिटिव चीज मानी जाती है, यस और नो? ग्रेट। तो वो बोल रहे हैं जागो रे, जागो रे, ठीक है। डव क्या कहता है? डव साबुन होती है, पता है ना सबके यार, शैम्पू वैम्पू बनाते हैं। Beauty in all shapes and sizes, देख रहे हो। अब ब्रॉडकास्टिंग में एक पॉजिटिव मैसेज भी है, ब्रॉडकास्टिंग में एक पॉजिटिव मैसेज भी है। तो ये नेक्स्ट लेवल था। अब आज 2020 में क्या चल रहा है? जेन्युइननेस एंड ऑथेंटिसिटी मैटर करती है। यस, आज का दिन वो टाइम, टाइम है जब आप रिव्यू कर सकते हो किसी चीज़ को। अमेजॉन पे आपने ऑर्डर किया, मजा नहीं आया, 2 star rating, I am giving 2 star rating क्योंकि मेरा दिल बड़ा है, नहीं तो मेरा 1 दे दूं। देखें ऐसे <laughs> एक तो ऐसा था, I am giving 2 star rating because there is no option of 1.5, मेरे को हंसी आ जाती है वो वाला पढ़ के, <laughs> वाह बंदा बहुत एक्यूरेट है <laughs> जिंदगी में, ठीक है। आज के दिन जेन्युइननेस मैटर करती है, ऑथेंटिसिटी मैटर करती है, तभी आपका किसी ब्रांड का कस्टमर उसके साथ रुकता है। चीज़ समझ में आ रही है? क्यों? क्योंकि एक तो यार ऑप्शंस बहुत सारे हैं, समझ रहे हो। आप कपड़े खरीदने जाते हो मॉल के अंदर या किसी सरोजनी नगर के अंदर, देख रहे हो सब शर्ट बेच रहे हैं, तो कुछ चीज़ें तो आपकी औरों से बेहतर होनी चाहिए ना। और शर्ट में क्या बेहतर करोगे? प्राइस के साथ आप खेल सकते हो, पर क्या मैं बोल सकता हूँ काफ़ी बार प्राइस आपको महंगी चाहिए, क्योंकि यार आप देखते हो यार 200 रुपये की शर्ट शायद फट जाएगी, कलर उतर जाएगा, ब्रांड भी चाहिए। काफ़ी बार हम सोचते हैं ना यार ब्रांड का कपड़ा आज 2000 नानी जी ने दिए हैं, मैं तो शॉपिंग करके आऊँगा, अच्छे कपड़े लेके आऊँगा। अब आपके पास दोबारा ऑप्शंस हैं कि यार मैं कहाँ से लूँ, 5-10 ब्रांड हैं, ठीक है, मेरे तो नाम भी याद नहीं आ रहे, ठीक है, ज़ारा, ओहो भाई साहब, कौन है ये? तुम पढ़ क्यों रहे हो बेटा, engineering क्यों कर रहे हो? <laughs> इंजीनियर नहीं कमा पाते ज़ारा वाली चीज़ें, तुम्हारे पास पहले से तो सही है, गलत डायरेक्शन में मत जाओ। कस्टमर्स वांट टू नो, ठीक है, कस्टमर दो तीन चीज़ें जानना चाहते हैं। Why are you here, what do you do, how do you do it. नहीं समझ में आया, कुछ केस स्टडीज के साथ बात करेंगे। ये होता है यार ब्रांड ऑक्टागन। ब्रांड ऑक्टागन मतलब ऑक्टागन बना लो एक, ठीक है, मैं बना दूं, इसको हम बोलते हैं ब्रांड ऑक्टागन। पहली चीज़ होती है परफॉर्मेंस। जब भी आप किसी कस्टमर के पास जाओगे, कभी देखें सेल्समैन आपको सात आठ चीज़ें बोलेंगे हमेशा, किसी भी प्रोडक्ट की बताएंगे, सर गाड़ी है ना, इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, इंजन तो एक नंबर कातिल है, ठीक है, और जो प्रोडक्ट इंटरफेस है, गाड़ी के अंदर बैठोगे, जो म्यूजिक सिस्टम है सर इसका, गाड़ी बात करेगी, आप बोलोगे ये आपसे बात करेगी, पूछेगी आपसे कहाँ जाना है आपको, ठीक है, जैसे रोड बी एम डब्ल्यूज़ वगैरह में आज के दिन होता है, ठीक है, प्रोडक्ट इंटरफेस बहुत है, स्टीयरिंग व्हील सर एडजस्टेबल है, ऊपर नीचे हो जाएगा, चेयर आपकी आगे पीछे हो जाएंगी, पीछे एडजस्ट, सर बैक सीट जो है वो भी आगे पीछे हो जाती है सर। तो उसने प्रोडक्ट इंटरफेस बता दिया कि देखो यार कितना अच्छा है। फिर उसने प्राइसिंग, सर अपनी, अपनी कैटेगरी में बेस्ट रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट देता है ये, साथ में आप हमारे डीलर से लोगे आपको इतना चालीस हज़ार और ऑफ देंगे और साथ में किट देंगे, समझ में आ रहे हो, प्र-, प्राइसिंग उसने बेच दी। सर्विस सर आपको पता ही है सर, अपने देश की कंपनी है, कभी ले आना, कोई दिक्कत नहीं है, हम एकदम से कर देंगे, ठीक है। और सर गाड़ी आपकी इतनी बड़ी है पर प्राइसिंग आपकी शुरुआत की दो साल की सॉरी सर्विसिंग है वो फ्री है, कंपनी उठाएगी। देखते हो वो सारी चीज़ें बोलता है वो। इम्पैक्ट ऑन प्लानट, सर जो आपका रिसेंटली आपका कार्बन रिलेटेड कौन से बी सिक्स इंजन क्या है, मैं नाम भूल गया, न्यूज़पेपर में मैंने पढ़ा था, वो इंजन है सर, इसके अंदर बिल्कुल कार्बन नहीं जाता। और माइलेज की बात करें सर, ओ हो हो हो, हाँ बी एस सिक्स आपने लिख दिया सर, माइलेज एस यू वी है पर अठारह का देती है, ठीक है। कल्चर, कल्चर यार ये होता है आपके ऑफिस वर्क प्लेस का, बेसिकली जो उस कंपनी में काम कर रहे हैं, अगर उनका कल्चर अच्छा होगा, उनका मूड अच्छा होगा, तभी तो अच्छे से सेल्स करेंगे ना वो। तो ये एक तरह से कस्टमर साइड नहीं होता, ये बैक एंड साइड होता है कि वहाँ जो लोग काम कर रहे हैं वो अच्छे sales. Story telling, story telling में तो आपको पता ही है सेल्समैन को आप बीट नहीं कर सकते, ठीक है। मेरे पास एक किताब भी है यार, मैं सेल्समैन के ऊपर लेके आया था, अब मैं यहाँ पे स्टोरी टेलिंग आई गई, ये, ये नई किताब है मैं लेके आया हूँ। All marketers are not liar, they, they are good, they क्या लिखा है ये मेरे को उल्टा दिख नहीं रहा। ऑल मार्केटर्स टेल स्टोरीज, ठीक है, पढ़ी नहीं है मैंने अभी इस किताब को, पढ़ेंगे, नया स्टॉक लाया हूँ मैं तो इसको नेक्स्ट सेमिनार में देखता हूँ, आपको कुछ अच्छा मिलेगा तो जरूर कवर करके दिखाएंगे, ठीक है। तो फिर लास्ट होता है कस्टमर एक्सपीरियंस कि मान लो गाड़ी ले ली, दूसरे दिन खराब होके आ गई, तो आप उसको फ्री सर्विस दे रहे हो या नहीं दे रहे। ये आठ चीज़ें मैटर करती हैं किसी भी प्रोडक्ट में। क्या चीज़ समझ में आ गई? आज के दिन आप आठ में से एक भी मिस आउट कर दो, आप सस्टेन नहीं कर पाओगे। यस चीज़, where are brands going, brand जा कहाँ रही हैं आज के दिन, वेयर आर ब्रांड्स गोइंग। दो टाइप के डीएनए होते हैं यार, ब्रांड डीएनए जिसे बोलते हैं, एक होता है विजिबल डीएनए, एक होता है इनविजिबल डीएनए। विजिबल जो आंखों से दिख जाए, क्या प्रोडक्ट आंखों से दिखता है? हाँ। क्या उसकी पैकेजिंग आंखों से दिखती है? काफी बार कोई प्रोडक्ट बहुत अच्छे पैकेज में आता है ना, तो लगता है यार पैसे वसूल हो गए, महंगा है पर अच्छा पैक करके दिया है इन्होंने, हाँ या ना। फिर प्राइसिंग, प्राइसिंग आपको दिखती है आंखों से, प्रेजेंस उसकी दिखती है, कैसा दिख रहा है वो, पर्सनैलिटी दिखती है आपको प्रोडक्ट की, ब्रांड आइडेंटिटी दिखती है, कंटेंट दिखता है, मीडिया दिखता है। कभी किसी ने सोचा यार गुच्ची की शर्ट लाखों में क्यों आती है?
क्या कपड़ा इतना महँगा होता है? नहीं, ब्रांडिंग उतनी महँगी होती है, जो कि हम धीरे-धीरे पढ़ रहे होंगे, ब्रांडिंग कैसे आप बना सकते हैं। इनविजिबल डीएनए की बात कर लेते हैं। क्या आपको कंपनी का हिस्ट्री दिखता है? नहीं पता चलता। विजन पता होता है? नहीं पता होता। मुझे ये भी बता दो कि मर्सिडीज का ये साइन क्यों होता है? मर्सिडीज का ये साइन इसलिए होता है क्योंकि उन्होंने एक ज़माने में सोचा था लैंड, वाटर, एयर तीनों जगह पे हमें करना है, ठीक है? मतलब मतलब हर एक की अपनी एक हिस्ट्री रही है। मिशन क्या है? Purpose, values, people, culture, competencies, ये है आपका invisible DNA. But both DNA are equally important और मैं हर एक को खोल खोल के बैठ के पढ़ाने वाला हूँ। इनविजिबल जो डीएनए होता है makes the brand sharply defined and visible DNA adds value to invisible DNA when successful is creating engagement. आप एक तरह से यूँ मान लो ये है बिल्डिंग की नींव जो कि जमीन के नीचे है, दिख नहीं रही, पर इसी के ऊपर बिल्डिंग खड़ी होती है, और विजिबल डीएनए है ऊपर की बिल्डिंग, पर नींव आपकी स्ट्रांग होनी जरूरी है। अब हर एक को इंडिविजुअली पढ़ना स्टार्ट करें। सबसे पहले will be covering invisible DNA. History, KFC का एग्जांपल लेते हैं यार। केएफसी जो है, ठीक है, they discontinued using Colonel Sanders pictures in 1945, 1975 में वो आदमी देखते हो बूढ़ा सा जो केएफसी की शॉप, केएफसी के लोगों में होता है। मैं सोया नहीं हूँ यार, तो मेरे शब्द बहुत ज़्यादा फंबल हो रहे हैं, है ना, देख रहे हो तुम, आज बहुत फंबल कर रहा हूँ मैं। दो हज़ार नाइनटीन सेवेंटी फाइव में उन्होंने यार डिसकंटिन्यू कर दिया था। 2015 में उनकी सेल्स डाउन गई थी, तो उन्होंने क्या करा, डब्ल्यू एन के आपकी ये कंपनी थी डब्ल्यू प्लस के, इनको हायर किया कि यार हमारी सेल्स नीचे जा रही है, प्लीज़ यार हमारी हेल्प करो। तो उन्होंने यार इनकी हिस्ट्री देखी and they brought back Colonel Sanders, और उससे क्या हुआ, इनकी सेल्स ऊपर चली गई। तो देख रहे हो हिस्ट्री का यहाँ पे एक तरह से कितना इंपॉर्टेंट रोल हुआ कि शुरुआत में एक कर्नल था, उसने यार ये रेसिपी बनाई थी, और तुम्हें याद हो इसकी बहुत हैवी ब्रांडिंग हुई थी यार इसने इसकी रेसिपी किसी को नहीं बताई थी और ये जो रेसिपी है ये यूनिक है। मेरे को केएफसी के बारे में वहीं से पता चला, शायद डिस्कवरी चैनल था या नेशनल ज्योग्राफी पे था, एक शो आता था कि जो केएफसी है उस जैसा आप सेम चिकन घर पे बना सकते हो क्या, ऐसा कुछ था, पता नहीं, याद नहीं आ रहा मुझे। और मेरे को वहाँ से पता चला, मैं सोचा यार वो पता नहीं क्या रेसिपी होगी, क्या मसाले डालता होगा यार जो इतनी नाम हो रही है। देख रहे हो ब्रांडिंग किस लेवल पे होती है, एक 10वीं क्लास का बच्चा तो सोचने लग गया बैठ के। वहीं से मुझे केएफसी के बारे में पता चला था, ठीक है। Learn from your past, excel in the present and invent for the future. अपने इतिहास से सीखें, री इन्वेंट करें और आगे बढ़ें। दूसरा होता है विजन। आपको माइक्रोसॉफ्ट का विजन यार, आप शायद, अच्छा मुझे बताओ माइक्रोसॉफ्ट के सॉफ्टवेयर फ्री में मिल जाते हैं ना तो काफ़ी लोगों को, ऑल्दो मुझे पता है आप बहुत अच्छे लोग हो, शायद पैसे लेके ही देते होगे, पर जो लोग माइक्रोसॉफ्ट में काम करते हैं वो बताते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट का जो सॉफ्टवेयर है वो असली बिजनेस इनका बिजनेस टू बिजनेस होता है, बिजनेस टू कस्टमर नहीं होता। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? ये बाकी जो बिजनेसेस हैं उन्हें अपने सॉफ्टवेयर बेचते हैं और वहाँ से पैसा लेते हैं। मान लिया ऑलरेडी एक कंपनी है, मान लिया अपनी कक्षा है फॉर एग्जाम्पल, और हमें माइक्रोसॉफ्ट के सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने हैं, तो हम इनसे भाई ठेका ले रहे हैं, हम अपना ओरिजिनल कर रहे हैं, और हम तो बहुत छोटे हैं, असली में तो और बहुत बड़ी बड़ी ब्रांड्स हैं, वो टोटल इनके साथ टाई अप्स लेती हैं। चीज़ समझ में आ रही है? To help people and business throughout the world to realise their full potential, ये माइक्रोसॉफ्ट की विजन है। आपका भी एक विजन होना चाहिए। थर्ड, मिशन। जैसे अनअकैडमी का मिशन कर सकते हैं, to provide a free world class education for everyone everywhere, इस प्रकार का कुछ रखा था। यप, ठीक है। तो इन्होंने यार दो चार चीज़ें करी, जैसे कि भैया फ्री कैसे हुआ, नहीं जान मार लो मेरी, ठीक है।
ये यार <laughs> यहाँ पे है ना थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है मेरे से, मिस्टेक इन द सेंस, और ये मेरे से नहीं हुआ है। यहाँ पे पहले किसी और का नाम लिखा हुआ था, फिर I was not sure I could use the same name on on some other platform, तो मैंने लास्ट मोमेंट पे इसको अनअकैडमी कर दिया और मैंने अपना सा कुछ कोट बनाया। ये लास्ट में स्लाइड में मैंने चेंज किए हैं, राइट, यस। पर आई गेस इनका भी कुछ ऐसा है, इनका शुरुआत में था free education anywhere, get free education anywhere, इस तरह से इनका लोगो शायद कुछ और है, ठीक है। वो लेट्स क्रैक इट, यस, वो तो पता ही है। तो यहाँ पे आपका मिशन पता चल गया, free world class everyone everywhere presence, ठीक है। अबे किसका नाम ले रहे हो यार, अपनी कक्षा भूल जाते हो, मतलब मैं औरों की क्यों लूँ, मैं खुद का भी तो है यार, हद हो गया, मैं बात नहीं कर रहा तुमसे, अब मैं नहीं कर रहा क्या काम। हाँ। तो कुछ ऐसा था कि एनिमेटेड कंटेंट फ्री प्रोवाइड करो जब तक कर सकते हो, तो मैं सोचा यार क्या नाम इस्तेमाल करें, तो ठीक है। Purpose, reason for brand to exist beyond making money, ठीक है, कि आपको पैसा कमाना है पर उसके अलावा आपका क्या पर्पस है। अकॉर्डिंग टू अ स्टडी, जो टॉप 50 ब्रांड हैं यार with highest loyalty in common, उनकी एक ब्रांड आइडियल होता है। ब्रांड आइडियल का मतलब समझ रहे हो, जैसे डव जो थी उसने क्या कहा था, beauty in all shape and sizes. तो क्या मैं बोल सकता हूँ एक तरह से वो साबुन तो बेच ही रहा है, साथ में एक आइडिया भी बेच रहा है कि ब्यूटी जो होती है वो हर शेप एंड साइजेस में होती है। यस, तो ये आइडिया आपको साथ में सेल करना होगा। आप काफ़ी सारी ब्रांड्स देखोगे जो कि चैरिटी पे, या फिर मैं एग्जांपल ही हम लेते हैं डव का, जैसे मैंने ले लिया, ठीक है। और कुछ कोटेशंस याद आ रहे हैं आपको, और कोई सी ब्रांड? मेरे को ब्रांड्स याद आ रही हैं। टाटा, टाटा का क्या है मैं नाम भूल गया, बट तुम्हें फाइव आ रही है। वो अपने पर्पज़ में एक स्ट्रॉन्ग मैसेज देते हैं जिससे कि आप और एक लॉयल ऑडियंस बना पाते हो। यप, आगे चलते हैं। Values, values shape organisations brand. जैसे रेमंड है, उसकी एक टैगलाइन है, we care for excellence in everything we do, ठीक है। तो रेमंड है उसका यार ये है कि यार मैं चश्मा महँगा तो दूँगा पर बहुत बढ़िया बना के दूँगा। तो we care for excellence in everything we do, ये वैल्यूज हो गई। जुबान केसरी। A company's best assets ride up in the elevator every morning and ride down every night. इसका मतलब समझ रहे हो? आम आदमी। एक कंपनी की सबसे बड़ी एसेट होती है आम आदमी, द पीपल, ठीक है। कि जब आप किसी भी फ्लाइट में जाओ तो flight experiences where the flight attendant remember the name and the drink never flight another airline. आप ऐसी सर्विस प्रोवाइड करो कि अगर आपकी फ्लाइट में वो व्यक्ति जाता है तो हमेशा आप ही की फ्लाइट में जाए, आपका जूता पहनता है तो आप ही का जूता पहने, आपकी चाय पीता है तो आप ही की चाय पिए, समझ रहे हो? आपका न्यूज़पेपर पढ़ता है तो आप ही का न्यूज़पेपर पढ़े, आपका डेटा खरीदता है तो आप ही का डेटा खरीदे, आपका वाईफाई कनेक्शन तो आप ही का वाईफाई कनेक्शन। वो बात वो कर रहा है यहाँ पे, ठीक समझ में आगे चलते हैं। कल्चर ओपन होना चाहिए, डेमोक्रेटिक एंड सपोर्टिव।
Competencies are very important. Swiggy Zomato सब जानते हो यार, ठीक है। स्विगी ने क्या किया, खाने के साथ साथ बाकी चीज़ें डिलीवर करनी स्टार्ट कर दी, जैसे कि पार्सल एंड करियर। तो एक तरह से उसने अपनी कॉम्पिटेंसी एक्सटेंड कर दी, तो आप बाकियों से और अलग कैसे हो, वो चीज़ मैटर करनी स्टार्ट कर जाती है। जैसे मुझे अभी भी याद है, ऑल्दो मैंने वो स्विगी से नहीं कराया था, मेरे को कहीं पे एक हुडी बेचनी देनी थी किसी को, ठीक है, कि यार ये हुडी पहन के बताओ आपको कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है नहीं लग रही। तो मैंने किसी को ऑनलाइन सर्विस थी, बाइक पे बंदा आया, बाइक पे लेके चला गया। देख रहे हो कैसे एक प्रोडक्ट सर्विस मेरी लाइफस्टाइल बदल रहा है, वरना हो सकता है मुझे खुद जाना पड़ता है या घर में किसी को भेजना पड़ता है, ठीक है। विजिबल डीएनए की बात कर लेते हैं। सबसे पहले होता है प्रोडक्ट। क्या मैं बोल सकता हूँ प्रोडक्ट इज बाप? यस, प्रोडक्ट में आज के दिन दम नहीं, आप लोगे ही नहीं। It is the primary stand of brand DNA. मेरे को बताओ, great products can succeed without great brands. काफी बार होता है ना, अगर प्रोडक्ट अच्छा है तो ब्रांड भी मैटर नहीं करती। अबे हाँ ना, अमेजॉन पे जाके देख लो, काफी चीजें इतनी ज्यादा बिक रही हैं पर उनकी कोई ब्रांड नहीं है। क्यों? क्योंकि रिव्यूज अच्छे हैं। बट अगर उल्टा हुआ तो क्या चलेगा? But converse is rarely true. आप कितनी अच्छी ब्रांड हो, आप प्रोडक्ट खराब निकालोगे, एक दिन में लोग आपको जमीन पे लाके गए, अरे क्या गंदा लैपटॉप बनाया है, अरे क्या गंदा मोबाइल बनाया, ज्यादा एक्सपेक्ट किया था हमने तुमसे। यस और नो? तो product is more important than brand. यहाँ पे वोडाफोन है यार, जैसे वोडाफोन एक काफी बड़ी ब्रांड था, once the leading telecommunication company lost its way after merge with Idea. ठीक है, तो आपकी ब्रांड मैटर करती है पर प्रोडक्ट उससे ज्यादा मैटर करता है। चीज क्लियर है? आगे चलते हैं। पैकेजिंग, हल्दीराम देखा है आपने? हल्दीराम यार एक छोटी सी शॉप से स्टार्ट हुआ था बीकानेर के अंदर, आज एक तीन बिलियन डॉलर की कंपनी है। क्यों? क्योंकि जनाब उसने वो मिठाइयाँ, वो स्नैक्स पैक करके सेम लेवल का टेस्ट मेंटेन करते हुए आपके घर तक पहुंचाई चीजें। दिवाली पे आप हल्दीराम का रसगुल्ला देते हो लोगों को, गुलाब जामुन देते हो, काजू की कतलियां देते हो, राइट? यही तो जाती हैं सबसे ज्यादा। यस, कहीं पे भी आप किसी शहर में जाते हो, हल्दीराम या बीकानेर वाला आप कोई भी देखते हो, अरे यार चलो इनकी है ना सही होगी, क्योंकि यूनिवर्सल टेस्ट है, किसी भी दुकान में जाओ लगभग सेम सा टेस्ट मिलता है आपको। यस और नो? इन्होंने भी अपनी, हाँ, तो वहाँ पे आपका ट्रस्ट बन जाता है। सिमिलरली ये केविन केयर्स चिक शैम्पू आता था, आप देखते हो एक रुपए के पैकेट में जो शैम्पू आता है वो सबसे पहले ये लेके आए थे। तो इनकी राइज में उस न्यू आइडिया का पैकेजिंग का था कि यार एक रुपए में आपको शैम्पू मिल गया, आपको कहीं पर ट्रैवल करना है, एक रुपए का शैम्पू जगह भी नहीं लेगा, साथ में लेके जा सकते हो। आप अपने कॉलेज जा रहे हो, आपके पास इतने पैसे नहीं है, हॉस्टल में हो कि यार मैं पूरे दो सौ तीन सौ रुपये लगाऊं, आपने दो रुपये लगाए, एक रुपया लगाया, आपका एक दिन का काम हो गया, काम खत्म। समझ में आ रहा है? Pricing is very important. Diff Gucci, difference between price a customer is happy to pay. मुझे बताओ एक शर्ट के कितने पैसे दे सकते हो तुम? पाँच सौ, सात सौ, इस इतना, इससे ज्यादा मैं खुश नहीं होऊंगा, मैं खुश तो पाँच सौ, सात सौ तक हूं मैं, ठीक है। And the total cost of cost at any point of purchase equal to value added by brand. ठीक है, समझ पा रहे हो? नहीं समझ पा रहे? मान ले एक लाख की प्राइस लगा रखी है मैंने, पर मैं जिस प्राइस में खुश था वो थी हज़ार, तो क्या मैं बोल सकता हूँ नाइन्टी नाइन थाउजेंड की ब्रांडिंग के पैसे देके आया हूँ मैं? गुची वही तो कर रहा है, यस और no? So that is equal to value added by branding. तो ब्रांडिंग भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिर आप एक अच्छा प्राइस टैग लगा सकते हो। यस और नो? अगर ब्रांड नहीं है तो क्या आप महंगा कपड़ा लोगे किसी का भी? मतलब ही नहीं है, तुम हज़ार रुपए से ऊपर की शर्ट ले लो, मतलब ही नहीं है। पर उसी के ऊपर आप ब्रांड लगा दो, ओहो अब तो तीन हज़ार भी दे सकते हैं, सोच सकते हैं। यस।
हाँ जी, तो ब्रांडिंग क्यों इंपॉर्टेंट है समझ में आ गया। प्रोडक्ट अच्छा नहीं है तो चलेगा ही नहीं, ब्रांडिंग अगर स्ट्रांग है तो अच्छे पैसे पे बेच सकते हो, दैट्स इट। आगे चलते हैं। प्रेजेंस, अवेलेबिलिटी होनी चाहिए यार। पता चला ब्रांडिंग तो इतनी अच्छी कर दी पूरी दुनिया में, पर मैं शोरूम में जा रहा हूँ तो अवेलेबल ही नहीं है वो बंदा, या वो प्रोडक्ट ही अवेलेबल नहीं है। यस और नो। और मुझे यार एक चीज़ काफ़ी लगती है, चाहे वो कोरोना उसका रीज़न है या और कोई, अगर हम एप्पल को देखेंगे, अगर आप आज के दिन एप्पल प्रोडक्ट लेने जाओगे आपको शोरूम में सामान नहीं मिलेगा, ना आपको लैपटॉप मिलेगा, मोबाइल भी आपको जो साइज शेप आईपैड कुछ नहीं मिलेगा। आपको आज के दिन ऑनलाइन ऑर्डर करना होता है और उसके 15 दिन बाद मिलता है। येस और नो। और ये मुझे किसी ने इनसाइट्स दिए कि बाकी एक आध और कंपनी है जो कि कंपटीशन में है, लैपटॉप्स बनाती हैं, वो अपने स्टोर्स पे अब कम खर्चा कर रही हैं, स्टोर्स पे बेच नहीं रहे वो जो आपके ऑफलाइन स्टोर्स होते हैं। क्यों? ऑनलाइन बेचना चाह रहे हैं। स्टोर्स बस वो इतना रखना चाह रहे हैं कि लोग आएँ, यूज़ करके चले जाएं, लैपटॉप कैसा है, उनके अंदर का वहम निकल जाए। और इसके पीछे मेरे को लग रहा है मल्टीपल रीजंस हैं। पहला, यूट्यूब के अंदर आज के लोग दिन लोगों ने पहले से रिव्यू डाल रखे हैं, कौन सा लैपटॉप क्या है, कंपैरिजन, स्टैट्स वगैरह सब कुछ होता है। येस, तो पहले से बंदा अवेयर है। सेकंड, अगर उसको फिर भी हैंड ऑन यूज़ करना है तो वो शोरूम आ सकता है, पर शोरूम में फिर भी वो स्टॉक नहीं रख रहे। स्टॉक क्यों नहीं रख रहे मेरे अभी भी नहीं समझ में आ रहा। मेरे को तो यूं भी लग रहा है एप्पल ने अपनी नई एम वन चिप्स निकाली है। आई एम नॉट श्योर यार, मैं टेक का बंदा नहीं हूँ, ठीक है, मुझे ज़्यादा इंसाइट नहीं है, मेरी बस ये पॉइंट ऑफ व्यू है। वो एम वन चिप अभी निकली है, अभी धीरे धीरे टाइम में शायद एम फाइव आने वाला है या एम वन एक्स जो नया फेज आएगा। और एम वन इतना ज़्यादा स्ट्रांग है कि और कोई लैपटॉप कम्पीट ही नहीं कर सकता इस लेवल का। जिस लैपटॉप पे अभी मैं आपकी क्लास ले रहा हूँ ये लगभग 2.7 लाख का है, एप्पल का ये मैकबुक प्रो है, मैंने यूएसए से मंगाया था इसको, ठीक है, 16 इंचेस है ये। इसका मैंने टेस्टिंग किया था, ठीक है, इसका मैंने टेस्टिंग किया था एक मैकबुक एयर के साथ, न्यू मैकबुक एयर जो कि एम वन चिप का आता है, जिसकी प्राइसिंग आज के दिन शायद 86,000 है। आप मानोगे नहीं, इसने फास्ट वीडियो रेंडर किया और मेरे रोने निकल गए। इसके अंदर है आई नाइन प्रोसेसर समथिंग। अब ये अलग बात है मेरा लैपटॉप एक साल पुराना भी हो गया, तो हो सकता है थोड़ा वियर एंड टीयर भी हो गया हो, प्रोसेसर थोड़ा सा स्लो हो गया होगा, पर मैं बिल्कुल नहीं फेंक रहा। इस जिस व्यक्ति ने यहाँ पे हमारे ऑफिस में 2-3 व्यक्ति ले चुके हैं, ये जी सॉक निकाल रखा था इसने। मेरे वीडियो ने लगभग लिया था 4 मिनट रेंडर करने के लिए, उसने 2 मिनट में रेंडर कर दिया था और उसने सेकंड टाइम रेंडर पे लगा दिया था और मेरे हिसाब से लगभग दूसरी टाइम रेंडर कर दिया था उसने। अब आप यूट्यूब पे जाके देखोगे तो ये लगभग लगभग बराबर परफॉर्म करते हैं शायद, मतलब अगर इसने 4 में किया तो ये भी 4 में कर रहा है, पर जब मैंने टेस्ट किया था दो मतलब सेकंड, मैंने कहा यार कितना लेवल का प्राइसिंग इंप्रूव कर दिया इन्होंने, सॉरी कितनी परफॉर्मेंस इंप्रूव कर दी। और अब इसका एम वन का एक और नेक्स्ट एक्स या एम फाइव आ रहा है, मेरे को ज़्यादा नॉलेज नहीं है। मुझे तो यूँ लगता है एक पॉइंट के बाद शायद ये मार्केट डोमिनेट कर दें, डेफिनेटली कर देंगे। एक क्रिएटर है वो तो इसी को लेगा, मैं अगर एक क्रिएटर हूँ मैं तो इसी को लूंगा। मैंने इनफैक्ट 7 कस्टम पीसी बनाए थे अभी रिसेंटली, और उसके अगले दिन मुझे पता चला मैक मिनी आ गया है।
और मैक मिनी बहुत ज़्यादा फास्ट है और इतनी सी जगह लेता है, इतनी सी जगह लेता है जितनी किताब नहीं ले रही उससे छोटी जगह लेता है। और मेरे कस्टम पीसी टेबल के टेबल लेके बैठे हैं, ठीक है, और दोनों की प्राइसिंग लगभग लगभग सेम है। इनफैक्ट मैक मिनी दो तीन हज़ार सस्ता पड़ रहा था और मैं सोचा पैसे बर्बाद। मैं अगले दिन कस्टम पीसी वाले को कॉल कर रहा हूँ, यार तुम सेकंड हैंड में ले लेते हो, नया ही है, तुम ही लगा के गए थे, बताओ। बोला नहीं, तीस परसेंट का एकदम से डाउनग्रेड आ जाएगा पर्ची काटने का ही। मैंने कहा वाह, क्योंकि मैक मिनी में क्या होता है यार, एयर ड्रॉप का फीचर होता है, तो जब आप बहुत ज़्यादा एडिटिंग और एनिमेशन वगैरह कर रहे होते हो तो हम हमें पेन ड्राइव वगैरह बार बार ना निकालनी पड़े। तो मुझे लगता है इनके पास इतना कल को बल्क ऑर्डर आएगा कि शोरूम में उतना स्टॉक स्टॉक रख ही नहीं सकते। तो इन्होंने पहले ही स्टार्ट कर दिया कि यार ओके आप ऑर्डर करो और हम आपके घर पहुंचा देंगे। प्लस साथ में आप कस्टमाइजेशन ऐड कर सकते हो। पहले आप शोरूम में कस्टमाइजेशन ऐड नहीं कर पाते थे। मतलब कस्टमाइजेशन का मतलब ये, मैं अपने आईपैड पे अपना नाम लिखवा सकता हूँ अब। पहले ये चीज़ सिर्फ यूएसए से होती थी, तो यूएसए से जो भी मैंने चीज़ मंगाई है उस पर ऊपर आपको या तो aman dhattarwal या अपनी कक्षा मिलेगा। इंडिया में नहीं होता था, अब इंडिया में होता है ये चीज़। तो साथ में आप अपनी रैम वगैरह ऊपर नीचे करा सकते हो। पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। Personality in the sense what makes brand interesting in India, the three Khans of Bollywood. Yes, लगभग सारी ब्रांड कवर हो जाएंगी, पेप्सी से लेके बनियान से लेके मेजर काम मतलब। तो आमिर खान को जाना जाता है as an intellectual star, yes. Salman को as an action star and Shahrukh को एज अ रोमांटिक स्टार, ठीक है। तो अलग-अलग ब्रांड्स के साथ अलग-अलग आपके बंदे जुड़ते जाते हैं। थोड़ी-थोड़ी चीज़ें हमें समझ में आ रही हैं। यस, आज को, आज के दिन आप खुद यार अपनी, जैसे मैं कभी भी किसी से बात करता हूँ तो मैं बोलता हूँ कि यार आप अपनी ब्रांड बना रहे हो तो अपनी शक्ल ज़रूर दिखाओ, यस और नो, या at least one to one interact ज़रूर करो। आदमी इंटरेक्ट किसके साथ कर रहा है वो बहुत ज़रूरी है। यस, जैसे कि हम अपनी कक्षा पे भी होते हैं तो मेरी एक बहुत तहे दिल से वो है कि हम टीचर्स की शक्लें दिखा पाएँ एक पॉइंट पे। अभी दिक्कत क्या होती है, हम शक्लें दिखाएंगे तो आपको अलग-अलग स्टूडियोज चाहिए, समझ में आ रहा है, कैमरे उतने ज़्यादा चाहिए और आपको नहा धो के सामने रेडी होना पड़ेगा, टेक्स ज़्यादा होते हैं। अब जब वो स्क्रीन पे पढ़ाते हैं तो काफ़ी बार तो ऐसा होता है जिस रूम में वो पढ़ा रहे हैं ऑलरेडी दस व्यक्ति और हैं जो कि अपने ऑफिस में काम कर रहे हैं, वो साइड में बैठकर रिकॉर्ड कर रहे हैं। कहीं पे भी आप माइक लगाओ और आपको बस रिकॉर्ड वॉइस ऑडियो देना होता है और पीछे से फिर एनिमेशन टीम काम करती है, यस और नो। तो एक तरह से मेरा फास्ट प्रोडक्शन मैं कर सकता हूँ टीचर लेवल पे, प्लस ज़्यादा साइज नहीं लगती, ऑडियो फाइल की साइज छोटी होती है, यस और नो। वहीं पे अगर मैं फोर के वीडियो शूट करूंगा तो जो चीज़ मेरी सौ दो सौ एम बी में आ रही थी अब वो बीस तीस जी बी में आएगी और हार्ड ड्राइव सस्ती नहीं होती। तो एक तरह से वो कॉस्ट कटिंग है, राइट। काफ़ी बार बच्चे पूछते हैं भैया शक्लें क्यों नहीं दिखा रहे टीचरों की, कि पैसे लगते हैं उसके और काम स्लो होता है। और एक पॉइंट पर हम दिखा रहे होंगे क्योंकि मुझे पता है वहाँ पे फिर ज़्यादा वन टू वन स्टूडेंट और टीचर इंटरेक्शन हो रहा होता है। यस, ग्रेट। तो नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं which is visual identity. Logo इसीलिए बनते हैं, यस, नाइकी का लोगो बन भी गया इसी चक्कर में। कलर कौन सा आप इस्तेमाल करते हो, हर ब्रांड का एक कलर होता है। क्या मैं बोल सकता हूँ फेसबुक का कलर ब्लू है, जोमैटो का कलर रेड है, स्नैपचैट का येलो है, इंस्टाग्राम का मल्टीपल रेनबो टाइप कलर है, ब्लू रेड बहुत सारे कलर हैं, यूट्यूब का रेड है। तो ब्रांड का एक कलर होता है और वो उसके साथ स्टिक हो जाता है। बर्गर किंग को देखते हैं, बर्गर देख, the logo reminds you of being hungry. Yes, बीएमडब्ल्यू पुराने टाइम में जो गाड़ियाँ आती थी उनका जब गेट बंद करते थे तो यूँ लगता था हाँ भाई गेट बंद किया है, ठीक है। तो अभी हमने रिसेंटली एक प्रॉपर्टी पे गेट लगवाया और वो गेट इतने मोटे हैं, इतने मोटे, मतलब अच्छे खासे मोटे हैं वो। तो आप गेट को खोलोगे बंद करोगे ना तो आपको यूँ लगेगा हम्म, दमदार गेट है ये, ठीक है, वो बस वाइब देने के लिए। कंटेंट, काफ़ी बार आपने देखा है यार एडवर्टाइजमेंट में महिलाओं की वॉइस होती है सॉफ्ट, और काफ़ी बार ऐसे अमिताभ बच्चन जैसी भारी वॉइस लगा रखी होती है, डिपेंडिंग अपॉन प्रोडक्ट कौन सा है। क्या प्रोडक्ट एक हैवी बेस वाली डिमांड चाहता है या एक सॉफ्ट। अगर सीमेंट बेच रहे हैं तो सीमेंट का ऐड कभी देखना लड़की की आवाज़ नहीं होगी उसमें, एक मोटी आवाज़ होगी उसके अंदर, सस्ता नहीं सबसे अच्छा, जिस पे देश का हो भरोसा, राइट। मतलब मुझे नहीं पता अंबुजा सीमेंट का क्या है, पर मैं तो ऐसी कुछ भी बोल रहा हूँ, राइट। और वहीं पे मान लो कुछ साबुन वाबुन बेचनी है तो उसमें अमिताभ बच्चन की वॉइस अच्छी नहीं लग रही, वहाँ पे एक फीमेल वॉइस अच्छी लग रही होगी। तो हर एक लेवल पे काफ़ी सोचा जाता है। फिर पॉइंट ऑफ व्यू, लोग जब उस ब्रांड को देखते हैं तो उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, ठीक है, और आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है अपने ब्रांड को समझाते वक्त, और दूसरा टोन क्या है बोलते वक्त। Media, social media ads, engagement, point of view and social themes, right. आज के दिन सारी की सारी ब्रांड सोशल मीडिया पे आ गई हैं यार। टीवी कोई देखता नहीं सिवाय मम्मियों के, नई जनरेशन नहीं देखती टीवी। आप में से कितने लोग टीवी देखते हैं? मुझे नहीं लगता आज के दिन कोई टीवी देखता है। और आज से मतलब देखते होंगे मैं मतलब, पर बहुत कम हो गया जितना एक टाइम पे होता था यार। आज से 10 साल पहले की बात करोगे ना, 10 साल, 10 साल, मुझे लगता था लोग पूरे टाइम टीवी देखते रहेंगे। और जब थोड़ा-थोड़ा इंटरनेट आया था लोग बोलते थे धीरे-धीरे कोई टीवी देखेगा ही नहीं। मैं हंसता था, पागल हो गया, मतलब और जाएंगे कहाँ, टीवी कैसे चला, ओह लो लो डांस इंडिया डांस, वो तो देखना। अब आप देखते हो नहीं, इंटरनेट पे आप जा सकते हो, ज़रूरी नहीं है आपको 9 बजे डांस इंडिया डांस मिले, आप किसी भी टाइम पे देख सकते हो। अच्छा पोल करो भैया, हाँ ये तो कर सकते हैं। अगर टीवी देखते हो तो येस कर देना, और अगर नहीं देखते तो नो कर देना। टीवी देखते हो? लगभग 3/4 ऑडियंस छोड़ चुकी है, और जो 1/4 है वो कॉलेज जाके छोड़ देगी, तो लगभग 100 हो जाएंगे। <laughs> ठीक है, कॉलेज में तो यार हॉस्टल में वैसे ही टीवी बस फिर इंडिया का मैच होता है तब देखा जाता है, वरना नहीं देखा जाता। वो भी अब इंटरनेट पे अवेलेबल होने लग गया है। How to talk to people, to reduce communication inefficiencies, make the message sharper and media better. ओए मेरे को समझ, तुमने कील देखी है? सबने देखी है? और हथौड़ा होता है, कील पे हथौड़ा मारते हैं तो वो अंदर घस जाती है, यस। कील अगर शार्प होगी तो क्या मैं बोल सकता हूँ कम हथौड़े मारने पड़ेंगे? यस। अब जब आप ब्रांड अवेयरनेस करते हो तो जो आप मैसेज दे रहे हो वो message is equivalent to nail. आपका मैसेज जितना शार्प होगा, आप ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हो, आप 3 करोड़ लोगों से एक साथ बात कर रहे हो मान लो टीवी पे, राइट, तो आपका जो मैसेज है वो शार्प होना चाहिए, यस। और हैमर जो है, ठीक है, ब्रॉडकास्टिंग है वो एक तरह से हैमर का काम कर रही है, ब्रॉडकास्टिंग या फिर आप मीडिया बोल सकते हो अभी के लिए। मीडिया जो है वो एक तरह से हैमर का काम कर रही है, चीज़ क्लियर है? और यहाँ पे एक बहुत अच्छा कोट है जो आपके साथ शेयर करूंगा, don't count the people you reach, reach the people who count.
Don't count the people you reach, reach the people you count. नहीं समझ में आया? दोबारा बता देता हूँ। आज के दिन अगर आपको इंस्टाग्राम पे ऐड डालना है तो सबसे पहले वो आपसे पूछेगा आपकी जो लाइव लोकेशन है उससे आप कितने किलोमीटर तक चाहते हो ये ऐड पब्लिक जाए, ब्रॉडकास्ट हो। तो आप लिख सकते हो 20 किलोमीटर का जो ये एरिया है वहां पे मैं चाहता हूं कि ऐड दिखे। तो उस 20 किलोमीटर में जितने भी लोग रहते होंगे अगर इंस्टाग्राम इस्तेमाल कर रहे हैं, अब मान लो आप पेंसिल बेच रहे हो, पेंसिल छोड़ो आप सैंडल बेच रहे हो, सैंडल हो सकती है या फैशन का कुछ बेच रहे हो। तो अगर किसी ने गूगल सर्च में अपने सैंडल, कपड़े या मिंत्रा जैसी कोई चीज़ खोली है और उसके बाद वो इंस्टाग्राम पे आता है और आपने सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कर रखी है, या चलो मान लो आपकी वेबसाइट है नहीं, आपने सिर्फ इंस्टाग्राम का पेड करा है, तो होगा क्या, उस व्यक्ति को आपके एडवर्टाइजमेंट दिखने लग जाएंगे। अब मान लो मेरे जैसा व्यक्ति है जिसे फैशन से बिल्कुल जीरो फर्क पड़ता है, क्या आप चाहते हो आपका ऐड मुझे दिखे? नहीं चाहते ना, नहीं चाहते, राइट। पर वहीं पे मान लो मेरी मम्मी है, हो सकता है उन्हें फैशन का बहुत सेंस हो, आप चाहते हो ना उनको दिखे क्योंकि वो ले लेंगी। यस। एक बच्चा कह रहा है भैया झूठ आपको कपड़ों का बहुत, बेटा मतलब क्या बोलूँ मैं तुम्हें, क्या बोलूँ, मैंने कल तुम्हें अपना बिस्तर दिखाया था, मतलब तुझे लगता है मेरे को फैशन से, मतलब तुम कभी देखना, शायद अगर देखा होगा नहीं, एक एडिडास की जैकेट है जो मैं पहनता हूँ, वो मैंने ली थी लगभग एट्थ नाइन्थ क्लास में। तो पहले वो यहाँ तक थी, ठीक है, उसके बाद उसके एजेस है ना आगे से कट कट आ गए, क्योंकि आप हैवी यूज़ करते हो ना तो वो आगे से कट जाते हैं एजेस, समझ रहे हो। तो मम्मी ने उसको यहाँ से काट दिया। अब यहाँ से काटा और मम्मी ने सोचा पोचा बना दूंगी। अब मैंने पहनी, वो डिजाइन लगने लग गई मुझे, किसी ने आज तक नहीं पकड़ा उसे, मैंने इतने वीडियो बना दिए उसमें आज तक किसी ने नहीं कहा आपने जैकेट को काट के पहन रहे हो। अब उसका लगभग 8-9 साल हो गए, मस्त पहनता हूँ मैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। यही है, मतलब कपड़े बहुत साल चलाता हूँ मैं, बहुत साल। एक कपड़ा था जो मैंने पहना, मेरे भाई ने पहना, उसके बाद मेरी बहन ने पहना, अब उसके बाद आज के दिन मेरा एक 4-5 साल का भाई है वो पहन रहा। मैंने उसके ऊपर देखा और मैं कह रहा हूँ यार ये येलो वाला देखा देखा सा लग रहा है, मौसी कह रही तेरा ही तो है। मैं कहा वाह इस बच्चे के ऊपर क्या बीत रही। Customer is not moron, she is your wife. जो कस्टमर है बेवकूफ़ नहीं है, उसको अपनी वाइफ की तरह आपको ट्रीट करना है। देखते हो जूते की शॉप में जाते हो कितने सैंडल आपको बदलवा के पहनाते हैं, कितने कपड़े आपके लिए खोल के रखते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जनाब एक बार आपको सामान पसंद आ गया और प्रोडक्ट अच्छा है, आप नेक्स्ट टाइम उन्हीं की दुकान में आओगे। येस और नो? एक बार जहां से आपने दूध लेना स्टार्ट कर दिया वहीं से दूध लेते हैं मेजॉरिटी केसेस में, अनटिल अनलेस आप लेफ्ट राइट घर से दूर ना चले जाओ, होता है ना ऐसा। एक बार जहां आप खाना खाने चले गए, there is a high probability आप अगली बार भी वहीं जाओगे, या फिर 10 बार जा रहे हो तो 6-7 बार तो उधर पक्का जाओगे, 3-4 बार आप नई जगह ट्राई कर रहे हो। यस और no? This is customer retention आज के दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चीज के ऊपर आते हैं। Advertising is fundamental persuasion, persuasion happens to not to be by science but art. Advertisement के ऊपर है ना यार, साइंस नहीं लगता, आर्ट लगता है। थोड़ा डीप है, इसको समझाने के लिए एटलीस्ट आपका खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस चाहिए। अ, मैं इस चीज़ को आपको कैसे समझाऊं? हम्म, आप मैथ्स की तरह नहीं देख सकते यार एडवर्टाइजमेंट को। मतलब जब हम एक डायलॉग बोलते हैं, फॉर एग्जांपल कोई भी कोट ले लो, मान लो मेरा है, जाओ अब फोड़ो, राइट? इसकी एक इमोशनल सेंटिमेंट है, हर बच्चा इससे रिलेट कर पाता है, यस और नो? ऑल्दो जिस टाइम मैंने निकाला था उतना सोच समझ के नहीं निकाला था, और इनफैक्ट मैंने निकाला भी नहीं था, स्टूडेंट्स नहीं बना दिया जाओ अब फोड़ो, और मैं फिर बाद में लिखने लग गया इसको एंड में, क्योंकि सभी बोलते थे कमेंट्स में जाओ अब फोड़ो, जाओ अब फोड़ो, तो मैंने भी लिखना स्टार्ट कर दिया, चलो फोड़ो फोड़ो फोड़ो, तो वो अल्टीमेटली वहाँ से खुद ही इवेंचुअली बन गया। चलो किसी अच्छी ब्रांड का पकड़ते हैं जिसका थोड़ा और, जैसे beauty comes in all shapes and sizes, yes, इसके पीछे कोई साइंस नहीं है, this is an art of how you are displaying your brand, क्या आप साथ में एक मैसेज देना चाहते हो, क्लियर आ रही है? Ads in media should be such that maximum reach is received with minimum spend. क्या मैंने अभी तुम्हें ऑर्गेनिक रीच के बारे में बताया था? आपकी ब्रांड कभी भी, कभी भी इनऑर्गेनिक से फोर्स्ड लोगों तक ना पहुंचे, ऑर्गेनिक पहुंचे वो बेस्ट तरीका होता है, समझ पा रहे हो? यस, ऑर्गेनिक पहुंचना बहुत जरूरी है। भैया सुसु ब्रेक, तुम क्या चाहते हो मैं अगला पेज पे लिख दूं सुसु break, go good go do सुसु, गो डू सुसु मतलब मैं कहाँ जाओ सुसु कर लो यार, कितना ही टाइम लगता है उस प्रोसेस में, राइट? दो मिनट बैक करके देख लेना, ठीक है। पुराने ज़माने में यार ढोल वाले होते थे, आओ आओ सामान ले लो, फिर प्रिंटिंग प्रेस आई, न्यूज़पेपर, फिर रेडियो आया, फिर टीवी आया, फिर सिनेमा आया। आज के दिन कौन है? Social media. Yes, social media, done done. ये चीज़ आपको पकड़नी पड़ेगी जनाब। ऑर्गेनिक रीच सब कुछ है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप, अ, फ्लाइंग बीस्ट को जानते हो, यस? अब मान लो फ्लाइंग बीस्ट की ऑर्गेनिक रीच है ना, कभी आपके यूट्यूब के सामने ऑटोमेटिक रिकमेंडेशन आया होगा, फिर आपने क्लिक किया होगा, ऐसा तो नहीं फ्लाइंग बीस्ट ने ऐड ही चला दिया धनाधन धनाधन, जिस क्रिएटर को खोल रहे हो पहले फ्लाइंग बीस्ट आ रहा है। पहले आप मेरे ब्लॉग देखें, उसके बाद दुनिया की बातें चीज़ें। तो फोर्स्ड ब्रांडिंग कभी भी काम नहीं करती, और फोर्स्ड ब्रांडिंग में पैसा भी लगता है, यस और नो? ऑर्गेनिक बेस्ट रास्ता होता है, उसमें समय लगेगा दो साल तीन साल पांच साल, बट वो वर्थ इट होगा। अब जो ब्रांड्स फंडिंग उठाती हैं उनके पास होते हैं छह महीने रिजल्ट लाने के लिए, एक साल में ग्रोथ दिखानी होती है, तो वो फोर्स करते हैं, उनके पास पैसा भी और टाइम भी नहीं है, और आपके पास ना पैसा और टाइम ज़्यादा है <laughs> तो और वो बढ़िया चीज़ भी है, ठीक है। एडवांस ब्रांड कम्युनिकेशन, सबसे पहले नेहा को आवाज़ मारनी है, नेहा अटेंशन, तेरा राहुल यहाँ पे खड़ा है, ठीक है। फिर आप डिलीवर द मैसेज, बाहर चलोगे, फिर डिकोडिंग, मतलब कम्युनिकेशन यहाँ पे क्या होता है यार, ये ब्रॉडकास्टिंग वाली चीज़ दे रखी है, डिलीवर द मैसेज, और फिर डिकोडिंग होता है communicate in a personal relevant way, right. मान लो ब्रॉडकास्टिंग आप ऐसे समझ सकते हो कि टाटा की मान लो नई गाड़ी आई, टाटा की नई गाड़ी आई और उन्होंने यूट्यूब पे अपने चैनल पे एक वीडियो निकाल दिया। क्या मैं बोल सकता हूँ वो एक तरह से ब्रॉडकास्टिंग है और लोगों को मान लो वो बहुत पसंद आई, जैसे टाटा सफारी है, सफारी लोगों को बहुत पसंद आई यार, पुरानी गाड़ी अच्छी वाली, नई वाली भी बहुत पसंद आ रही है मेरे को, राइट। तो वो ब्रॉडकास्टिंग हो गई, वहाँ पे 10 लाख 20 लाख लोगों ने देख लिया। अब वो व्यक्ति शोरूम में जाता है, अब शोरूम में क्या होगा, उसे वन टू वन अटेंशन मिल रही है। सर ये रही गाड़ी, बैठ के देखो सर, टेस्ट ड्राइव पे लेके जाओगे सर, सर देखो सर सीट कितनी कंफर्टेबल है सर, सर छत पूरी खुल जाती है पैनारोमिक, मेरे को नहीं पता अब उसमें है या नहीं, पर अब मैं ऐड ऑन कर रहा हूँ, ठीक है। फिर आपका लास्ट में होती है एंगेजमेंट, शादी। नहीं, शादी नहीं हो रही, बेसिकली आप कस्टमर को एंगेज कर रहे हो, आप उसकी बातें सुन रहे हो, आप उसकी वरी सुन रहे हो और उनके समाधान दे रहे हो कि आपका प्रोडक्ट कैसे उनकी दुनिया की सारी दिक्कतें दूर कर सकता है, ठीक है। कस्टमर अटेंशन जो है वो टीवी से शिफ्ट हो रहा है प्रिंट, और प्रिंट से इंटरनेट। अच्छा सॉरी, मैं वही सोचा टीवी से प्रिंट में कैसे हो गया, क्या बोल रहा हूँ, TV and print to internet shift हो रहा है, ठीक है। एड फ्री सर्विस होती है यार यूट्यूब वगैरह के ऊपर, Amazon Prime, Netflix. Screen time is increasing, screen time increase हो रहा है। Battle for attention fought against everything a customer can access through any platform slash media. समझ में आया? 5 सेकंड का ऐड दिखाने के लिए वो कुछ भी करेंगे अब, क्योंकि आप सड़क पे बैनर पढ़ ही नहीं रहे हो, वो, वो, वो न्यूज़पेपर में ऐड डाल रहे हैं, तुम न्यूज़पेपर पढ़ते ही नहीं हो। समझ पा रहे हो क्या हो रहा है आज के दिन? नई जनरेशन न्यूज़पेपर पढ़ती ही नहीं। So they are moving to social media. Strategy framework for brand communication है। सबसे पहले डिस्कवरी, फिर कंपेनियनशिप, फिर एक्सक्लूसिविटी, फिर बिलोंगिंग। दोबारा नेहा की कहानी रिपीट करूं या समझ गए? पहला होता है एक्सप्लोरिंग ब्रांड। नेहा ढूंढ रही है कोई बढ़िया राहुल है क्या, राइट, या राहुल ढूंढ रहा है कोई बढ़िया नेहा है क्या। फिर companionship, spending time with brand, कि यार एक पर्टिकुलर ब्रांड है वो अच्छी है और उसके बारे में आप ज़्यादा जानने की कोशिश करते हो। फिर एक्सक्लूसिविटी, चूजिंग योर ब्रांड। अरे यार एडिडास बहुत पसंद आ रहा है, मैं उसी के साथ, वो अच्छा आ रहा है कि यार एडिडास नाइकी, आह, एक एडिडास है, एक रीबॉक है, एक नाइकी है, पागल हो रहा हूँ मैं, सोया नहीं हूँ 2 दिन से, भाई साहब, कल, कल भी नहीं सोना। 4 बजे निकल रहा हूँ मैं राजस्थान, 4 बजे, 4 बजे राजस्थान निकलना मुझे आज, ठीक है। 3 ब्रांड थी, मैंने डिसाइड किया यार एडिडास के साथ शादी करूंगा मैं, ठीक है। अब एडिडास पसंद आया तो देन बिलोंगिंग हो जाती है, आप रिपीट करते हो उनके साथ अपना बिजनेस, समझ रहे हो यार। वो कॉर्नर पे जो मोमोज वाले भैया बैठते हैं वो ज़्यादा चटनी डालते हैं, सबसे अच्छे वो लोग आदमी हैं इस पृथ्वी पे, उन्हीं से खाऊंगा अगली बार मोमोज भी, समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। आप रिपीट करते हो उस व्यक्ति को, राइट। तो जो आपका कस्टमर एक्सपेक्ट कर रहा है उसे सरप्राइज करो, गिव हिम मोर। कभी-कभी होता है ना, आप बिरयानी ऑर्डर कर रहे हो या सब्जी ऑर्डर कर रहे हो किसी रेस्टोरेंट से, और घर में जब सब्जी आता है बड़ा सा कप, तो आप खुश हो जाते हो यार सब्जी की क्वांटिटी अच्छी है, सुना पापा को। और वहीं पे क्वांटिटी कम आ जाए, अब चाहे सब्जी अच्छी बना दो, अरे यार क्वांटिटी बहुत कम दी, ये तो एक और डब्बा मंगवाना पड़ेगा, हाँ या ना। तो आप नेक्स्ट टाइम उस बड़ी क्वांटिटी वाले से मंगवाते हो। आप प्राइसिंग 15 रुपये महंगी रख दो, वो नहीं डैमेज करेगी कि आपने 200 रुपये का पनीर था, ठीक है, या फिर वही 225 रुपये का पनीर था, वो इतना बड़ा मार्जिन नहीं है, पर वो 25 रुपये में जो आप एक्स्ट्रा दोगे वहाँ पे आपको पकड़ना है कस्टमर को, यार क्वांटिटी देख के अच्छा लगता है। चटनी है, मेरे को तो वो चीज़ अच्छी लगती है जो लोग लास्ट में माउथ फ्रेशनर्स डालते हैं ना, लास्ट में वो एक टॉफ़ी दे देंगे और एक माउथ फ्रेशनर, नैपकिन और चम्मच।
इसने तो मम्मी से ज़्यादा ख्याल रख लिया मेरा। <laughs> अब वहाँ पे प्यार बढ़ जाता है मेरा उस रेस्टोरेंट के प्रति, जो घर के ऑर्डर में ये चीज़ देता है। यस, तो किसी की मार्केटिंग के यार आपके कुछ पिलर्स होते हैं, ठीक है। वही मैं आपको शायद ब्रॉडकास्ट, नैरोकास्ट रिपीट करने की जरूरत नहीं है। ब्रॉडकास्ट सबको बता दिया हज़ार लोगों को। अब जो पंद्रह लोग आपके शोरूम में पहुंचे उन पंद्रह को आप नैरोकास्टिंग कर रहे हो। यस, सेम चीज़। अब आप है ना यार अपना शोरूम नहीं खोलोगे, पर क्या आपके दिमाग में ऐसा आ रहा है कि आप अपना कल को ऐप खोल सकते हो किसी आइडिया से रिलेटेड? तो ऐप की आप ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हो, किस पे कर सकते हो? आप किसी सोशल मीडिया पे कर सकते हो। मान लो तुम्हें इंटीरियर डिजाइनिंग करनी है तो तुम एक ऐप बना सकते हो उससे रिलेटेड। मुझे नहीं पता तुम क्या सर्विस प्रोवाइड करोगे, मैं तो रैंडम एग्जांपल्स ले रहा हूँ। तुम यूट्यूब पे इंटीरियर डिजाइनिंग के बारे में सिखा सकते हो, अपने प्रोजेक्ट शोकेस कर सकते हो। यस, अब एक दो जो कस्टमर आपका टूटता है उससे आप बातें कर सकते हो। तुमने देखा अमेजॉन के अंदर भी चैट विद मी का ऑप्शन होता है, मतलब आप अपनी क्वेरी डाल सकते हो और जो सेल्समैन है वो आपकी क्वेरी कर देगा, भैया कि ये कवर इस मोबाइल पे लग जाएगा, तो वो बोलेंगे हाँ लग जाएगा। भैया इस शर्ट का कलर तो नहीं उतरता, नहीं उतरेगा। भैया इसे क्या वार्म वाटर में हम धो सकते हैं? हाँ धो सकते हो। वो वहीं से बैठा बैठा सबकी क्वेरीज दे रहा है और बाकी जो नए लोग आ रहे हैं वो भी उन क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। येस और नो? तो यही तो है एंगेजमेंट, यस, नैरो कास्टिंग जिसे हम बोलते हैं। Strategy framework for brand communication. अब पता है यार आप में से काफ़ियों को ऐसा लग रहा है कि यार जो हम ये पढ़ रहे हैं पता नहीं कब अप्लाई होगा ज़िंदगी में। पढ़ तो रहा हूँ पर notes भी बना रहा हूँ, पता नहीं कब अप्लाई होगा। तो एक छोटी सी थ्योरी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा जिससे कि आपको बेटर वाइब हो। किसी भी कंपनी में जब आप एज अ न्यू एम्प्लॉय जाते हो, मैं अभी ये किताब पढ़ रहा था how to be productive at work, उसमें लिखा था आप शुरुआत में जब तक काम सीखते नहीं हो, जो आपका बॉस आपको बताया जा रहा है, जो सीनियर आपको बताया जा रहा है, आप बस सुनते जाओ और एग्जीक्यूट करते जाओ। तो काफ़ी बार आपको लगेगा यार मैं बस सुनता जा रहा हूँ, सुनता जा रहा हूँ, कुछ सीख तो नहीं रहा। बट रियलिटी है आपके ब्रेन में वो स्टॉक होता जा रहा है, स्टॉक होता जा रहा है, स्टॉक होता जा रहा है, और इनमें से कौन सी चीज़ आपके पाँच साल बाद काम आ जाएगी आपको नहीं पता, और वो उस टाइम नेचुरल निकल के आएगी। आपको शायद एक महीने बाद आपको ना लगे यार यूज़ कर रहा हूँ या नहीं, पर हो सकता है पाँच साल बाद आपने वो दिमाग स्टॉक स्टैक में होती है और ऐसे ही निकल के आती है, अरे हाँ यार ये चीज़ तो ऐसे करो ना। मान लो तुम्हारा रेस्टोरेंट है यार, थोड़ी सब्जी ज़्यादा डाल, कस्टमर ज़्यादा खुश होगा। ये तो बहुत बेसिक था खैर। यार अपन अपना ब्रांड बना रहे हैं, कुछ लोगो लोगो होना चाहिए, कुछ हिस्ट्री होनी चाहिए, कुछ विजन होना चाहिए, एक मैसेज होना चाहिए जो लोगों तक पहुंचे। अच्छा यार हम बाकी लोगों से क्या एक्स्ट्रा चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं, हम बेटर हैं। अच्छा यार फ्यूचर में रह भी पाएंगे, कोई लाइफ में वैल्यू एडिशन हो रहा है? अरे यार बहुत फ्रेशनर डाल दे, काफ़ी लोगों का है ना प्यार बढ़ जाता है उससे। ये ये चीज़, ये पचास पैसे की जो टॉफ़ी है ना, इससे कस्टमर रुक जाएगा अपने पास। आठ सौ रुपये के ऑर्डर में ये एक रुपये की टॉफ़ी डाल दे, बंदा रुकेगा इससे। Deploy the entire brand octagon in communication, ठीक है। मतलब काफ़ी बार आपने देखा है कुछ कॉस्मेटिक कंपनी होंगी, वो बोलेंगी we do not test on animals. हाँ, काफ़ी ब्रांड होती हैं कपड़ों की, वो बोलते हैं no animal was harmed, leather use नहीं करते हम। येस और नो? और काफ़ी लोगों के लिए वो चीज़ मैटर करती है। मैं मैं अगर देखूंगा ज़्यादा पैसे का अगर फ़र्क नहीं है तो भाई आप भी सोचते हो यार ले लेते हैं चलो, येस और नो?
Don't just put on label, also post animal care videos on YouTube. ये क्या कह रहा है, सिर्फ बोलो मत यार we do not test on animals, ठीक है, यूट्यूब पे वीडियो डालो एनिमल केयर रिलेटेड, तब लोगों को पता चलेगा कि यार ये व्यक्ति जो कपड़े बनाता है ये किसी एनिमल को हार्म नहीं करता, समझ रहे हो आप। Drop it on pet websites, ठीक है, पेट रिलेटेड कोई वेबसाइट्स हो गई, वहां पे आप अपने वीडियोस चला रहे हो, देखो हम एनिमल्स का हार्म नहीं करते, तो पेट लवर्स शायद हो सकता है आपकी तरफ ज्यादा डाइवर्ट हो, वो आपके टारगेटेड ऑडियंस है। यस, मामा अर्थ, तो मामा अर्थ की पहले ब्रॉडकास्टिंग हुई है कि किसी इन्फ्लुएंसर को उन्होंने पकड़ा जिनके पास मेगा ऑडियंस हो, चार पांच को पकड़ा, उनके थ्रू आपके तक मामा अर्थ पहुंचा दिया। जैसे येस और नो, मामा अर्थ को ही देख लो, आज से दो साल पहले जानते थे इस नाम को तुम? नहीं जानते थे ना, नहीं जानते थे ना माम। अरे एक साल पहले भी नहीं जानते होंगे मेरे हिसाब से, पिछले एक साल में कैसे जान गए? मतलब यहाँ पे जो बच्चे हैं उनमें से एक मेजोरिटी जानती है, एक ठीक ठाक इन्फ्लुएंसर्स ने बता दिया आपको, वो होती है ब्रॉडकास्टिंग। अगर आप वो अमेजोन पे बेचते हैं, अपनी वेबसाइट पे बेचते हैं, वहाँ पे कोई कस्टमर कुछ पूछता है, वो हो गई नैरो कास्टिंग। चीज़ समझ में आ गई आपको दोनों? अब मुझे यार ये बताओ कि किसी भी पुरानी डव को लाखों लोगों तक पहुंचने के लिए कितना समय लगा होगा? क्या मैं बोल सकता हूँ पाँच छः साल, दस साल, डेकेड लगा दिया होगा उन्होंने इतने लोगों तक पहुंचने के लिए, जो इस मामा अर्थ ने एक साल में कर दिया। तो हमें यहाँ से ये भी दिख रहा है कि मार्केटिंग एस्पेक्ट कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यस, हर जगह क्या है ना, मार्केटिंग अलग होती है। जैसे कि मान लो आप सबने कोचिंग इंस्टीट्यूट देखे, ठीक है, आपने कोचिंग इंस्टीट्यूट देखे हैं। अब एक कोचिंग इंस्टीट्यूट आता है, वो अपना यूट्यूब पे एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकता, मतलब वो ज़्यादा लेके नहीं आएगा। जैसे कि मैं अपना एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। मैं शायद अपने कॉलेज के सेकंड ईयर या थर्ड ईयर में था, ठीक है। तो जिस टीचर ने मुझे एक बार इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ाया था, उन्होंने मुझे कहा, अमन यार तू तो यूट्यूब पे बनाता है, है ना, कभी मेरे ब-, अपने बच्चों को मेरे बारे में बता दे, अगर किसी को कोई फिजिक्स का टीचर चाहिए हो, मैथ्स का टीचर चाहिए हो तो हम पढ़ा सकते हैं। वो टीचर जेन्युइन थे, मैंने कोई पैसे वैसे नहीं लिए थे उनसे। मेरे लाख सब्सक्राइबर थे, मैंने कहा ठीक है यार बता देते हैं, किसी कोई दिल्ली में है तो इनसे जाके पढ़ सकते हो। एक छोटे से वीडियो में मैंने ऐसे बताया था, शायद मेरे उस टाइम शायद एक लाख सब्सक्राइबर थे। उन्होंने मुझे ये कहा, अमन तूने कुछ करा है क्या, मेरा न-, नंबर बचता जा रहा है, बचता जा रहा है, बचता जा रहा है। मैंने कहा सर आपने कहा तो था उस दिन कि कोई बच्चा चाहिए हो तो, तो मैंने वीडियो में बोल दिया था, अभी बच्चा था मैंने बोल दिया जाके वीडियो में। अब वो उनको कॉल कर रहे हैं, कह रहे यार बच्चे कॉल तो बहुत कर रहे हैं, बच्चे कॉल तो बहुत कर रहे हैं, पर वो पूछ रहे हैं अमन भैया हैं क्या? और मैं पागल हो गया हूँ क्योंकि मैं, मेरे को नहीं पता, मैं, मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ। मैंने कहा ओहो, उन्हें लग रहा है ये मेरा नंबर है, ये तो ब्लंडर हो गया। और पॉइंट बीइंग उनके पास शायद सैकड़ों कॉल आए होंगे, पर जो बच्चे कन्वर्ट हुए वो बहुत कम थे। मतलब आई गेस शायद चार पांच बच्चे ही थे जो कि उनके इंस्टीट्यूट में गए, पर कॉल्स उनके पास बहुत आए। अब यहाँ पे आपको एक फ्लॉ समझ में आ रहा है, मार्केटिंग आप कितनी अच्छी करो पर स्ट्रैटेजिक होनी चाहिए। एक कोचिंग इंस्टीट्यूट होता है यार, ठीक है, मान ले ये पीतमपुरा में है, ठीक है, अब इसके अंदर कौन लोग आएंगे यार पढ़ने? क्या मैं बोल सकता हूँ जो इसके दस किलोमीटर के रेडियस में वही लोग आएंगे? मैक्स टू मैक्स बीस किलोमीटर। तो यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट का सबसे अच्छा तरीका क्या होगा? मेरे को लगता है न्यूज़पेपर के अंदर पैम्पलेट बना के भेज दो।
न्यूज़पेपर के अंदर पैम्पलेट बना के भेज दो, वो सबसे तगड़ा तरीका होगा। माँ बाप पढ़ते हैं, यस। दूसरा आप मैक्स टू मैक्स ये कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे ऐड चला सकते हो उस पर्टिकुलर दस किलोमीटर पे। अबे बैनर महंगे होते हैं ना यार, मैं एक छोटे इंडिविजुअल की बात कर रहा हूँ, ये तो तुम बड़े बड़े नाम ले रहे हो, ये तो ऐड भी चला सकते हैं यार जिनके तुमने नाम लिए। मैं एक तो दो तीन टीचर ने छोटा सा एक इंस्टीट्यूट लिया था, उसका बात कर रहा हूँ, ठीक है। उनके पास इतना पैसा थोड़ा ना है बैनर लगा दें यार। <laughs> हाँ, तो ये पैम्पलेट वाला काम सस्ता होता है, ये लगभग साठ सत्तर हज़ार में निकल जाता है और आप एक अच्छा एरिया कवर कर लेते हो। तो उधर से हो सकता है इनके बीस पच्चीस बच्चे तोड़ आते हैं। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। कॉमन स्टोरी स्ट्रक्चर, कोई भी आप स्टोरी देखो किसी भी ब्रांड की, उसमें एक कॉमन ऐसी सी चीज़ मिलेगी। एक हीरो है जिसके पास कुछ हिडन एबिलिटी है, जैसे हनुमान जी को अपनी शक्तियों का नहीं पता था पहले, ठीक है, तो एक मेंटर आएगा और वो बताएगा अरे हनुमान जी आपके अंदर तो बहुत सारी शक्तियां हैं। वो प्रिपेयर करेगा, hero gets prepared, forms team, एक टीम बनाता है और दोबारा प्रॉब्लम की तरफ जाता है। हीरो को अपनी रिजर्व शक्तियों का पता चलता है, हनुमान जी को पता चलता है अरे मेरे अंदर तो ये शक्तियां हैं। फाइनली हीरो जीत के आ जाता है। हर एडवर्टाइजमेंट के अंदर आप समहाउ यही देखोगे, पहले मेरे चेहरे पे पिंपल्स थे, फिर मुझे पता चला एक्स वाई जी ट्यूब के बारे में, एक्स वाई जी ट्यूब को जैसे ही मैंने लगाया अब मुझे मेरी क्लास में मेरे दोस्त नहीं चिढ़ाते हैं। तो क्या तुम देख रहे हो, एक हीरो है जिसे अपनी शक्तियों के बारे में नहीं पता, उसे मेंटर आके बताता है अरे तू ये क्यों नहीं लगाता, राइट, ये है एक्स वाई जी ट्यूब, इसे लगाओ चेहरे पे आप हो जाओगे गोरे और अब आपको कोई नहीं चिढ़ाओ। मेरे यूं लगता है गोरे गोरे तो ठीक है, होंगे नहीं होंगे। एक तरह से उसने ये नहीं बोला गोरा अच्छा और काला गंदा, मेरे हिसाब से बोला है उसने। तब आप ये ये चीज़ चली कैसे पुराने ज़माने में टीवी में, आज के दिन तो सोशल मीडिया रौंद नहीं दे इन चीज़ों को, मतलब उड़ा नहीं देगा। <laughs> कर क्या रहे हो, ये तो ओपनली एक तरह से बाइफर्केशन कर दिया आपने, ये चीज़ अच्छी ये चीज़ गंदी, नॉट गुड है। तो अबे रेसिज्म भी नहीं है यार ये तो, मतलब सब इंडियन है यहाँ पे, मतलब तुम कौन सी ठीक है, मतलब पर हाँ बोल सकते हैं एक तरह से। तो कल को तुम अपनी भी कुछ इस प्रकार की स्टोरी बना सकते हो। यस, एक अपनी कक्षा की बनाए पैरोडी स्टोरी टाइप, पैरोडी बोलते हैं क्या बोलते हैं वो मजाक वाली स्टोरी, क्या कुछ है ना कुछ टर्मिनोलॉजी तुम लोगों ने निकाल रखी है आजकल, अपनी कक्षा पे हीरो वाली निकालते हैं, राइट। पहले मेरे को पहले मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, तो फिर कुछ फ्री कंटेंट बना, वो फ्री कंटेंट मैंने पढ़ा, अब मेरे नंबर ज़्यादा आ गए। मतलब हर एक में आप स्टोरी लगा सकते हो ये, यस। पहले मेरे बहुत खुजली हुआ करती थी, फिर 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 मैंने ये ट्यूब लगाई, अब खुजली मेरे पास भी नहीं है, ठीक है। पहले मैं थक जाया करता था, मेरे बच्चे की हाइट नहीं बड़ी हो रही थी, फिर मैंने अपने बच्चे को ये खिलाया, अब देखो रुक ही नहीं रहा है वो, रुक जा, इतना लंबा नहीं होना था। तो इस तरह के आपको ऐड में हर एक में स्टोरी मिलेगी, यस। तो strategy framework for brand communication, measures performance and be nimble to change. Listen, ज़्यादा समय नहीं लूंगा एक तो। Don't get numbers lead you, let them guide you. Numbers आपको कभी भी नहीं बता रहे होंगे, जैसे यार मेरा एक मानना है कि सोशल मीडिया पे आप नंबर से नहीं चल सकते। एक छोटा सा चीज़ बताऊं, क्या व्यूज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं या कमेंट्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं? आपको शायद लगता होगा व्यूज़, कमेंट्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कमेंट्स का मतलब है आपके पास जो ऑडियंस है आप उससे कितना एंगेज कर पा रहे हो, वो आपसे कमेंट्स में कितना बात करते हैं या आपस में कितना बात करते हैं। येस और नो? अगर एक वीडियो है जिसपे मान लो एक लाख व्यूज़ हैं और सौ कमेंट्स हैं, उससे मच बेटर है कि आपके यार दस हज़ार व्यूज़ हैं पर उसमें यार हज़ार कमेंट्स हैं। This is much better. ये आज के दिन नहीं दिख रहा पर this will grow much faster, tomorrow it will grow much faster. चीज़ समझ में आ रही है आपको? यस। सिमिलरली व्यूज से ज़्यादा लाइक रेशियो मैटर करता है। तो आप फ्यूचर में हमेशा कंटेंट कंज्यूम करोगे तो आपको एक ट्रिप टिप बताता हूँ। आप हमेशा ये देखो कि इसके एक लाख व्यूज़ पे कितने हज़ार लोगों ने लाइक किया। If more than ten percent people are liking it, ten percent people liking का मतलब समझ रहे हो, एक लाख व्यूज़ पे दस हज़ार लाइक है, मतलब वीडियो बहुत शानदार था और लोगों ने लव किया। दस में से एक व्यक्ति अगर लाइक करता है वो बहुत अच्छी बात होती है, क्योंकि आप वीडियो देख लेते हो, लाइक तो बहुत कम मारते हैं ना। फील आ रही मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? यस। फिर एक होता है कि मान लो दस हज़ार लाइक हैं और नब्बे डिसलाइक्स हैं, तो क्या आप लाइक डिसलाइक का रेशियो निकाल सकते हैं यहाँ पे? 99% से ज़्यादा लोगों ने लाइक किया, this is amazing, amazing content. तो मैं अपने आप को हमेशा ऐसे ट्रैक करता हूँ। तो जैसे अभी हमने एक मीम डाला था अपनी कक्षा के ऊपर, अगर आपको याद हो, जो कि ट्रेंडिंग में चला गया था। मेरे को मेरी टीम ने बताया that the meme was on trending and I was like वाह, मीम ट्रेंडिंग पे था, मतलब पढ़ाना छोड़ दूं फिर, क्यों कर रहे हैं हम एनिमेशन, यही कर देते हैं आप। भाई साहब पूरा अल्कोहल फिनॉल ईथर खत्म हुआ तब कुछ नहीं, पर अब मीम डाल रहे हैं तो ट्रेंडिंग। तो मैंने कहा ओके। अब मैंने उस मीम के पास जाके गया और मुझे पता चल गया ये मीम हमारा गंदा मीम था, it was not a good meme. Why? उस पर 98% लाइक रेशियो था। यस, उस पर I guess 2.6 lakh views आए थे और सत्ताईस हज़ार लाइक थे। एक तरह से तो 10% से ज़्यादा लाइक्स हैं तो अच्छा है, पर मैंने कहा इसे अपनी ओल्ड मीम से साथ हम कंपेयर करते हैं। आपको वो याद है हमने गेम ऑफ थ्रोन्स की एक डाली थी और एक एवेंजर्स की डाली थी। यस, उन दोनों का 99% से ऊपर लाइक रेशियो था, 99% प्लस। और उन दोनों में यूं था कि लगभग 20% लाइक रेशियो था इनिशियल व्यूअरशिप पे। एक पॉइंट के बाद यार अगर आप चैनल की साइज़ के ऊपर जाते हो ना, मान लें मुझे यूजुअली 2 या 4 लाख बच्चे देखते हैं, पर उस वीडियो पे 1 मिलियन लोगों ने देखा, तो एक तरह से 6 लाख नए बच्चे थे जो उतना नहीं देखते, वो कम लाइक बटन दबाते हैं। तो जैसे ही आपकी व्यूअरशिप ज़्यादा होती है तब लाइक रेशियो ड्रॉप होता है। लाइक मतलब कितने लोग, पर फिर भी 15 से 20% लोगों ने लाइक किया। क्या मैं बोल सकता हूँ ये पुरानी मीम ट्रेंडिंग में नहीं आई, but this was better, people enjoyed Thor and Game of Thrones more than that Karate Kid. And in fact मैं ये भी बोल सकता हूँ नंबर को आपको इसलिए ट्रस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि शायद ऑडियंस यहां पर बनी थी। बच्चों को यूं लगा था कि यार पुरानी दो मीम इतनी अच्छी थी कि ये तो अच्छी होगी ही। तो क्या मैं बोल सकता हूँ इसके मोमेंटम पे ये तीसरा वीडियो ट्रेंडिंग पे आया था?
वो पहले दो ने जो मोमेंटम बनाया उसकी वजह से वो तीसरा ट्रेंडिंग पे आया था। तो आप हमेशा जब इन चीज़ों की बात आती है आप नंबर्स को वैसे मत देखो, अगर देख ही रहे हो तो आप ये देखो ऑडियंस एंगेजमेंट कितना अच्छा था, ठीक है। पता नहीं मेरा इस, इस एग्जांपल से ज़्यादा समझ में आया या नहीं आया, पर जब आप अपने नंबर्स कर रहे होंगे तो वहाँ पे आप टोटल नंबर्स पे डिपेंड नहीं कर सकते। Don't get so busy measuring public opinion that you forget you can mould it. लोग यार बहुत गालियाँ देते हैं मुझे काफ़ी, और मुझे तो बहुत कम पड़ती है, मैं ऐसा मानता हूँ, क्योंकि 99% एजुकेशन ही ला पाता है लाइक रेशियो, या फिर आप व्लॉगिंग करो वो चैनल ला पाते हैं, क्योंकि वहाँ पे व्यक्ति जुड़ा होता है मन से तभी व्लॉग्स देखता है, वरना नहीं देखता। मेरे को अभी भी याद है एक बहुत, अ, इन्फ्लुएंशियल पॉलिटिशियन ने कहा था मैं दिन की 1-2 किलो गालियाँ खाता हूँ इसलिए इतना काम कर पाता हूँ। तो गालियाँ आपको मिलेंगी, ठीक है, <laughs> पर उनसे आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। कुछ बेहतर करने के लिए बन रही हैं then great, अपने ऊपर काम करो।
You have selected Mike. You have selected Microsoft David as the default voice.
प्रोडक्ट पे क्रिटिसिज्म होता है, दैट इज वेरी गुड, आप अपनी कमियों पे काम करें। Don't get so busy listening to statistics that you forget about to create them. वही नंबरों पे ज़्यादा ध्यान मत दो, मैं भी नहीं देता भाई, वो जा रहा है जा रहा है, व्यूज़ आए एक पॉइंट के बाद अब, अब मैं नहीं देख रहा होता बिल्कुल भी। How to create strong connections. Sherlock Holmes सबको पता है यार, शर्लॉक होम्स की स्टोरी बनी थी 1891 में, और उसकी जो ऑथर था उसकी स्टोरी उसने 1927 तक बनाई थी। इतना समय लग गया था उसकी स्टोरी बनाने में, पर क्या आज भी उसकी मूवीज चलती हैं? बेनेडिक्ट ने बना रखा है, आपका आयरन मैन में जो रॉबर्ट डाउनी जूनियर है उन्होंने भी मूवी बना रखी है, पता है आपको? सब जानते हैं। ऐसा क्या किया कि यार 100 साल से ज़्यादा ही इसकी मूवी अभी भी चल रही है? इसलिए चला क्योंकि इन्होंने यार अकॉर्डिंगली चेंजेस करते रहे अपनी स्टोरी में। इन्होंने प्लॉट बदले, इन्होंने कैरेक्टर बदले, स्टोरी में चेंजेस लाए हैं, जिस हिसाब से मॉडर्न ऑडियंस का टेस्ट बदल रहा है, मॉडर्न चीजें उसमें ऐड करी हैं। सेम पुरानी वाली स्टोरी दोबारा कॉपी पेस्ट नहीं कर रही सिंड्रेला की तरह, समझ रहे हो मैं क्या कर रहा हूँ? ऑल्दो उसमें भी अब चेंजेस कर देते हैं लोग। ओरिजिनल सिंड्रेला स्टोरी अलग है जो आपको दिखाई जाती है, ठीक है। सो ये कह रहा है जो ब्रांड अपडेट नहीं करते, जैसे नोकिया हो गया, कोडैक हो गया, ठीक है, ब्लॉकबस्टर वीडियो हो गया, हिंदुस्तान मोटर्स हो गया। तुम्हें पता है कुछ ऐसी ऐसी जो एक ज़माने में टॉप 50 कंपनीज हुआ करती थी इंडिया की, आज के दिन एग्जिस्ट नहीं करती कहीं पे। येस बैंक का एग्जांपल ले लो, टॉप 50 में था, एकदम से बैंकरप्ट। कितनी सारी केमिकल इंडस्ट्रीज थी एटीज़ के अंदर जो कि टॉप 50 में आती थी, आज के दिन कहीं नहीं है। जी समझ में आ रही है? तो अगर आप टाइम के साथ नहीं बदलोगे तो जनाब चाहे आपका इतना परसेंट आपने मार्केट कैप्चर कर रखा हो, उसको 0% होने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता। 2 साल कहानी change. Yes, contact plus information equal to होती है knowledge, knowledge plus relevance equal to engagement, engagement equal to differentiation. एक छोटी बात बताऊं, ज़्यादा किताबें भी नहीं पढ़नी चाहिए आपको, है ना, ऑन ग्राउंड वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। जहाँ ज़्यादा बकवास हो रही होगी मैं खुद ही काट दूंगा। इतना डिटेल यार सब्जेक्ट थोड़ा है मेरा, 95% थोड़ा लेके आने इसमें, एक आइडिया पता चलना चाहिए। गुड। ऑन ग्राउंड मार्केट में जाके आपने कितनी चीज़ें देखी हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। खुद आप कुछ अपना स्टार्ट करते हो, 100 कस्टमर के पास जाके पहले पूछते हो भाई आपको चाहिए नहीं चाहिए, तब आपका ऑन ग्राउंड एक्सपीरियंस बनता है, ठीक है।
हम्म, ये सब इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देखो यहाँ पे मार्केट शेयर, एक और स्टोरी हम सुनते हैं। एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन सत्तर परसेंट मार्केट शेयर होल्ड करके रखते थे। 2013 में क्या हो गया, Jio will enter the market. ऐसी ऐसे कुछ कुछ एग्जांपल आए। 2016 में जियो लॉन्च हो गया and swept the carpet from under them. 2020 में Vodafone Idea struggling to survive. जिनके पास पूरा मार्केट शेयर था आज के दिन वो स्ट्रगल कर रहे हैं सर्वाइव करने के लिए। यस और नो? टाइम बदलने में बस कुछ साल चाहिए। आप अपनी लाइफ में कहीं पर भी बैठे हो निक्कर में, कुछ साल चाहिए, आप कहीं और पे बैठे होगे पैंट कोट पहन के। ऑल्दो उस टाइम भी निक्कर ही पहनोगे क्योंकि कंफर्ट इज टॉप प्रायोरिटी, पर तुम फीलिंग समझ पा रहे हो मेरी, राइट? यस। हाँ, एक, एक छोटा सा किस्सा याद आ रहा है यार। अ, मून पे दो लोग चढ़े थे, एक तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग था और दूसरे व्यक्ति का नाम मुझे याद नहीं आ रहा। आपको याद आ रहा है? मैंने कहीं लिखा भी था एक बार। ऑल्ड्रिन था शायद उनका नाम, ऑल्ड्रिन है उनका सरनेम। हाँ, यस। वो व्यक्ति चाँद पे जा चुका। चाँद पे जाने वाले व्यक्ति का मतलब समझ रहे हो, इससे ऊपर क्या जाओगे? मतलब कोई बोलता है मैं पहाड़ चढ़ लिया, वो व्यक्ति बोला मैं चाँद चढ़ लिया, मतलब अचीवमेंट का भी एक नेक्स्ट लेवल हो गया। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, बाद में यार वो व्यक्ति अल्कोहल एडिक्ट हो गए, ठीक है, काफ़ी सारे उनके लाइफ में डाउन्स आए। आप लाइफ में है ना कभी यूँ नहीं सोच सकते कि मैंने बहुत ज़्यादा अचीव कर लिया और अब बस ठीक है। हॉट एयर बैलून की तरह हो यार, जब तक आग जलती रहेगी ऊपर चढ़ते जाओगे, जिस दिन आग बंद नीचे, काम खत्म। आपने यार वो सुना है, एक चीज़ बोलते हैं former wrestler, former movie star. Former सबसे गंदा शब्द है। फॉर्मर का मतलब पता है, कोई ऐसी चीज़ जो आपने शायद पहले करी हो उसके बारे में जाना जाता है आपको। फ्यूचर में आपके पास कुछ अच्छा है नहीं, इसलिए आपके इतिहास को उखाड़ा जा रहा है। यस और नो? आपका जमाना जा चुका है तभी आपको फॉर्मर बोला जा रहा है। आपको हमेशा फ्यूचर के बारे में सोचना पड़ेगा कि यार ओके आज मैं शायद सितारे पे हूँ, पर मेरे को ये देखना है मैं नेक्स्ट सितारे पे कैसे पहुँच सकता हूँ। आप वो देखते जाओगे तो लोग आपके आगे फॉर्मर नहीं लगाएँगे, वो आपको फिर बोलेंगे ओके द बिजनेसमैन फलाना, ठीक है, या फिर वो बोलेंगे the biggest brand of wrestling, या फिर रेसलिंग मतलब ये व्यक्ति, चाहे वो आज के दिन रेसलिंग ना करते हो, पर हो सकता है उन्होंने ब्रांड इतनी सॉलिड बना ली हो। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कभी भी रुक नहीं सकते, ठीक है। जिस दिन रुकोगे लोग भूल जाएँगे, क्योंकि 7 बिलियन लोग हैं और रजिस्टर्स दिमाग में बहुत कम हो पाते हैं। तो फ्रेश, फ्रेश ब्लड आपके दिमाग में, फ्रेश ब्लड है वो ओल्ड ब्लड को रिप्लेस करता रहता है। रुबल खली यार एक है ना रेगिस्तान है, largest unbroken sand desert. Unbroken sand desert मतलब एक साथ जो सैंड डेजर्ट आता है उसके ऊपर से लोग अपना एरोप्लेन नहीं लेके जाना चाहते। बताओ क्यों? उनको यूँ है गलती से क्रैश क्रूश हो गए, पैराशूट से कूदना भी पड़ गया तो रेस्क्यू टीम आ नहीं पाएगी बचाने, बीच में कहीं गिर गिरा गए तो।
इतना बड़ा वो वीरान इलाका है, ठीक है। Stretching over Saudi Arabia, Oman, UAE and Yemen, इन चारों कंट्री में स्ट्रेच हो रहा है वो। हार्श कंडीशन है, उसके बाद भी लाइफ एग्जिस्ट कर जाती है, ठीक है। Life exist due to connections with topography. समझ पाए या नहीं समझ पाए? इतना गंदा रेगिस्तान है, कोई उसके ऊपर से उड़ के नहीं जाना चाहता, उसके बावजूद वहां पे पेड़ पौधे उग जाते हैं कुछ। क्यों? इसका ब्रांडिंग मार्केटिंग से कनेक्शन समझ पा रहे हो? मैगी के ऊपर एक बार केस हुआ था कुछ कि इनके इसमें कुछ लेड वेड होता है, पता नहीं क्या होता है, पर मैगी का है ना कनेक्शन था अपनी ऑडियंस के साथ। वो जब दोबारा रीलॉन्च हुई ना, उसी फोर्स के साथ हुई जितना पहले उसके पास मार्केट कैप्चर था। येस और नो? तो अगर आपका अपनी ऑडियंस के साथ अच्छा एक कनेक्शन है तो कितनी ही हार्श कंडीशन आए, आप वापस उसमें से बच निकलोगे। So that connection is very is very important.
अगर आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, आपका पैशन,
Yes, brand to customer connection,
अगर आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, आपका पैशन है और आपको डीएसए करनी है तो आप
how to build thriving relationship. अब किसी ने पूछा भैया ठीक है हम अच्छा कनेक्शन बना तो लेंगे पर बनाना कैसे है? मुझे बताओ, मैगी नूडल्स के लिए एक तरह से यूँ नहीं कह सकते बेस्ट है, वो मेरे तीन चार चीज़ें ठीक कर देता है। बताओ क्या? एक तो प्राइसिंग बहुत सही है, दस रुपये में आ जाती है। फिर ऑल दो दो मिनट बोलते हैं पर दस मिनट में बन जाती है, वो भी कम टाइम ही है, कभी भी बना लो, पानी चाहिए होता है बस, गर्म करना होता है, ठीक है। मैंने कहा ओके, ये बारह बारह क्या कह रहे हो, बारह रुपये, वाह बारह रुपये की हो गई क्या? हाँ, ओहो, I am not updated. चलो वही मतलब बारह रुपये की हो गई, दस मिनट लगते हैं अब इसे बनाने में। बाकी यार मैंने देखा है दस मिनट है ना गैस पे लगते हैं, अगर आप इसको इलेक्ट्रिक स्टोव पे करोगे ना और हाईएस्ट टेम्परेचर पे चिपका दोगे तो बहुत जल्दी बना देता है, लगभग तीन मिनट दो में कर देता है फिर वो। मतलब अगर तुमने उबलते हुए पानी के अंदर ये डाली और इलेक्ट्रिक स्टोव है, वो बहुत जल्दी गर्म करता है इसको, वो बना देता है दो मिनट में, ठीक है।
अगर आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर।
पर चलो हम गैस पे कर रहे हैं, धीरे धीरे दस मिनट लगा रहे हैं हम। क्या मैं बोल सकता हूँ टेस्ट एक तरह से इतना अच्छा है कि दूसरे नूडल पे नूडल पे स्विच करने का मन नहीं करता। ऊपर से मैगी मसाला का ऑप्शन भी, और मसाला डाल सकते हो आप। तो अब अगले पेज के टेबल को समझने की कोशिश करो, ठीक है। टेबल कुछ इस प्रकार की है। मान ले मैं मदर डेयरी आइसक्रीम का या फिर मैगी का ही एग्जांपल ले लेता हूँ। चार होते हैं यार, एक होता है डिपर, यहाँ पे है सेटिस्फैक्शन, सेटिस्फैक्शन लो है या हाई है। फिर ये है एग्जिट बैरियर, एग्जिट बैरियर का मतलब समझ रहे हो? मान लो तुमने एक नूडल्स ट्राई किया और वो बिल्कुल पसंद नहीं आया, तो तुम एग्जिट मार जाओगे ना उस ब्रांड से, यार अगली बार इसका नूडल नहीं खाऊंगा, बहुत ही गंदा था, ठीक है। तो एग्जिट लो है या हाई है, रिस्क ऑफ चेंज। तो अब देखो एग्जांपल लेते हैं, चार नूडल ले लेते हैं, noodle number one, noodle number two, noodle number three और मैगी, ठीक है। मान ले नूडल नंबर वन है, उसमें मेरे को सेटिस्फैक्शन भी नहीं मिला, ठीक है, और एग्जिट बैरियर भी बहुत आसान था, मतलब मेरे पास तीन ऑप्शन और थे, I had three more options. तो क्या मैं बोल सकता हूँ वो डिपर कैटेगरी में आती है?
फिर मान ले एक है नूडल नंबर टू, उसका यार सेटिस्फैक्शन लेवल थोड़ा ज़्यादा है, यस सेटिस्फैक्शन लेवल थोड़ा ज़्यादा है, पर इसके बावजूद मेरे पास दो ऑप्शन और हैं, मतलब आप इजीली उसमें से एग्जिट मार सकते हो। यार ठीक है अच्छा नूडल है पर मैं एग्जिट मारना चाहता हूँ, वो डिजायर कैटेगरी में आती है। एक होता है डिवोटीज, इसमें आती है मैगी, इसका सेटिस्फैक्शन लेवल भी अल्टीमेट है हाई, और इससे आप एग्जिट भी नहीं मार पाते। क्यों? क्योंकि जो बचे हुए हैं वो उतने बेहतर है नहीं। समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? वो उतने बेहतर है नहीं, इसके लेवल पे कोई कम्पीट नहीं कर रहा, हर जगह अवेलेबल होता है, ये सस्ता है, जल्दी बनता है, टेस्ट जुबान के लग चुका है, पिछले दस साल से मैं खा रहा हूँ, मेरे टेस्ट बड्स को यही खानी है, ठीक है। फिर एक होता है डिटेनीज। डिटेनीज का मतलब ये होता है कि कभी-कभी यूँ भी तो हो सकता है कि तीन ऑप्शन है ही नहीं, मान लीजिए एक ही आइसक्रीम का ऑप्शन है, तुम किसी स्टेट में रहते हो, मतलब सॉरी किसी डिस्ट्रिक्ट में रहते हो और वहाँ पे बस एक एक्स वाई जी कंपनी की आइसक्रीम मिलती है, तो अब सेटिस्फैक्शन लेवल लो है पर तुम एग्जिट नहीं कर पा रहे, तो एक तरह से तुम उसी से खुशी कर, मतलब संतुष्टि पा रहे हो। You don't have much options, तो जो एक आध ऑप्शन है उसी से आप संतुष्टि पाने की कोशिश कर रहे हो, तो वो आपकी चौथी कैटेगरी होती है। Obviously devotees is the best. तो आपका कस्टमर हमेशा सेटिस्फाइड हो और छोड़ के ना जाए, एग्जिट ऑप्शन ना हो, मतलब आपका कोई कॉम्पिटिटर ज़्यादा ना हो मार्केट में, समझ रहे हो, आप कुछ ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हो। के अंदर low satisfaction easily switch to another brand हो जाता है। डिजायरर के अंदर high satisfaction likely to not to have another ice cream, ठीक है, मतलब इसने आइसक्रीम का एग्जांपल लिया है यहाँ पे, हमने मैंने मैगी का ले लिया था। Devotees so highly satisfied that customer will never switch to another brand, जैसे मैगी हो गई। Detainees low satisfaction but no other option available, ठीक है। क्या कह रहे हो, ये तो मेरी मम्मी मेरे बारे में बोलती है, <laughs> क्या पापा बोलते हैं? बेटा आप क्या करें, जो है वो है, अब इसी से जो होगा भगवान। Every brand creates and manages the three E's: expectations, experiences, emotions. ठीक है, मान लीजिए बीएमडब्ल्यू ने एक नई गाड़ी निकाली, कुछ एक्सपेक्टेशंस होती है ना यार इसकी परफॉर्मेंस क्या होगी, इंजन कितना स्ट्रांग है, जीरो टू हंड्रेड कितनी जल्दी कर रही है, ठीक है, और पर्सनालिटी क्या है, पर्सनालिटी मतलब दिखने में कैसी है, फर्स्ट इंप्रेशन कैसा जा रहा है, पीछे से कैसी है, आगे से कैसी है। एक्सपीरियंस, एक्चुअल ब्रांड इंटरेक्शन, मतलब मान लो तुम उनके शोरूम में जाते हो, जैसे मैं एक बार मर्सिडीज में गया था और उनके पास कार अवेलेबल भी नहीं थी वो, तो उन्होंने पता है क्या किया, मैनेजर के पास वही गाड़ी थी उनके, मैनेजर ने अपनी गाड़ी दी कि यार आप टेस्ट ड्राइव करके जरूर जाओगे, ऐसे मत जाना। मेरे को बड़ा अच्छा लगा, गाड़ी ढूंढ के लिए आए एकदम से मेरे लिए, तो वो आपका ब्रांड इंटरेक्शन स्ट्रांग हो गया। फिर इवेंट्स एंड आउटकम्स, बीच बीच में इवेंट्स एंड आउटकम्स, कभी कभी देखते हो मॉल में जाके बीएमडब्ल्यू खड़ा हो जाएगा और इवेंट ऑर्गेनाइज करा देंगे, तो वो आपके एक्सपीरियंसेस। फिर emotions, how people feel before, during and after using a brand. BMW, Mercedes, before तो आपको पता ही है कैसा फील करते हो, सपने जैसा, काश मिल जाए। ड्यूरिंग, ओहो स्वाद आ गया। And after using a brand, मैं कुछ बोलूँगा नहीं, ठीक है, मतलब स्वाद आ गया, पर मेरा मानना यह है कि एक पॉइंट के बाद कितनी महंगी चीज़ हो उससे उतना स्वाद नहीं आ रहा होता है, ठीक है, मतलब फिर खर्चे भी होते हैं, इनकी इंश्योरेंस महंगी होती है, इन, इनका शीशा टूटेगा तो पता चलेगा ओहो ये तो दो लाख का खर्चा है। <laughs> तो आ, आगे चलते हैं। ब्रांड बिहेवियर, क्या तुम्हें पता है तुमने 66 स्लाइड्स कवर कर ली हैं? This is the last slide.
अब इसके बाद मेरा स्पॉन्टी वाला फेज स्टार्ट होगा। यस, फाइनली स्लाइड्स खत्म, अब मैं बोल पाऊंगा जो मुझे बोलना था। Planned behaviour in the relationship journey. Sponty मतलब स्पॉन्टेनियस टॉक्स। मैं तो स्पॉन्टी मेरा बेस्ट जाता है, बी इट सेमिनार, मुझे लगता है आपको। और ये चीज़ मुझे एक व्यक्ति ने सिखाई थी जब मेरा फर्स्ट सेमिनार हुआ था बीकानेर के अंदर, तो मैं थोड़ा नर्वस था। तो वहाँ पे ऑलरेडी एक वो कुछ लोग नहीं होते यार जो कि स्टेज के होस्ट होते हैं, तो वो व्यक्ति लगभग 40-45 साल का था और उसका काम होस्टिंग ही था। उसको पैसे देके सिर्फ फंक्शन को होस्ट करने के लिए बुलाया गया कि देवियों और सज्जनों, अगले जो हमारा प्राइज है ये मिलता है सबसे अच्छे नंबर लाने वाले, मतलब इस टाइप से वो होस्ट कर रहा था। तो मैं जाके यार मेरे को थोड़ा नर्वसनेस हो रहा है, आप बताओ कुछ। उसने कहा हमेशा स्टा-, याद रखो कि कहाँ से तुम्हें स्टार्ट करना है और कहाँ पे तुम्हें एंड करना है, ये दो चीज़ें तुम्हें पता होनी चाहिए बस। किस चीज़ से स्टार्ट करना है, किस पॉइंट पे एंड करना है, और बीच की जो जर्नी है वो तो तुम्हारी खुद की है। तो वो तुम पन्ने पे मत लिखो कि क्या मैं बोलूँगा, वो स्पॉन्टी दो। एक पॉइंट के बाद तुम बहुत अच्छे स्पॉन्टी में जोड़ पाओगे, और वो एक फैक्ट है। चार चार पाँच पाँच घंटे के सेमिनार लेता हूँ विदाउट एनी प्रिपरेशन। शायद ये फर्स्ट टाइम हुआ होगा कल और आज जब मैं स्लाइड्स बना के तुम्हारे पास आया हूँ, वो भी इसलिए क्योंकि कुछ एग्जाम्पल्स वगैरह, वरना ये चीज़ मैं हाथों से लिखता 60 स्लाइड्स तो पता चला 10 घंटे में क्लास खत्म हो रही है और सब सबने मुंह पर कर दिया, टांगे ऊपर हैं सबकी। तो planned behaviour in the relationship journey, सबसे पहले डिस्कवरी। दोबारा वही चीज़ हो रही है यार, नेहा राहुल वाला एग्जाम्पल। डिस्कवरी, तुम बोलते हो आई एम क्यूरियस, कस्टमर का रिस्पॉन्स आता है आई एम क्यूरियस। फिर आता है कंपेनियनशिप, आई एम एक्साइटेड, मतलब एक दो बार आप बाहर घूमने फिरने चले गए, दोस्ती वोस्ती कर रहे हो, दोस्ती वाला फेस चल रहा है, ठीक है, गप्पे वप्पे मारे हो, हो ही सब फैनी, पर्सनैलिटी कितनी अच्छी है, कोई चीज़ मैटर नहीं करती यार अपने, है ना, पहले पैरों पे खड़े हो, औकात बनाओ, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। इन फालतू चीज़ों में बिलीव मत करने लग जाना। पर्सनैलिटी वगैरह ये सब सुनने में अच्छा लगता है, जब कल को शादियाँ हो रही होंगी उसके पापा नहीं देखेंगे कितने फनी जोक मारते हो तुम, समझ रहे हो ना, वो ये देखेंगे ओहो पर्सनैलिटी <laughs> और पर्सनैलिटी बदल सकती है। अभी पढ़ाऊँ किताब, अभी मैं देता, मैं, मैं बुक ही पढ़ रहा था, मेरे को इतनी हंसी आ रही थी क्योंकि मेरे दिमाग में बार बार वो आइडिया आ रहा, किसी कॉमेडियन ने चला रखा था, किसी लड़की से पूछा आपको सबसे अच्छा क्या लगता है, आई लाइक द पर्सनैलिटी. और फिर मैंने ये पढ़ा, पर्सनैलिटी इजंट परमानेंट। <laughs> मैंने कहा ये किताब मेरे को पढ़नी है, ये किताब तो पढ़नी है मेरे को, और काफ़ी अच्छी किताब थी ये। तो मैंने कहा वाह। एक्सक्लूसिविटी, एक्सक्लूसिविटी का मतलब आई एम कमिटेड। अब आप भाई कमिटमेंट वाले रिश्ते में आ गए हो, ठीक है। Express gratitude, make every contact special, reward the extras. फिर होती है belonging, be proactive, I am fulfilled, मतलब ठीक है, माइलस्टोन भी यूजफुल, I am delight. मतलब आप 5 लोगों के सामने तारीफ और कर रहे हो, वाह वॉशिंग पाउडर निरमा क्या बढ़िया, दूध सी सफेदी निरमा से आए, रंगीन कपड़ा खिल खिल जाए। तो आप 5 लोगों के सामने गाना गा रहे हो, जैसे कि मैं अब आप सभी लोगों के सामने रात को 12 बजे गाना गा रहा हूँ। Okay, now will be moving to the next topic of today's seminar. ठीक है, now will be moving to the next topic of today's seminar, right. मैं पानी की बोतल लेके आ जाता हूँ, थोड़ा सा गला पी ले, गला पी लेते हैं भाई साहब। देख रहे हो शब्द का मिश्रण जो हो रहा है आज।
Great, let's start, let's rewrite our story. यहाँ पे कितने लोग हैं जो शाई हैं, तो कुछ पोल कर लेते हैं, मुझे भी कुछ स्टैट्स पता चल जाएंगे अगले साल जिन बच्चों को पढ़ाएं तो मेरे को पता हो पहले से। Right, okay, let's do a poll. Poll का ऑप्शन क्यों नहीं दे रहा मुझे? अच्छा, ऑलरेडी एक पोल चल रहा था। ओहो, इतनी देर से एक पोल चल रहा था। मैं अभी जो हैं इंट्रोवर्ट, शाई हैं, वो ट्रू पे कर देना। शर्म आती है स्टेज के ऊपर खड़े होकर बोलने या पांच लोगों के सामने क्लास के आगे खोल बोलने में। ओ भाई साहब, अस्सी प्रतिशत लोग शाई हैं। ठीक है, अब एक फैक्ट बता दो जनाब, क्या मैंने अभी आपको बताया था एक करोड़ जो मिलियनेयर्स थे, यस, एक करोड़ कितने थे जिन्होंने मिलियन डॉलर कमा रखा है, और इन एक करोड़ में से नब्बे लाख लोग जो थे वो Startup और बिजनेस टाइप के करते थे। और आपको पता है एंटरप्रेन्योर की सबसे तगड़ी स्किल क्या होती है? Communication skill. और ये हर जगह कॉमन है, चाहे आपको लीडरशिप हो, आप अपनी कंपनी को लीड कर रहे हो, ठीक है, अपनी टीम को लीड कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए आप अपने बंदों से कैसे कम्युनिकेट करो, आपको कहीं से पैसा उठाना है तब आपको पता होना चाहिए, ठीक है, आपको रॉ मटेरियल उठाना है, कुछ भी निकालना है, आपको बातें करनी आनी चाहिए, ठीक है, आपको बोरिंग बंदे नहीं होने चाहिए। क्या कल ही मैंने बताया था एक चीज़ होती थी बी अ गुड लिसनर, आज के दिन वो चेंज हो चुकी है। You also have to be a good speaker. ऐसा ना हो कि दो लोग बैठे हैं, अगला व्यक्ति बोल नहीं रहा और ऑकवर्ड हो गया। आप ये नहीं चाहते एक बिजनेस डील के अंदर अगला नहीं बोल रहा तो आपको स्पीकर होना चाहिए। You have to make things interesting, yes और नो। सो मैंने कहा ओके, तो अगर अस्सी प्रतिशत लोग बात नहीं कर रहे तो क्या मैं बोल नहीं सकता आपने बचे हुए बीस प्रतिशत लोगों के लिए गेम और आसान कर दिया, इनके लिए आसान है। देख रहे हो कैसे कंपटीशन हटता है। तो इसका मतलब ये नहीं है यार कि आपका इंट्रोवर्ट पर्सनालिटी परमानेंट है। एक छोटा सा एग्जांपल दूं, एक लड़की थी यार, ठीक है, दो हज़ार आठ में क्राइसिस आया था, इकोनॉमिक क्राइसिस, आपको पता हो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर। इस लड़के का नाम था वेनेसा, ठीक है, और इसने अप-, इसकी जॉब यार उसके अंदर चली गई थी। और फिर जब आदमी घर में बैठा होता है, इसने अपने आप से पूछा कि मैं अपनी लाइफ में कर क्या रही हूँ, क्या मेरे पास वो सारे हैं। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट ज़्यादा नहीं बताऊंगा, इसने माउंटेन क्लाइंबर बन गई है। और ये ऐसी माउंटेन क्लाइंबर बनी कि इसके हाथ काफ़ी सारे आज के दिन Guinness world of book records हैं। के टू, के टू को जानते हो यार, हमारे इंडिया के अंदर आता है, पूरी की पूरी मूवी बनी है हमारे बॉलीवुड में इसके ऊपर। इसे पूरी वर्ल्ड की सबसे मुश्किल पहाड़ी कहा जाता है, पूरी वर्ल्ड की सबसे मुश्किल पहाड़ी कहा जाता है, और इस पर ये चढ़ी हुई है। तो जो एक ऐसी लड़की जो पूरे टाइम कंपनी के अंदर यार लगी पड़ी थी, पैसा पैसा पैसा, समहाउ मैं पचास हज़ार कमाती हूँ, कैसे इसको साठ हज़ार करूँ। उस व्यक्ति ने सब कुछ अपना काम छोड़ा, माउंटेनियरिंग करती है। आज के दिन इसका मेन ये है कि मैं बाकी लोगों की लाइफ कैसे बेहतर बना सकती हूँ, सारा चीज़ उसके ऊपर लगा रखा है, राइट। तो।
मैं अभी बहुत सारे है ना आपको किस्से सुनाऊँगा, जैसे आपको लगेगा कि एक तो पहले मेरे को देख लो यार, ठीक है, जो ये व्यक्ति आज का सेमिनार ले रहा है, एक वीडियो है, अब यहाँ पे स्क्रीन स्विच करने का ऑप्शन होता है ना, तो मैं तुम्हें एक फर्स्ट वीडियो दिखाता जो मेरे चैनल पर डला हुआ है, शायद आपने देखा होगा, राइट। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, पहला, पर्सनालिटी इज फिक्स्ड, <laughs> बहुत बड़ा मिथ है ये। Second, personality comes from past, ऐसा कुछ नहीं है, मेरा पास्ट बहुत डार्क था इसलिए मैं ऐसा हूँ। सुनो भाई, पर्सनालिटी, हाँ उसका भी कंट्रीब्यूशन है, आपके जो पास्ट ट्रॉमाज रहे हैं वो आपको पर्सनालिटी बिल्डिंग में उनका कंट्रीब्यूशन होता है, पर आप सब कुछ उन पे नहीं कर सकते। मस्ट बी व्हाट डिस्कवर्ड. लोग कहते हैं ना यार, अपनी पर्सनालिटी को डिस्कवर करो, अपनी पर्सनालिटी को डिस्कवर करो, देखो आपके अंदर कौन से टैलेंट छुपे हुए हैं और वही आपका पैशन बनेंगे। ये बकवास है, इससे बड़ी बकवास मैंने सुनी नहीं आज तक, ठीक है। रास्ता उल्टा होता है। आप सबसे पहले ढूंढते हो पर्पस, मेरा लाइफ में पर्पस क्या है, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके लिए मैं सफ़र करना चाहूँगा। टू सफ़र, ये होता है पैशन का असली मतलब, लैटिन शब्द है ये। ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके लिए मैं सफ़र करना चाहूँगा, और वो है उससे आपका एक प्रोसेस बनेगा, ठीक है। और प्रोसेस से पहले आपका एक गोल बनेगा, यार मेरे को ये चीज़ करनी है, और उस गोल को करने के लिए आप एक प्रोसेस बनाओगे, यार रोज़ मेरे को छः घंटे पढ़ना है, रोज़ मेरे को आठ घंटे पढ़ना है, और वो प्रोसेस आपकी पर्सनालिटी बनाता है। ये समझ में आ गई? उल्टा है रास्ता। दोबारा रिपीट करूं, पहले आप देखते हो यार ऐसा कौन सा दुनिया का दर्द है जो मैं दूर कर सकता हूं, क्या मैं एक ऐप अच्छा बना सकता हूं, क्या मैं डॉक्टर बन के दूर करना चाहता हूं, क्या मैं एक बहुत बढ़िया सिविल इंजीनियर बनना चाहता हूं, क्या मैं सिंगर बन के लोगों को एंटरटेन करना चाहता हूं, क्या मैं कॉमेडियन बनना चाहता हूं। आप एक पर्पस देखते हो जिसके लिए आपकी लाइफ वर्थ इट हो, जिसके लिए आप सफर करना चाहते हो। फिर आप गोल बनाते हो। गोल और विजन के बीच में यार आपको पता है क्या है, ड्रीम और गोल के बीच में क्या फर्क है? आप जब एक डेट दे देते हो ना कि दो महीने बाद मेरे को ये करना है, वो चीज़ गोल बन जाती है। When you give a date to a particular dream और vision, then it becomes a goal. Deadline दे देते हो बेसिकली। फिर आप एक प्रोसेस करते हो, यार दिन का सात घंटे पढ़ना है या ये ये चीज़ें करनी है, और वो प्रोसेस आपकी पर्सनालिटी बिल्ड करता है। यार ये एक हार्ड वर्किंग बंदा है, या फिर ये इंट्रोवर्ट है, या ये कैसा व्यक्ति है। चीज़ समझ में आ रही है? This is very important if you are able to understand this. क्या आपने ये देखा people keep changing industries in search of their passion? एक जॉब छोड़ देंगे, शायद दूसरे में मजा है, शायद तीसरे में मजा है, चौथे में। आप ऐसे नहीं करते, दैट इज वेरी रॉन्ग. आप काम डिसाइड कर लो क्या करना है और उसके लिए आप पीछे भागते हो, वो प्रोसेस आपकी पर्सनालिटी अकॉर्डिंगली बना देगा। यस और नो? हाँ जी, दैट्स इट, दैट्स इट.
इनफैक्ट स्टेज का ही एग्जांपल ले लेते हैं। आपने से 20% लोग हैं जिन्होंने कहा कि यार वो स्टेज पे बोल सकते हैं, 80% लोग स्टेज पे नहीं बोल सकते। अब मुझे पहले बताओ, आप पहले स्टेज पे खड़े होगे, पहली बार जाओगे, डरोगे, फिर दोबारा जाओगे, तिबारा जाओगे, चार बार जाओगे, पांच बार जब प्रैक्टिस हो जाएगी, क्या मैं बोल सकता हूँ आप खुद इंट्रोवर्ट वाले फेस से बाहर आ गए, फिर आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। यस, तो वही है। और फिर आपकी पर्सनालिटी बदल गई, दैट्स इट. तो यहाँ पे एक चीज़ लिखो, चाहे हम पर्सनालिटी की बात करें, चाहे हम पैशन की बात करें, चाहे हम इंस्पिरेशन की बात करें, इंस्पिरेशन कहाँ से आएगा, चाहे आप मोटिवेशन की बात करो, चाहे आप कॉन्फिडेंस की बात करो, they all are by products, they all are by products of our decision कि मैंने अपने लिए क्या गोल सेट किया है और उसके अकॉर्डिंग मैं काम कर रहा हूं क्या। मान लो तुम शाय हो तो तुम क्या कर सकते हो, शीशे के आगे बोल सकते हो, स्टेज पे बोल सकते हो, वीडियो बना के डाल सकते हो। तो वो आपने कुछ डिसीजन लिए कि यार ओके मेरे को ये वीडियो डालना है, या फिर मैं ये शीशे के आगे खड़ा हूंगा, या फिर मैं मोबाइल के आगे खड़ा होकर बोलूंगा 10 मिनट और अपना वीडियो खुद देखूंगा। अब उस डिसीजन से आप जब रोज दो दो तीन तीन दिन करोगे, आप मोटिवेट खुद होते जाते हो, विद टाइम पैशन बन जाता है वो आपका, विद टाइम आपकी वो पर्सनैलिटी भी बदल देता है, आप कॉन्फिडेंट भी हो जाते हो। और मेरे केस में तो ये चीज़ एकदम एप्लीकेबल है। मैंने सोचा था कि ओके यार मैं कैमरा पे या यूट्यूब पे कुछ वीडियो बनाऊंगा तो मेरी शायद बोलने की स्किल्स इंप्रूव होंगी। धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बनना स्टार्ट हुआ, जब कॉन्फिडेंस बन गया तो मोटिवेशन आना स्टार्ट हो गया, मोटिवेशन अंदर से इंस्पिरेशन आने लग गई, चीज़ पैशन बन गई, वो पर्सनैलिटी बन गई। तो अब मेरे बायो में सबसे पहले टेडेक्स स्पीकर लिखा होता है, जहाँ पे पहले मैं कुछ और लिखता, मतलब पहले पेज पे टांगे हिलाने हिल, हिलने वाले बच्चा, मतलब वो, वो सबकी टांगे हिलती हैं पहली बार में, ठीक है। तो they all are by product of your decision. कहीं बहुत अच्छी जगह मैंने पढ़ा था, दिन में 3 डिसीजन अच्छे से ले लेना, दिन में 3 डिसीजन अच्छे से ले लेना। जैसे कि मेरे को आज दिन में 10 काम करने थे, पर मैंने कहा सबसे 3 स्पेशल काम कौन से हैं वो कर लो आज। तो आज मैंने सोचा था आप लोगों के लिए पीपीटी वगैरह बने, तो मैंने टॉप पे दिया <laughs> सेमिनार के लिए काम करूंगा आज मैं, आज मैं प्रॉपर प्यारा सेमिनार के लिए। मुझे पता था वरना बोर हो जाएंगे, मैं हाथ से लिखूंगा तो। और कल मेरा पेन भी चलना बंद हो गया था, तो मेरे दिमाग में यूँ था पता नहीं पेन चलेगा नहीं चलेगा, कुछ होना चाहिए मेरे पास, ठीक है। फिर यूँ था कि सेमिनार के लिए मेरे को लोगों को बुलाना है, तो एक अनाउंसमेंट वीडियो बनाना है, ठीक है। और थर्ड काम मेरे कुछ और थे, वो, वो, वो यहाँ पे लिखने की जरूरत है नहीं, ठीक है। But it was not Neha, इससे पहले कि तुम नेहा लिखो, ठीक है। <laughs> काम था वो, टाइम पास नहीं था। तो ये आपके 3-4 काम हुए, ठीक है। फिर मेरे पास एक बूस्टर वीडियो आया, बूस्टर इन द सेंस आपके जेईई मेंस से रिलेटेड हमने एक पूरा सर्वे निकाला है कि 19-20 के अंदर सबसे ईजी चैप्टर्स कौन से हैं, लास्ट के 10-15 दिन में ये चैप्टर पढ़ोगे तो ये 20-30 नंबर आ सकते हैं आपके, ठीक है, अगर मैथ्स बहुत ही वीक है तो। वो वीडियो आज शूट नहीं हो पाया क्योंकि वो चौथी पांचवी प्रायोरिटी पे था।
ये सिर्फ तीन चीज़ें हुई, राइट। आप हमेशा डिसाइड करो क्या चीज़ें आपको करनी है और दिन की तीन चीज़ें कर लो यार। ये मैंने कल भी आपको शायद बताया था, अगर आपके दिन में दस काम है, उनमें से जो दो काम है ना और आठ काम है, दो काम ही है सबसे इंपॉर्टेंट, बाकी आठ के कांटा लगा दोगे ना तब भी आपके लाइफ में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। ये रिसर्च है। जो आपका ट्वेंटी परसेंट काम है ना दिन का, जो आपका ट्वेंटी परसेंट काम है वही आपका नाइन्टी परसेंट आउटपुट लेके आता है। बाकी तो बस ऐसे ही टाइम पास हम करते रहते हैं, क्योंकि वो मेन काम करने से डर लगता है, तो बाकियों में अपना छाँव ढूंढते रहते हैं। ठीक है, फोर फैक्टर्स जिससे पर्सनालिटी अफेक्ट होती है। Four factors that affect personality. ऐसे ही सोच के बताओ क्या हो सकती हैं, खुद सोचो, ऐसे रफ में साइड में लिखो क्या क्या लगता है, ऐसे क्या से चार रीजन रहे हैं जिससे आपको पर्सनालिटी में फ़र्क आया है। क्या मैं बोल सकता हूँ शायद पास्ट ट्रॉमा, सबसे पहले शायद आप ये बोलोगे मेरा जो इतिहास रहा है भैया आपको पता नहीं, ओके पास्ट ट्रॉमा शायद हो सकता है। फिर एक होता है आइडेंटिटी नैरेटिव। भैया ये क्या है? आप कभी-कभी खुद अपने आप को बोलने लग जाते हो ना यार मैं स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा हूँ, मैं बहुत अच्छा हूँ स्पोर्ट्स में यार, या फिर अगर मैं किसी चीज़ के पीछे पड़ गया तो मैं डेफिनेटली कर लूँगा उसे, यस, या फिर यार मेरे को तो बहुत डर लगता है, मैं तो डरपोक हूँ। चाहे आप मन में बात कर रहे हो, ये आप अपने लिए एक नैरेटिव सोच लेते हो। हर एक के बारे में डिटेल में बात करेंगे। थर्ड होता है सबकॉन्शियस, ठीक है, और चौथा बताओ एनवायरनमेंट, किस एनवायरनमेंट में आप रहे हो। अब हर एक के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं, हर एक के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। पोस्ट ट्रॉमा का मतलब क्या है यार? कोई भी ट्रॉमा हो सकता है, हो सकता है आपके बचपन में किसी में टेस्ट में नंबर कम आए हो, हो सकता है अंधेरे में बंद कर दिया हो किसी ने, डर ज़्यादा लगता है इसलिए आपको, हो सकता है किसी बच्चों ने मजाक उड़ाया बचपन में, जो भी चीज़ें। पोस्ट ट्रॉमा से अगर आपको निकलना है, आपको चाहिए एक टीम, एक ऐसी टीम जो आपको हमेशा इनकरेज करे, वो आपकी मम्मी हो, पापा हो या आप खुद हो उस टीम में, चाहे आप अकेले व्यक्ति हो जो खुद ही को कर रहा है मोटिवेट, इनकरेज कर रहा है क्या, किस चीज़ के लिए, to do better thing, to get out of it. आपको कोई चाहिए जो आपको बोल सके यार कोई नहीं, बड़ा भाई है, ये चीज़ें होती रहती हैं, आपको, आपको इनकरेज करे ऑफ अ पावरफुल फ्यूचर, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ शायद मैं एक बेटर पॉजिटिव या पॉसिबल फ्यूचर आपको दिखा सकूँ, जो कि बहुत ईजिली पॉसिबल अगर आप कुछ चीज़ें करो तो, ठीक है। तो आपको लाइफ में ऐसे इंडिविजुअल चाहिए। ये किताबें भी आपका काम कर सकती हैं, वो रीड राइट बुक्स, ठीक है, घर में कोई इंडिविजुअल्स हो सकते हैं, सोशल मीडिया, कुछ भी आप इस्तेमाल करो, ग्रेट। सेकंड होता है आइडेंटिटी नैरेटिव। आइडेंटिटी नैरेटिव, एक यहाँ पे स्टोरी सुनाता हूँ। एक व्यक्ति था यार, ठीक है, उसको स्मोकिंग का एडिक्ट था, वो कंपनी का फाउंडर था, स्मोकिंग का एडिक्ट था वो। तो उसने स्मोकिंग पता है कैसे छोड़ी? उसने हर व्यक्ति को ये बोलना स्टार्ट कर दिया, मैं तो स्मोक ही नहीं करता।
मैं तो स्मोक ही नहीं करता, मैं तो स्मोक करता ही नहीं, मैं तो पहले भी नहीं करता था, आज भी नहीं करता। मुझे बताओ, क्या मैं बोल सकता हूँ हमारा पास्ट एक फिक्शन है? फिक्शन का मतलब जानते हो? हैरी पॉटर एक फिक्शन है, गेम ऑफ थ्रोन एक फिक्शन है, झूठी कहानियाँ, मतलब बस आपने बना ली दिमाग में। आपका पास्ट भी तो एक फिक्शन है। आप बोलोगे भैया फिक्शन कहाँ, वो तो फैक्ट है। मैंने कहा नहीं, क्या अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से आपके पास्ट को नहीं देख सकते? Positive point of view, negative point of view, आप जैसा सोचोगे वैसा आपका पास्ट हो जाता है। हाँ या ना? तो मुस-, मैंने कहा क्या आप अपने पास्ट को फिक्शन नहीं बना सकते? बना सकते हो। तो उस व्यक्ति ने क्या किया, वो अपने आप को बोलने लग गया मैं तो पहले करता ही नहीं था ये, और इतना बोला इतना बोला, हर एक व्यक्ति को बोला, वो उसकी रियलिटी बन गई। और ऐसे उसने सिगरेट छोड़ी, जिसके अंदर निकोटीन का यार बोलते हैं बहुत स्ट्रांग लत होती है लोगों की, उसने वो बस ऐसे ही छोड़ दी बिना कोई ट्रीटमेंट के। तो अगर आपके पास्ट में कम नंबर आते थे तो बोलो मेरे तो बहुत बढ़िया नंबर आते हैं, मेरे तो कभी गंदे आए ही नहीं, मैं तो कभी गंदे आए नहीं। यस और नो? Imagine your future. इसमें तो मेरा बहुत स्ट्रांग बिलीव है। आज मैं दस रुपये का आदमी हूँ, सौ रुपये का आदमी कैसे अपनी लाइफस्टाइल जीता है, मैं वैसे जीने लग जाता हूँ माइंड के अंदर। मतलब ये नहीं मैं खर्चे दस गुना कर रहा हूँ, उसका मतलब ये कि मैं काम वैसे करने लग जाता हूँ कि वो व्यक्ति कैसे सोचता, वो व्यक्ति कैसे रहता, वो व्यक्ति कैसे बिहेव करता, रिस्पॉन्ड करता, वैसे वो आपकी रियलिटी बन जाती है फिर, क्योंकि आप पूरे दिन में उसी के बारे में सोचते हो। थर्ड होता है subconscious. Will power isn't enough. जो विल पावर होती है कि यार अंदर विल पावर होनी चाहिए, वो इनफ नहीं है। तो और क्या लेके आए? Physical changes are required. भैया बॉडी में नहीं, नहीं, अपने एनवायरनमेंट में फिजिकल चेंजेस, ठीक है। जैसे कि छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ, काफ़ी लोग चैरिटी करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है तीसरे वाला। काफ़ी लोग चैरिटी करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि यार शायद उनके पास जो है ज़िंदगी में वो जितना डिजर्व करते हैं उससे ज़्यादा है। तो जो एक्सेस होता है उसको वो ऐसे चैरिटी में डाल देते हैं, और कल को उनके साथ लाइफ में और चीज़ें बेटर होती हैं तो वो अपने आप को बोलते हैं I am a good person, since I am a good person so therefore good things are happening to me. Are you getting a point? If you help someone out तो you get good feelings about yourself and that somehow changes you from inside. Yes, आज के दिन तुम्हारे पास पैसे नहीं है but still you can help someone at certain level, जितने भी आपके कर सकते हो, and that will make you feel good about yourself. And आप सोचते हो हाँ यार देख मैंने ये चीज़ करी, तब आप अंदर से थोड़ा बदलते हो। सिर्फ विल पावर नहीं कि मेरे को, आपको कुछ फिजिकल चेंजेस भी करने हैं। अब इसमें यार बहुत डेप्थ में, मैं डेप्थ में जाना नहीं चाहता। जैसे कुछ लोग तो फास्टिंग भी करते हैं फिजिकल चेंजेस के लिए, पर वो चीज़ ज़्यादा अब सेंस बनाएगी नहीं अभी सेमिनार लेवल पे यहाँ पे कि वो ब्रेकफास्ट स्किप कर रहे हैं, या फिर कुछ लोगों का ऐसा होता है कि सात दिन में एक दिन का फास्ट ज़रूर करेंगे, या ज़्यादा नहीं तो एक महीने में एक दिन का फास्ट ज़रूर करेंगे, जिससे सिस्टम क्लीन हो जाए, सिस्टम पूरे टाइम चलता ना रहे, उस दिन रेस्ट हो गया आपका, राइट। इस तरह की चीज़ें पर मैं वहाँ पर डेप्थ में नहीं जाना चाहता। फोर्थ हम पकड़ते हैं, इससे आप अभी तक ये समझो सिर्फ charity, if you can do something good to others please do, that will make you feel good about yourself. वो बहुत ज़रूरी होती है सबकॉन्शियस लेवल पे आप अपने बारे में अच्छा सोचो।
If we don't control our environment, the environment will control us. If you are not controlling your environment, the environment will control you. अगर आपका अपने मोबाइल पे कंट्रोल नहीं है तो मोबाइल आपको कंट्रोल करेगा। अगर आपका सोसाइटी पे कंट्रोल नहीं है, सोसाइटी आपको कंट्रोल करेगी। ठीक, समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? तो इसमें यार एनवायरनमेंट वाला फेज मेरे को सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि वहाँ पे आप सबसे ज़्यादा काम कर सकते हो। पोस्टर लगाओ, रिमाइंडर लगाओ, ठीक है, अपने गोल्स के। यूजुअली कॉलेज में बच्चे पता है किस चीज़ के पोस्टर लगाते हैं? बाइक के लगा लिए, किसी हीरो एक्टर वगैरह के लगा लिए। लगाओ अपने गोल्स के कि आपको लाइफ में क्या करना है। नेहा के यही तो काम बचा है, मतलब जब मोबाइल पड़ा है तो तुम नेहा के पोस्टर क्यों लगाओगे भाई साहब? मतलब बेटा तुमने नहीं देखे क्या? Boost is the secret of my energy है, नहीं पिया बचपन में तुमने? फिर होता है स्ट्रेटेजिक इग्नोरेंस। दुनिया में बहुत कूड़ा है, आपको इंटेंशनली गार्बेज को साइड में करना है। समझ में आया? विश्वास नहीं हो रहा, just open Instagram reels, and luckily TikTok is not there, otherwise you would have known कि 100 क्रिएटर हैं तो 2-4 ही अच्छे हैं, बाकी कंटेंट स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से अच्छा नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कंटेंट गलत है, पर स्टूडेंट पर्सपेक्टिव से तो बिल्कुल काम का नहीं है। येस और नो? मैंने कहा हाँ। तो ignore garbage, this is very important. Third, forcing function. Forcing function का मतलब आप अपने आप को फोर्स करते हो कुछ चीज़ करने के लिए। जैसे आप डेडलाइन ले आओगे, टाइम कंस्ट्रेंट्स, डेडलाइन डालो अपने सिस्टम के अंदर, ये काम मेरे को इतनी देर में करना है, ठीक है। Be absorbed in what you do, जो काम कर रहे हो उसमें डूब जाओ। भैया जेई के अंदर नहीं डूब सकता, डूबो ना, डूबने के लिए कह रहा हूँ, उड़ने के लिए थोड़ा ना कह रहा हूँ, डूबना है, डूबो, वर्थ इट है वो। डूबोगे तब कल उड़ पाओगे। मतलब बड़ी अजीब सी चीज़ लगेगी, पर मेहनत करनी पड़ेगी यार, स्ट्रगल करनी पड़ेगी। मैंने एक बार एक कहीं पे पढ़ा था कि लाइफ में स्ट्रगल इतनी इंपॉर्टेंट है, मैं सोफे पे नहीं बैठता हूँ, कुर्सी पे बैठता हूँ। बल्कि मैं सोफा मतलब मेरे को बड़ी स्टूपिड सी चीज़ लगी वो, ठीक है, किसी ने बोली थी, पर इतनी स्ट्रगल इंपॉर्टेंट है। किसने बोली थी? शाहरुख खान ने बोली थी, ठीक है, मजाक से हटके शाहरुख खान ने कही थी। उसने कहा था मैं रिक्लाइनर पे बैठता हूँ तो सीट पीछे नहीं करता हूँ, क्योंकि struggle is important. Yes, so it is true. आप मेहनत नहीं मारोगे तो आप एवरेज बन जाओगे। यस, दो तीन यार कॉन्सेप्ट है। मीडियोकर सुना है आपने? मीडियोकर, मीडियोकर का मतलब ये नहीं होता जो पैसे कम कमाता है। मान लो किसी के पास 100 करोड़ रुपए हैं, पर आज के दिन वो सोचता है अब मेरे को और नहीं कमाने, वो व्यक्ति मीडियोकर है। जो बीच में आके रुक जाए और आगे की ग्रोथ के बारे में नहीं सोचता, वो व्यक्ति मीडियोकर है। पर हम उसको पैसे के साथ रिलेट कर लेते हैं। हो सकता है आज के दिन आपके पास बैंक बैलेंस में 1000 रुपए हैं, पर आपकी सोच है कि यार ऊपर चीर फाड़ के निकलना है, ठीक है। मैं अभी एक वीडियो देख रहा था, आ, उसमें लिखा था, एक इन्वेस्टर था जो जेफ बेजोस के बारे में बोल रहा था कि आज से 25 साल पहले जेफ बेजोस मेरे पास आया और बोला कि मुझे यार पैसा इन्वेस्ट कर दो मेरे में, मैं एक गराज के अंदर बुक स्टोर खोलना चाहता हूँ और उसको ऑनलाइन बेचूंगा। तो आप इसको सुनते हो तो यूँ नहीं लगता यार क्या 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 बकवास बोल रहा है। एंड उसने कहा कि यार हंस मत मेरे ऊपर, ट्रस्ट मी, एक दिन ऐसा आएगा I will be the richest person in the world and I will get you millions, hundred, I will earn more than hundred billion dollars. आज से 25 साल पहले 100 बिलियन डॉलर जैसी कोई अमाउंट नहीं होती थी, पता है आपको? 100 बिलियन डॉलर कुछ नहीं होता था, किसी के पास थे ही नहीं। पर 25 साल बाद वो आज एक रियलिटी है। क्या मैं बोल सकता हूँ उस टाइम पे उसने खुद पे विश्वास करा है, एक ऐसा ड्रीम सोचा है जो कि शायद उस पॉइंट ऑफ व्यू से सेंस भी नहीं बनाता था। वो गराज में किताबें लेके बैठा है और 100 बिलियन पूरी पृथ्वी पे किसी ने नहीं कमाए उस टाइम, पर वो कह रहा है वो कमाएगा। तो उस लेवल का आपको ट्रस्ट करना पड़ता है। आप अपने आप को बोलते हो जनाब कि मैं कर लूंगा ये, मैं करूंगा ही करूंगा, ये मेरे साथ होगा ही होगा, मैं फोड़ूंगा इस चीज़ को। यस, आपको बोलना पड़ेगा दिन में 50 बार मैं ये काम करना चाहता हूँ। काफ़ी बार है ना ये बहुत ऐसे लेम सा लगता है, क्या बोलते रहते हो ये काम करना चाहिए। मैं बोल दूंगा 98 आने चाहिए, 98 आने चाहिए, आ जाएंगे मेरा 98 आएंगे, बोल तो 50 में। स्पीक 50 टाइम्स मेरे 98 आने चाहिए इन अ डे। होगा क्या, आप जब भी बोलोगे ना आप ऐसे खाली बोल नहीं सकते, आपका थॉट प्रोसेस जाता है कि यार 98 जाने चाहिए, पर मैं तो टीवी देख रहा हूँ, आएंगे ऐसे 98। तो आपका सेल्फ ईगो हर्ट होता है, आप कहते हो यार थोड़ा सा पढ़ लेता हूँ, थोड़ा सा पढ़ लेता हूँ। फिर आप जैसे उठते हो फिर आपने बोला यार 98 आने चाहिए, सिर्फ खाना खाऊंगा दोबारा पढ़ने जाना है मेरे को, फालतू टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। यार मेरे को 98 लाने कैसे, यार मेरे पास नोट्स तो अच्छे हैं क्या, अच्छा पहले देख लेता हूँ। फिर पता चला मेरे जैसे किसी का वीडियो देख लिया या किसी और सर का देख लिया, पता चला ये ये चीज़ें करनी है, अच्छा यार टाइम टेबल बनाना होता है, 98 लाने हैं। आप उस डायरेक्शन में सोचना धीरे धीरे स्टार्ट करते हो, पर दिन में 50 बार बोलो तो ठीक है। तो इससे पहले कि आप बोलो इससे कुछ नहीं होता, speak at least 50 times for the next 1 month and then come back और फिर बोलना नहीं भैया। इसका मतलब ये भी नहीं है एक जगह बैठ के भाई अगले एक मिनट में 50 बार बोल दिया 98 98 98 98 98 हो गया, वो वाला मैं 50 नहीं कह रहा मैं, ठीक है। और मतलब दिन में तुम्हारे 25 बार थॉट आनी चाहिए, शाम को 25 बार थॉट आनी चाहिए, ऐसे 50 होने चाहिए, ठीक है। रिमाइंडर लगा लो आफ्टर एवरी आधे घंटे का 98, ठीक है। दिन में 50, रात को सोना है तुम्हें। <laughs> वाइब समझ गए तुम, ठीक है। टॉयलेट के आगे लिख दो 98, जिस कुर्सी पे बैठते हो उस पर लिख दो 98, जिस टेबल पे पढ़ते हो उस पर लिख दो 98, जिस थाली में खाते हो उसके नीचे पन्ना नहीं, पन्ना नहीं चिपका सकते, स्क्रैच लगा के लिख दो 98 परमानेंट मार्कर से, दिखे तुम्हें 98। रोटी खाते हो उसके ऊपर लिख दो 98 थाली के ऊपर, तो जब रोटी खत्म होगी तब तुम्हें दिखेगा ओहो रोटी खत्म, 98 लाने, टीवी छोड़ के जाता हूँ। ऐसे लिख दो हर जगह 98। 99 कर लो टारगेट। जब टारगेट कर ही रहे हैं तो फिर 100 ही कर लो यार, क्योंकि 100 भी आ चुके हैं बोर्ड में तो। क्योंकि तुम 100 करते हो ना तो एक अलग लेवल ऑफ यू नहीं आता भाई, 100 मतलब कमी छोड़ ही नहीं सकता। 98 में भी व्यक्ति सोचता है 2 नंबर का मार्जिन है, 100 में छोड़ ही नहीं सकता।
गोल बड़ा लो। ट्रॉमा क्या होता है? Trauma is not something that happens to us, it is something that happens for us. Wait करूं, trauma is not something that happens to us, it is something that happens for us. जी समझ में आई? मैंने कहा यस। या आगे चलते हैं जनाब, लिख लो लिख लो, दिख रहा हूँ मैं सबको? एक चीज़ यार हमेशा याद रखना, मैं दोबारा बता देता हूँ, डिसीजंस के पैसे हैं, हार्डवर्क के पैसे नहीं है। चीज़ क्लियर है? हार्डवर्क गधा भी करते हैं, गधा नहीं, चलो एग्जांपल ले लेते हैं। एक सीईओ, क्या मैं बोल सकता हूँ वही दस बारह घंटे काम करता होगा। एक इंजीनियर, वो भी दस घंटे बारह, दो घंटे ट्रैवलिंग के, दस बारह घंटे ट्रैवलिंग। एक लेबर, क्या मैं बोल सकता हूँ वो भी आठ दस घंटे, खैर लेबर उतना काम नहीं करते, आदमी थक जाता है, फिजिकल यूज होता है, पर लगभग लगभग मैं बोल सकता हूँ सेम काम करते हैं सब। इनफैक्ट लेबर ज़्यादा ही करता होगा, फिजिकल एनर्जी ज़्यादा इस्तेमाल करता है वो। तो भाई हार्ड वर्क तो is not the answer, ये तो मेरे को पक्का श्योर हो गया। फिर क्या है? Decisions, decisions to go into new domains, decisions to take more risk. ठीक है भैया, रिस्क में तो मैं, एक तो रिस्क शब्द इतना नेगेटिव क्यों सोचते हो भाई? रिस्क का मतलब ये थोड़ी ना गरीब हो जाओगे, सड़क पे कटोरा लेके बैठे होगे, फेल हो गए तो। इतना ही कॉन्फिडेंस नहीं है क्या खुद के ऊपर कि कटोरा लेके तो नहीं बैठूंगा? वो तो होना चाहिए। कुछ भी करा दो यार, मतलब, मतलब तुम्हारे, तुम्हें एक कंपनी उठा के नहीं लेके गए तो तुम कटोरा लेके बैठोगे, वाह। तो उस कंपनी को तीन लाख रुपए कमा के दे रहा है, तब जाके वो तेरे को एक लाख रुपए दे रही है, समझ रहे हैं? तो तीन लाख का पोटेंशियल तो है तुम में। अभी अलग बात है, आप उस मार्केट में अपने आप में उस चीज़ से कैसे ले आते हो, सेम स्किल में लाते हो या चाहे किसी और स्किल में उठा के लाओ। तो decisions are very important. Life में आप क्या डिसीजंस लेते हो, बारहवीं में क्या करते हो, बारहवीं के बाद क्या करते हो, कॉलेज के दौरान क्या करते हो, कॉलेज के बाद क्या करते हो, क्या आप घर बार को कितनी अटेंशन देते हो, कितना त्याग करते हो, कितना सैक्रिफाइस करते हो, भाई की शादी छोड़ते हो, ठीक है, नेहा से दूर रहते हो, अपने ऊपर काम करते हो, जो पैसा कमाते हो खुद उसे वापस खर्च कर देते हो, फालतू चीज़ों पे करते हो या काम की चीज़ों पे करते हो, खुद की ग्रोथ पे करते हो, किस पे करते हो, ये सारे डिसीजंस हैं जो कि मैटर करते हैं। चीज़ क्लियर है? That's it. एक छोटा सा बताऊं यार, आपको शायद लग रहा होगा मैं, मैं लाइफ में बहुत एक डार्क फेज में हूँ। एक व्यक्ति था एंड्रे, एंड्रे नाम का एक लड़का हुआ करता था और वो ट्रम्पेट बजाता था। ट्रम्पेट समझते हो, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है बचपन में। और वो ट्रम्पेट इसलिए बजाता था क्योंकि उसे गुस्सा बहुत आता था। तो वो सोचता मैं ट्रम्पेट बजाऊंगा तो मैं किसी का एटलीस्ट सर नहीं फोड़ूंगा, मैं अपना गाना बजाता रहूंगा। फिर विद टाइम क्या हुआ, उसके दोस्त इस प्रकार के बने, उन्होंने हंसना स्टार्ट किया, क्या ट्रम्पेट वगैरह बजाता है, हमारे साथ चल। दोस्त भी थोड़े शैतान टाइप थे। ऐसा कुछ हुआ, उसने सोलह सत्रह साल की उम्र में किसी का सर्वर फोड़ दिया ढंग से और वो व्यक्ति मर मरा गया।
और क्योंकि उसकी यंग एज थी तो उसको उम्र कैद नहीं मिली, उसको छोटी कैद मिली। तो वो जब जेल में गया and he was a black आदमी, मतलब ठीक है, वो रेस उसकी ब्लैक थी, काला व्यक्ति था। और हुआ क्या था, जब लड़ाई हुई थी तो किसी गोरे आदमी ने उसके दोस्त को मार दिया था। तो उसको गोरे लोग बहुत गंदे लगते थे, ऐसे खुंदस आती थी। तो वो जेल के अंदर भी गोरे लोगों को पीटता रहता था। फिर उसको होता है ना, प्रिजन के अंदर भी एक गंदी प्रिजन होती है जिसमें अंधेरा होता है, कोई लाइट भी नहीं आती, पनिशमेंट के लिए प्रिजनर्स को भेजते हैं। वहाँ पे भेजा, वहाँ पे उसे एक और गोरा व्यक्ति दिखा, उसने कहा इसको तो मारूंगा मैं, <laughs> इसने एक गोरे ने मेरे दोस्त को मारा था, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। फिर वहीं पे प्लान कर रहा होता है उसको मारने का, वो उसको एक स्टोरी पता चलती है, कौन सी? Wizard of Oz. Wizard of Oz की एक कहानी थी जिसमें लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट में बताता हूँ, ठीक है। वो कहानी सुनने के बाद उसे ये पता चला कि यार इसको मार के मेरा तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, मतलब ऐसा तो है नहीं कि इसको मैं मार दूंगा और मैं दुनिया का राजा बन जाऊंगा, येस और नो। इसको मैं मारूंगा और मेरे को एक रुपये का फ़ायदा नहीं पड़ेगा, पूरी दुनिया को इनफैक्ट फ़र्क भी नहीं पड़ेगा सिवाय जिस लड़के को मैं मार रहा हूँ उसके। उस लड़के ने पढ़ाई करना स्टार्ट करा। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, उसका हार्वर्ड में एडमिशन हुआ। उसने कहा मैं एक ही कॉलेज के बारे में जानता था जो था हार्वर्ड, दुनिया का सबसे, आईआईटी भूल जाओ कुछ नहीं है, दुनिया का सबसे टॉप जो कॉलेज है उसमें उसने एडमिशन लिया। उससे पूछा वहाँ क्यों हुआ, बोला मेरे को एक ही कॉलेज का नाम पता था, हार्वर्ड। उसने जेल में बैठ के पढ़ाई करी, वो हार्वर्ड गया, हार्वर्ड से उसने स्पीच दी एमआईटी के अंदर, काफ़ी जगह उसको सेमिनार के लिए बुलाया गया। आज के दिन वो एक इंटरनेशनल पब्लिक स्पीकर है। अगर वो व्यक्ति उस प्रिजन में से निकल के हार्वर्ड में एडमिशन लेके एमआईटी में स्पीकर बन सकता है, जनाब एंड्रे नाम था उसका, A N D R E, full name याद नहीं मुझे, तो भाई तुम तो क्यों नहीं कर सकते? अब बताओ उससे ख़राब परिस्थिति है क्या तुम्हारी? नहीं है ना। तो <laughs> इतनी देर से मेरे सामने घूम रहा है, एक तो वैसे आधी बाजू में बैठा हूँ मैं आज, एक तो मच्छर मगे नहीं ना, तो ईगो हर्ट ऐसा होता है ना, मतलब मच्छर डॉज करके चला गया, कुछ जाओ अब मर जाओ, गड्ढा खोद लो अब अपने लिए। अब देखो यार, आप में से मैंने शुरुआत में ही बताया था आप लाइफ में अपना पर्पस ढूंढते हो, ठीक है। अगर ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हो पर्पस को चाहे गोल बोल दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, लगभग सेम है, थोड़ा टेक्निकल डिफरेंस है पर उसमें मत जाओ। वो, वो आपको एक प्रोसेस देते हैं और उस प्रोसेस से, ठीक है, आपके ये बाई प्रोडक्ट सारे बन रहे होते हैं, जिससे आपकी पर्सनालिटी बन रही है, कॉन्फिडेंस आ रहा है, मोटिवेशन मिल रहा है, इंस्पिरेशन आ रही है, वो बाकी सारी बकवास हो रही है, ठीक है। किसी ने पूछा भैया ये गोल कहाँ से आता है, मेरे को लाइफ का पर्पस कैसे मिलेगा? बताएं कैसे मिलेगा? तीन तरीके होते हैं। पहला होता है एक्सपोजर, आपका लाइफ में एक्सपोजर क्या रहा है, राइट। जैसे काफ़ी लोग होते हैं यार जिनको एजुकेशन नहीं मिली होती, तो उनका ये हो जाता है कि यार हमें अपनी नेक्स्ट जनरेशन को ज़रूर देना है, ज़्यादा दिमाग में होगा तो यूँ सोचेगा बहुतों को पढ़ाना है, ठीक है। मेरा ये नहीं था ऑल्दो। काफ़ियों के यूँ होगा कि यार उनके साथ बचपन में बहुत ख़राब चीज़ें हुई हैं तो उसके अगेंस्ट वो चीज़ें कुछ कर रहे होंगे, समझ रहे हो, व्हाट इज़ योर एक्सपोजर.
ठीक है, जैसे कि एक बहुत बड़ा एक शेफ़ है जिसका अगर यहाँ पे आप एग्जांपल लेना चाहो तो ले सकते हो। एक फेमस अमेरिकन शेफ़ था जिसका नाम था चार्ली, फुल नेम मुझे याद नहीं, सॉरी, चार्ली नाम था इस व्यक्ति का। इससे पूछा गया यार आप शेफ़ क्यों बने ज़िंदगी में? बोला मैं फैश इसलिए बना क्योंकि यार मैं बचपन में मैं अंडरफेड था हमेशा, ठीक है, खाना नहीं मिलता था मुझे बचपन में। अंडरफेड, अंडरफेड, शेफ, शेफ नहीं पता जो खाना बनाता है, शेफ, फैश बोल दिया क्या मैंने गलती से, सॉरी, अटक रही है जुबान आज मेरी। तो फेमस अमेरिकन शेफ है यार ये, और इसे पूछा गया यार शेफ क्यों बने, तो बोले यार बचपन में मुझे खाना नहीं मिलता था, ठीक है, मतलब असली में, ठीक है, गरीबी थी बहुत ज़्यादा, तो इसलिए मैं खाने को देख के मेरे दिमाग में यूँ आता था कि यार खाना, ओहो ये खाना, ये खाना। तो अब एक और चार्ली भी है, उसकी भी एग्जांपल बताऊँ। There was another chef Charlie, yes, and he used to fed impoverished children, गरीब लोगों को खाना खिलाता था वो। तो काफ़ी लोगों ने उसको क्रिटिसाइज भी किया, यार तुम गरीब लोगों को खाना क्यों खिलाते हो, तुम्हें पता नहीं कि यार वो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, तो तुम एक तरह से उन्हें एक तरह बार खिला के चिढ़ा क्यों रहे हो कि उन्हें क्या चीज़ नहीं मिल रही। वो कहता था मैं उन्हें चिढ़ा नहीं रहा हूँ, मैं एक तरह से उन्हें भूख दे रहा हूँ अंदर कि यार ऐसी भी एक ज़िंदगी होती है, पर इसके लिए अगर तुम मेहनत करोगे तो एक पॉइंट पे पहुँच जाओगे। आज के दिन को लोग ईमेल करते हैं वो बच्चे कि यार थैंक यू आपने हमें एक ऐसा व्यू दिया। मतलब पॉइंट समझ पा रहे हो आपका लाइफ में क्या कमी, जिस जिस चीज़ की कमी रहती है ना आदमी उस चीज़ के पीछे भागता है, एक्सपोजर क्या रहा है। दूसरा होता है डिजायर, डिजायर तो चाहिए कि यार मेरे को वो चीज़ करनी है। और तीसरा होता है कॉन्फिडेंस, कि आपको कॉन्फिडेंस है उस फील्ड में। और कॉन्फिडेंस कब आता है? इट इज़ बिल्ट, अभी पहले भी बताया था, it is built through consistent action, through consistent actions. भैया what is a solopreneur? हे प्रभु, ऊपर लड़ाई कर रहे हैं बच्चे। सोलोप्रेन्योर इज एन इंडिविजुअल जो कि नए एवेन्यूज को ट्राई करता है, मार्केट में ज़्यादा घूमता है, थोड़े फेलियर्स उसने ज़्यादा देख रखे होते हैं, एंड वो व्यक्ति खुद अपना पैसा कमाता है। आज के दिन सोलोप्रेन्योर उसे कहा जाता है जो खुद ही, अगर एक एग्जाम्पल से समझाऊं तो खुद ही वो डायरेक्टर है, खुद ही वो राइटर, राइटर है, खुद ही वो कैमरामैन है, खुद ही वो लाइट्समैन है, खुद ही वो प्रोड्यूसर है, ठीक है, सारे काम वो खुद करता है, उसको बोलते हैं सोलोप्रेन्योर। और जब वही काम एक एंटरप्राइज कर रही होती है, पूरी एक कंपनी करती है, तो उसे हम बोलते हैं एंटरप्रेन्योर। समझ में आया? यस। फंडिंग कैसे उठाएं? बहुत, अगर देखो यार आप कॉलेज के अंदर हो, Startup में, या तो सबसे पहले आप अपना पहले खुद का पैसा लगाते हो, मेरे पास पैसा नहीं है, आप क्या कर सकते हो, सोशल मीडिया से स्टार्ट कर सकते हो। सोशल मीडिया पे अपनी प्रेजेंस बनाओ, अपनी ब्रांड अवेयरनेस करो और वहाँ से आपके रास्ते निकलने स्टार्ट हो जाएंगे। आप कॉलेज के अंदर हो, कॉलेज के अंदर इंक्यूबेटर सेल्स होते हैं, ठीक है। इंक्यूबेटर सेल में क्या होता है, आपको 5 से 7 लाख रुपए की फंडिंग मिल जाएगी, एक ऑफिस रूम प्रोवाइड कर देता है आपका कॉलेज, और आपकी लगभग 5 से 10% या 7% इक्विटी ले लेते हैं वो कॉलेज वाले ही, ठीक है। तो आपको वो इनिशियल अमाउंट मिल गया, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ रही है। उसके बाद अगर हम यूँ बात करें फंडिंग किस बेसिस पे मिलती है, today a solopreneur cannot be cannot stay away from internet. If you are away from internet, I doubt how you will be a solopreneur.
जैसे यार अगर मैं अपनी बात करूँ, ठीक है, तो मेरा जब मैं थर्ड ईयर में था करीबन यूट्यूब पे हमारे इतने सब्स नहीं थे, बहुत सब्स थे अगर वैसे देखें तो उस टाइम के हिसाब से, आज के हिसाब से थोड़े कम लगेंगे आपको। तो ऐसा कुछ था नहीं और मुझे था कि यार अपना कुछ काम करें। तो मेरे को लगा, मैं ऐसे ही एक दिन टीचर से बात कर रहा था जिन्होंने मुझे इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ाया। और बात करते करते उन्होंने कहा यार अच्छा तूने स्टूडियो बनाया, कैसे बनाया? मैं जाके लोगों के बिजनेस डील करने गया था टू बी ऑनेस्ट कि यार ओके हम कुछ कोर्सेज वगैरह बनाते हैं, हम कुछ ऐसी ऐसी चीज़ कर सकते हैं क्या, ठीक है, लोकल एरियाज़ में हम ऑफलाइन में कुछ पेन ड्राइव वगैरह सेल कर सकते हैं क्या, इस प्रकार के मैं सोचता रहता था यार। सारे आइडिया बहुत स्टूपिड हैं अगर आज मैं मुड़ के देखूँ तो, ठीक है। पर वो एक ऐसी स्टेज थी जब आपने सारी चीज़ छोड़ रहे हो, प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हो, कैपिटल आपके पास है नहीं, क्या करें। तो मैं लोगों के पास जाता था और वो मैंने आइडिया बताता था, वो कहते थे अच्छा ठीक है यार अमन तू मेरा स्टूडियो बना दे और उसके बाद है ना हम आगे करते हैं। तो मैंने उनका स्टूडियो बनाया, फिर बाद में देखा वो लोग मुझे डिच कर देते थे क्योंकि वो सोचते थे यार ये 20 साल का व्यक्ति जो वैल्यू एडिशन करेगा, हमारे पास इतना पैसा हम खुद ही कर लेंगे। पर होता क्या था, जब भी मैं डिच होता था पर मैं स्टूडियो बनाने के पैसे ले लेता था। तो ऐसा ऐसा होता था काफ़ी काफ़ी स्टूडियो में मेरे को अस्सी अस्सी हज़ार लाख लाख रुपए का बेनिफिट मिल रहा है क्योंकि वो कमरे इतने बड़े बड़े होते थे। मैंने एक स्कूल कवर किया जहाँ पे मैंने 14 कमरे बनाए और लगभग हर एक में लाख का बेनिफिट था। मैंने दोबारा उस टीचर को कॉल किया, मैंने कहा यार आपने जो मुझे बताए बंदे वो तो यार डिच करके निकल गए, जिन्हें जो मैंने बिजनेस प्लान सोचा था वो बिल्कुल भी हम एग्जीक्यूट नहीं कर पाए। उन्होंने कहा don't worry Aman, I am I will send you to another place. This place was in Haryana, these were coaching institute जो कि आपको जेई का पढ़ाते थे, बट वो स्कूल भी सेम ही प्रोवाइड कर देते थे, तो आप बच्चे को दो जगह नहीं जाना पड़ता था। वहाँ पे मैंने सेम आइडिया पिच किया और जो डायरेक्टर था वहाँ का, उसने, मैंने उनसे पूछा क्या आप इसे फंड कर पाओगे? उन्होंने कहा अरे यार मेरे पास बहुत अंधा पैसा है, तो चिंता मत कर, अगर मेरे को समझ में आया तो मैं ज़रूर पैसा लगाऊंगा इसमें। ये सेम वर्डिंग थी, पैसे की कमी नहीं है, बहुत पैसा है, मेरे समझ में आनी चाहिए चीज़। मैंने कहा ठीक है, भरोसा करके मैंने दोबारा उनके रूम्स बनाए। पूरा स्कूल था वो, काफ़ी सारे कमरे थे उसके अंदर, कुछ छोटे थे कुछ बड़े थे। मैंने सारे स्टूडियो बनाए और मेरे को वहाँ से बहुत ज़्यादा रेवेन्यू मिला। प्रॉपर आपके अकॉस्टिक फॉर्मिंग जो होती है, आप दीवार में छेद करते हो, प्रॉपर आप मतलब फाड़ोगे, एल्यूमिनियम के आप फ्रेम बनाओगे, उसमें आप अपना गुस्सा भर के आपके पूरा बना के आप छोड़ के जाते हो। पैसों की कमी नहीं होती यार इनके पास, कोचिंग इंस्टीट्यूट होते हैं, आप इनके 2 लाख का कैमरा लगाओ वो भी इनके चलेगा, आप इनके माइक लगाओ, मैं सारी चीज़ें लगाता था। उन्होंने भी मुझे डिच किया, पर डिच किया पर मैं काफ़ी लाखों रुपए वहाँ से कमा के निकल गया। तो मुझे पैटर्न दिखने लग गया। मैंने इसको इनफैक्ट एक्सप्लॉइट भी किया। मैं जाके लोगों को बताता था यार ऐसे आइडिया पे कुछ काम कर सकते हैं। हमेशा वो वाइट बंदा कहता है यार तू बस मेरा स्टूडियो बना दे, मुझे बता दे कि कैसे वर्क होती हैं चीज़ें, ठीक है, इंटरनेट कैसे वर्क करता है। और मैंने ऐसे कर करके बहुत लोगों के, मतलब वो डिच मुझे करते थे पर एक तरह से मुझे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मिल रही थी, कैपिटल। येस और नो। तो कभी-कभी आपके लाइफ में बुरी भी चीज़ें होती हैं तो एक तरह से वो अच्छी चीज़ें हैं। येस और नो। मुझे नहीं पता था जो स्टूडियो मैं अपने लिए बना रहा हूँ, इनफैक्ट काफ़ी बार तो उतना स्टूडियो मैंने अपने लिए अच्छा बनाया ही नहीं है जितना पैसा उनके में खर्च किया। खुद का स्टूडियो तो मैंने मतलब सीधे अकॉस्टिक फॉर्म लगाता हूँ, पर अगले पे पैसा है तो मैं क्यों नहीं मार्जिन लूंगा। यस। और वहाँ से चीज़ें बेहतर हुई। तो अब मैं फर्स्ट ईयर में नहीं सोच सकता था कि मैं किसी के लिए स्टूडियो बना रहा हूँ थर्ड ईयर में, ठीक है। <laughs> तो पर जो फर्स्ट मैंने स्टूडियो बनाया था वो बीकानेर में बनाया था और मेरा कॉलेज दिल्ली में था। मेरे को अभी भी याद है, मैं ट्रेन पकड़ के गया था। अब कितने लोग हैं जो कि किसी और का स्टूडियो बनाने के लिए ट्रेन पकड़ के इतनी दूर जाते हैं, शायद मैं भी नहीं जाता अगर ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं होता। मैंने सोचा पर यार एक बार ट्राई करना चाहिए, कुछ ना कुछ नया ही सीखेंगे। वहाँ से एक प्रोसेस बन गया मेरे लिए।
तो आपको बाहर मार्केट में जाना पड़ेगा, ये होता है एक सौ। डिच मतलब धोखा दिया। हमने सोचा था मिलके काम करेंगे, पर उन्होंने मेरे को इक्वेशन से हटा दिया। उन्होंने कहा ये जो वैल्यू एडिशन करेगा वो तो हम खुद ही कर सकते हैं पैसा लगा के। डिच मतलब धोखा दे दिया, चल ठीक है तेरा स्टूडियो वाला काम था, तेरे को थोड़ा बहुत इंटरनेट का तो जानता था, ठीक है, वो मेरे से नॉलेज लेके मेरे को डिच कर देते थे। मैंने कहा बढ़िया डिच किया, आज के दिन देखता हूँ अच्छा हुआ पैसा मिल गया मेरे को, उनके साथ काम करता शायद ग्रोथ भी नहीं कर पाता मैं। Everything which happens happens for good. अब मेरे को दिवाली होली पे मैसेज करते रहते हैं, अमन कैसे हो तुम? मैंने कहा ठीक है, अब मैसेज कर रहे हो <laughs> तो ठीक है, गुड, राइट। पर तुम्हें बाहर मार्केट में निकलना पड़ेगा। लाइफ में एक गोल बनाओ, मैंने कल भी आपको बताया था यार, ठीक है। 85% जो लोग वेल्दी हैं दुनिया के, उनके पास पूछा गया आपके पास कितने गोल हैं, उन्होंने कहा हम एक गोल के ऊपर काम करते हैं। एक गोल का मतलब ये नहीं आप पैसा एक जगह से कमा रहे हो, समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? हो सकता है आप पैसे 10 जगह से कमा रहे हो, वो आपका एक तरह से साइड प्रोडक्ट है, पर आपका गोल एंड गोल एक है। हो सकता है आपका गोल ही वो पैसा कमाना और आप 8 जगह से पैसे कमा रहे हो, या आपका एंड गोल कुछ हो। भैया 12 बज गए, ओहो, बज गए क्या? ग्रेट ग्रेट ग्रेट। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। सोलोप्रनोर जो होता है यार, वो एक्सक्यूजेज नहीं बनाता, पॉजिटिव एटीट्यूड रखता है, जो दिक्कत आती है उसको एक पॉजिटिव वे में लेता है। Anything which is not killing you may is making you stronger. अपने बेस स्ट्रांग रखो, बेस मतलब अपने पेरेंट्स की ब्लेसिंग अपने साथ हमेशा रखनी है। घर में कलेश में मत फंसो, विजन अपना बड़ा रख, किसी के दबाए दब मत। अगर कोई बोलता है कोई यार ये चीज़ नहीं करनी, तो वो चीज़ तो करके दिखानी है। मुझे कितने लोग हैं जिन्होंने बोला अमन तुम्हारे अकेले बस की नहीं है, सही में लिटरली ऑन द फेस बोला कि तुम अकेले ज़्यादा आगे नहीं जा सकते, तुम हमारे साथ जुड़ जाओ। मैंने कहा मैं तो नहीं जुड़ रहा, मतलब <laughs> मेरे को आज भी आते हैं लोग, कहते हैं यार ये नहीं, तुम ये करो, तुम, तुम ऐसे आ जाओ, तुम भी पेड कोर्सेज निकाल दो, तुम ये कर सकते हो। मैंने कहा ठीक है ठीक है, मतलब मैं बस बोलता नहीं पर मैं बोल देता हूँ सिखाओ मत, ठीक है। तुम्हें जब पता चला जाना, मतलब, मतलब मेरे को भी यार 6-7 साल हो गए, जो अर्ली प्लेयर्स होते हैं मैं उनमें से कुछ हूँ, तो मतलब मेरे को ये भी पता है कौन-कौन मेरे को कहाँ डिच करेगा, कौन-कौन किस सेंस से बात करता है मुझे, क्योंकि एट द एंड मैं हूँ अभी भी वो 23 साल का लड़का, ठीक है, और जिन लोगों से मैं बात करता हूँ वो 30-35 साल के, तो मेरे को हमेशा सीखने को चीज़ें मिलती हैं। तो उस एंगल से सीखो, किसी भी अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करता एक solopreneur. You never miss an opportunity. You see an opportunity, you grab it, you eat it, you digest it, you execute it, but you never miss an opportunity. Yes? Yes, this is very important. Opportunity I miss नहीं कर सकते। जाओ जहां जाना पड़ता है, पैसे खर्च करने पड़ रहे हैं, पैसे खर्च करो, पर अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी। बढ़िया लोगों से मिलने का मौका मिल रहा है, गवाओ मत उसे, मिलो जाओ। ट्रैवल करना पड़े ट्रैवल करो। यस भैया, how to set up a team. Fourth year में मैंने सोचा था टीम वीम बनाएंगे, पर उस टाइम मेरे पास इतने पैसे नहीं थे। आज के दिन मैं थोड़ा पैसा कमा पाता हूँ तो मैं टीम हायर कर पाता हूँ। एक बेसिक रूल बताऊँ, मैंने यार निकाला था मुझे टीम बनानी है, यूट्यूब पे काफ़ी बच्चों ने मुझे बोला था, मैं पेड कोर्सेज बेचता नहीं हूँ, पर जब पेड कोर्सेज बेचने पे कोई आता है ना, तो उसका बहुत मजाक उड़ाते हैं स्टूडेंट्स, हाँ या ना? बहुत विद्रोह होता है उस व्यक्ति का। आप पैसे कैसे ले सकते हो, आपको फ्री पढ़ाना चाहिए। ऑल तो चाहे वो बच्चा खुद पढ़ रहा हो engineering के लिए, जहाँ पे वो सैलरी लेगा। आपके पेरेंट्स सैलरी लेते हैं ना, कभी बोलो उन्हें, पापा क्या सैलरी लेते हो यार, फ्री में काम करो, क्या कर रहे हो यार, हैं? आप क्यों पढ़ रहे हो फिर मेडिकल के लिए, आप क्यों पढ़ रहे हो जेई के लिए? तो मैंने जाके बोला यूट्यूब पे, मुझे बंदे चाहिए जो मेरे साथ काम करें, कोर्सेज वोर्सेज बनाएं। मेरे पास हज़ारों ईमेल आए, भैया हम काम करना चाहते हैं, हम काम करना चाहते हैं, हम काम करना चाहते हैं। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, 17 लोग मैंने शॉर्ट लिस्ट किए, एक डेढ़ महीने बाद मेरे पास थे 0। एक बोल सकता हूँ, 0 हैं, 0 हैं, एक भी नहीं है। उस एक को आज के दिन में सैलरी देते हैं, तो इसलिए हैं हम। मतलब मैं सैलरी नहीं दे पाता तो मुश्किल होता मेरे लिए उसको। 0। आज के दिन मैं सबको सैलरी देता हूँ, सबके सब टिके हुए हैं, सबके सब टिके हुए हैं। So it is very easy to come and say कि भाई हम भी कर लेंगे फ्री। फ्री में कोई कुछ नहीं करता, बहुत मुश्किल है, राइट? मेरे को अभी भी याद है, एक लड़की थी और उसने कहा था आई वोंट टेक सैलरी, और मेरे तो मन में भार हो गया कि यार ये सैलरी नहीं लेगी और काम करेगी, अब मैं क्या कोई गिफ्ट विफ्ट दूं इसको इक्विवेलेंट अमाउंट का। एक महीने बाद we were she was fighting with me for I guess 1 to 2000 rupees. I was like वाह <laughs> ठीक है यार तो ले ले। <laughs> मुझे कुछ हॉलीडे वॉलीडे का कुछ इशू हुआ था, लाइक भाई मेरे पास इतना समय नहीं है, हाथ जोड़ता हूँ आप ले लो, ठीक है। और मैं मन में सोच रहा ये वही बच्ची है जिसने मुझे कहा था कि मेरे को सैलरी नहीं चाहिए। तो वो चीज़ें आपको, उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रहा, आप काम कर रहे हो पैसे लोगे ना, 18 साल आपने काम लिया है, तो अगर कल को आप पैसे लेते हो बिल्कुल भी गिल्ट लेने की जरूरत नहीं है, समझ गए? हक से लो, कोई चोरी नहीं कर रहे तुम, ठीक है, दैट्स इट भैया। और बाकी मैं बोलूँगा किताबें ले लिया करो, ठीक है। अब तुमसे क्या छुपाना, तुमसे क्या छुपाना, ठीक है। <laughs> ये किताब मैंने बाद में ली जब ऑलरेडी लोगों को हायर कर चुका था, ठीक है। <laughs> यार एक आपको है ना अच्छा एनवायरनमेंट बनाना पड़ता है। अच्छा एनवायरनमेंट इन द सेंस कि हमेशा आपके टीममेट्स को ये लगना चाहिए कि यार मस्ती चल रही है, फन लग रहा है, उन्हें मज़ा आ रहा है। ऐसा नहीं है कि आप पैसे दो और वो काम कर रहे हैं, मशीन नहीं है, we are not robots, right? तो जैसे फॉर एग्जांपल आप बीच-बीच में उनके साथ घूमने चले गए, कभी समोसे कचौड़ी मंगा ली, कभी पिज़्ज़ाज मंगा लिए, कभी डांस पार्टी कर ली, कभी दिवाली पार्टी कर ली, उन सबके साथ बैठे इंडिविजुअल्स के साथ। मैं तो एक-एक बंदे को लेके कभी-कभी बाहर कैफेज में लेके चला जाता हूँ और भाई चलो आज, आज बाहर घूमने चलते हैं, फिर कभी किसी और को लेके चलना। वो कल्चर बहुत पॉजिटिव होना चाहिए, कंस्ट्रक्टिव वाइब आनी चाहिए। मैं उनके साथ ऐसा ना हूँ कि भाई मेरे लिए एज अ बॉस डांटना बहुत ईजी है ना, ए काम क्यों नहीं कर रहा, ये तो काम बहुत ईजी है ना। मुश्किल काम यह है कि मैं बैठ के अगले व्यक्ति को समझूं, ठीक है। और एक असली लीडर यार वो होता है, मैंने कहीं पे बहुत अच्छी जगह पढ़ा था, जिसके रूम में आप जाओ तो आप एम्पावर्ड फील करो, ना कि कमज़ोर फील करो। अगर मेरे कोई रूम में है और मेरे रूम से वापस निकल के जाता है तो उसे एम्पावर्ड फील होना चाहिए, ना कि अबे यार। तब आप एक अच्छे लीडर हो, समझ में आया? These are few things which you will learn with time. कब? जब चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं चल रही होंगी, फिर आप सोचोगे यार क्या गलत कर रहा हूँ, फिर आप किताबों की तरफ घुमाते हो, कुछ तो गलत कर रहा हूँ। फिर यू रियलाइज कि ओके यार, you have to empower others, they are not working for me, I am working for them.
They are not working for me, I am working for them because they are contributing in my vision. मैं उन्हें सैलरी दे रहा हूँ इसलिए काम नहीं करेंगे, सैलरी लेके बैठ जाएंगे और प्रोडक्टिविटी आधी दे देंगे, वो कोई फायदा नहीं है। They are not working for me, I am working for them because they are working for my vision. जी समझ में आया? So I have to take care of them, I have to take care कि वो भाई अपने लाइफ में बढ़िया कर रहे हैं, कोई दिक्कत है तो मैं उनके साथ बैठूं। यस और no? This is very important. और यार हमेशा किसी दूसरे व्यक्ति के साथ वही बिहेवियर करो जो आप चाहते हो वो आपके साथ करे, समझ रहे हो? अगर मैं खुद एम्प्लॉय होता, मैं नहीं चाहता कोई बॉस आके मेरे को तनातन डांटे, मेरे को तो बहुत बुरा लगेगा। तो आप अगर उस पोजीशन में हो तो आप अगले को मत डांटो, क्योंकि वो काम आसान है और आसान काम कोई भी कर सकता है। मुश्किल काम ये है कि जनाब आप बैठो, समझो, ग्रो कर जाओ। फिर मैं ये समझा कि यार आपको कुछ बीच में लेयर्स भी बनानी ज़रूरी है। तो मैंने अपने बीच में दो लेयर्स बना रखी हैं। मतलब मेरे पास बच्चा सीधा मेरे रूम में आके बात कर सकता है अगर वो बात करना चाहे तो, बट लेयर्स इसलिए मैं डांटने का काम कभी नहीं करना चाहता। जैसे फॉर एग्जांपल समझ लो, कोई व्यक्ति काम नहीं कर रहा, तब हमेशा प्यार से बात भी नहीं हो सकती, डांटना पड़ेगा। तो मेरी जो नीचे वाली लेयर है वो डांट देगी पकड़ के। अब मान लो उसने इतना डांट दिया और वो लड़की है तो लड़की कितना ही डांट देगी। मान लो उसने डांट दिया और वैसे में कोई भी टीचर हो गया, एनिमेटर हो गया, एडिटर हो गया, उसे बुरा लगता है कि भैया मैं थोड़ा सा लेट आया था पर इसने मेरा हाफ डे लगा दिया और ये मान नहीं रही है। तो वो मेरे रूम में आता है और मैं बोलता हूँ अरे यार कोई नहीं, इसका छोड़ दो ना हाफ डे। तो उसे लगता है अरे वाह भैया के रूम में आके मैं एम्पावर्ड फील करता हूँ, ठीक है। और ये, ये, ये औरत चुड़ैल, <laughs> तो वो उनका आपस में कभी अगर डिसएंगेजमेंट हुआ भी, लड़ाई हुई भी तो, तो एक लेयर मेरी होती है बचाने के लिए, क्योंकि थिंग्स गो स्मूथ। यस, मेरा टाइम एनर्जी रिसोर्स नहीं जाता ये देखने में कि कौन टाइम पे आ रहा है, किसकी डेडलाइन मीट हो रही है नहीं हो रही, वो बाकी का काम दैट्स इट। इस प्रकार से आप कुछ कुछ चीज़ें सोचते हो, लेयर्स बनानी ज़रूरी होती हैं, दैट्स इट. ठीक है, चलो आज का आ, ये सेमिनार समाप्त करते हैं। आई होप मैं कुछ चीज़ें सिखा पाया हूँ। लास्ट में समराइज अगर मैं करूँ, एंटरप्रेन्योर्स होते हैं जो मिलियनेयर्स बनते हैं, नब्बे प्रतिशत लोग। आज के दिन आपको अगर सोलोप्रेन्योर कुछ भी करना है startup, you need to have some connection with the internet, you need to use internet in your strength, right. आपको अपनी ब्रांड पे बनाने में आपको काम करना चाहिए, आपके विजन आपको पता हो, you need to be a good leader. आपकी जो टीम है वो आपको हेल्प करेगी। शुरुआत के तीन चार साल कोई टीम नहीं बनेगी, आप खुद अपने पे काम करोगे, but that's how it is. एक सोलोप्रेन्योर कभी भी किसी अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करता है, वो काम करता जाता है। उसका नेवर गिव अप एटीट्यूड होता है। जितनी गंदी परिस्थिति आ रही है, ट्रस्ट मी, उतनी अच्छी परिस्थिति आने वाली है। जितना गंदा टाइम चल रहा है उतना उससे अच्छा टाइम आने वाला है। इस बिलीफ के साथ आप आगे चलते हो। आप अपने आप को सेल्फ फीड करते रहते हो कि समथिंग विल हैपन, जो आपका एक विजन है उसको आप लिव करना स्टार्ट कर देते हो। That is a solopreneur. एक वो व्यक्ति जो कमरे में आए तो वो खुद तो इतना एनर्जेटिक है कि he is a source of energy, not, इसका मतलब ये नहीं चिल्लाते फिरते फिरो, इसका मतलब ये है you have to need to have a positive attitude towards everything.
एवरीथिंग। और घर गृहस्थी के छोटी मोटी चीज़ों से अटकना नहीं है, अपना विजन आगे रखो। दो लोग लड़ते हैं लड़ने दो, एक कान से सुनो दूसरे कानों से निकालो। कुछ ही चीज़ें हैं जो आप कंट्रोल कर सकते हो, जिन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हो उन पे फोकस करो, जो अनकंट्रोलेबल है उनके बारे में ध्यान मत दो, क्योंकि आप उन्हें कर भी नहीं सकते कंट्रोल। इसी के साथ आज का समाप्त करते हैं जनाब। भैया रैप दे दो, रैप तो मैं भूल भी गया, बहुत दिनों से गाया ही नहीं है। रैप में तुम बोलते हो रैप अच्छा गाया अच्छा गाया, बाद में मैंने एक दिन किसी रिकॉर्डेड में खुद सुना, सिर्फ मेरी आवाज़ चल रही थी, गाना तो सुनाई भी नहीं दे रहा था, और मैं इतना भद्दा हो रहा था, क्रिंज होके मैं मर गया था वीडियो के एंड तक। मतलब यहाँ पे तुम उकसाते हो जिससे गंदी फुटेज रिकॉर्ड हो जाए, फिर यूट्यूब पे सब सब देख लें उसको। तो कौन वैलेंटाइंस आ रहा है ना, हम्म, लड़की को देखो लड़का हैरान, कुछ समझ नहीं आया, हो गया वो परेशान, ना किताबों में दिल ना वो क्लास में मौजूद होता, बंक करता क्लास, बस बस खत्म। हाँ, कुछ कुछ कर सकते। उसे चुपके से देखता था सारा सारा दिन बस उस भाई यूट्यूब पे नहीं डालना है ये सारी बकवास, मैं बता रहा हूँ, <laughs> मैं घर पहुँच जाऊँगा, ये यूट्यूब पे नहीं डलना चाहिए ये सारी बकवास, मैं जानता ही नहीं, यूट्यूब पे नहीं डलेगा ये सब, ठीक है। और पता नहीं मैं फ्लो बन भी नहीं रहा, काफ़ी दिनों से नहीं गाया मैंने, याद भी नहीं आ रहा। बैठा था, ग्यारहवीं क्लास थी, कॉपी मेरे पास थी। चलो ठीक है, ठीक है, समाप्त करते हैं, पता नहीं आज वाइब नहीं आ रही, किसी और दिन गाएंगे, ठीक है। Bye bye, take care, see ya, love you all, right. Personality is not permanent, work on yourself, take your goal, process करना स्टार्ट करो रोज, एंड कुछ कुछ चीज़ें निकल के आएंगी और बेहतर होंगी। आज जिस निक्कर में बैठे हो, ट्रस्ट मी, अपनी कंडीशन बदल सकते हो तुम आज से चार साल बाद, पाँच साल बाद, अगर तुम डेडिकेटेड हो सिर्फ एक पर्टिकुलर गोल की तरफ, ठीक है, और रोज तुम कुछ कुछ काम करते रहते हो, एक नई पिक्चर मिलेगी। Bye bye, take care, see ya.